अनकंट्रोलेबल, सेमी कंट्रोल्ड और कंट्रोल्ड। अनकंट्रोल्ड का मतलब ये होता है।
ठीक है, so the rest of the bulbs will light as it is.
Answer calculate करो। इसमें भी देखो इंपल्स रिस्पांस आपको दे रखा है कंटिन्यूअस टाइम एलटीआई सिस्टम का और
B, yes, modified Ampere's law.
जिस टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं उस तरीके के मैंने आप लोगों के लिए
करने के लिए बोल देते हैं। क्या ये बात क्लियर है? बहुत बढ़िया।
Two three
Positive and negative feedback. So that is one of the very very important thing that you have to take care of.
So very good evening everyone, welcome to India's largest e learning platform Unacademy, welcome to Kreatryx. अगर सभी लोगों को वॉइस क्लियर है और वीडियो क्लियर है तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में कंफर्म करो, फिर आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। तो <clears throat> पहले एक बार कंफर्मेशन करिए, फिर दो तीन चीज़ें आपको मैं बताता हूँ कि किस वे में हम इस सेशन को प्रोसीड करने वाले हैं और क्या-क्या चीज़ें आज की क्लास में डिस्कस होने वाली हैं। ठीक है। और यार सेशन को शेयर भी कर दो जल्दी से, लाइक तो आपने ऑलरेडी कर ही दिया है, तो और लोग भी जो लोग ज्वाइन होते जा रहे हो सेशन को लाइक भी करते जाओ, शेयर भी करते जाओ, ठीक है। चलो वेरी गुड इवनिंग एवरीवन यार, फाइन। तो I think everything is fine. चलो तो देखो आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं सिर्फ latch के बारे में डिस्कशन होगा, flip flop का डिस्कशन आज नहीं करेंगे, वो किसी और सेशन में करेंगे। आज की क्लास में कंप्लीटली latch के अराउंड डिस्कशन करेंगे। तो जनरली मैंने ये जनरल ऑब्जर्वेशन मेरा रहा है कि जब भी आप कोई latch का क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हो तो हमेशा latch का क्वेश्चन में ट्रूथ टेबल के थ्रू अटेम्प्ट करने की कोशिश करते हो, और कभी-कभी क्या होता है कोई कोई क्वेश्चन लग जाते हैं, बट बहुत सारे क्वेश्चन में कंफ्यूजन भी होता है। तो आज का जो पूरा का पूरा सेशन आप पूरे कॉन्सेंट्रेशन से एक एक पॉइंट को सुनेंगे, क्या क्या बातें याद रखनी होंगी, क्या क्या बातें याद नहीं रखनी होंगी, ये अलॉन्ग the way मैं आपको बताता जाऊंगा। बट जब आप पूरा सेशन कंप्लीट करोगे तो at the end of the session आप देखोगे कि सिर्फ और सिर्फ आपको चार बातें याद रखनी, उन चार बातों के बेसिस पे आप latch का कोई सा भी क्वेश्चन लगा सकते हो, उसमें आपको किसी भी तरीके का कोई भी ट्रूथ टेबल याद करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो पहले सबसे जितना भी डिस्कशन हम लोग करते जा रहे हैं सारे डिस्कशन को आप one by one, one by one आराम से समझते जाओगे, और समझने के बाद लास्ट में करीबन आप मान के चलो एक डेढ़ घंटे के बाद मैं आपको चार पॉइंट बताऊंगा, उन्हीं चार पॉइंट के बेसिस पर हम लोग आज के क्लास में दस से बारह क्वेश्चंस करेंगे। सारे क्वेश्चंस आप फटाफट आंसर करते जाओगे बिना किसी ट्रूथ टेबल का एप्लीकेशन किए। सेकंड पॉइंट, जितने भी लोग ये सेशन अटेंड कर रहे हैं सभी लोग कॉपी पेन लेके बैठो, क्योंकि इस सेशन का मैं पीडीएफ शेयर नहीं करूंगा, तो आप साथ के साथ लिखते जाओ, मैं पूरा टाइम दूंगा आपको लिखने का, क्लास में जो भी चीज़ें डिस्कस होने हैं उसको नोट डाउन करने का। तो जाहिर सी बात है जो लोग बिल्कुल सिंसियरली इंटरेस्टेड हैं उन्हीं लोगों के लिए सेशन है। जो सिर्फ और सिर्फ देखने चाहते हैं कि अगले एक मिनट में, पाँच मिनट में, दस मिनट में क्या होने वाला है, उन लोगों के लिए सेशन बिल्कुल नहीं है। आपको पूरा का पूरा सेशन अटेंड करना पड़ेगा, तभी Latches के क्वेश्चंस आप विद इन सेकंड्स क्रैक कर सकते हो।
जब ये पूरा सेशन खत्म हो जाएगा तो मैं आपसे पूछूंगा भी कि हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको कितना टाइम लगा, तो आप बताओगे मैक्सिमम चार से पाँच सेकंड का टाइम लगेगा और हार्डली एक या दो लाइन आपको हर क्वेश्चन में लिखनी पड़ेगी, ठीक है। तो मैं आपको टाइम देता हूँ, आप फटाफट क्या करो अपने नोट्स वगैरह या फिर जो भी आप लेके बैठना चाहते हो वो लेके बैठो। हर एक पॉइंट को, हर एक चीज़ को मैं नोट करने का प्रॉपर टाइम भी दूंगा, साथ के साथ आप नोट भी करते चलेंगे, तभी आप Latches से रिलेटेड सारे के सारे कंसेप्ट को सीख पाएंगे, ठीक है। चलें आगे। चलो तो मैं थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ। सारे एग्जाम्स के लिए यूजफुल है यार, आप कोई भी एग्जाम अटेम्प्ट करना चाहते हो जिसमें digital electronics आता है तो latch एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। इनफैक्ट बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक होता है अगर आप सीक्वेंशियल सर्किट पढ़ना चाहते हो तो। सीक्वेंशियल सर्किट पढ़ने के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है वो आपका latch ही होता है, ठीक है। चलो फिर शुरू करते हैं यार, इसी बात पे इसी बात पे चलिए शुरू करते हैं। Uh, उससे पहले let me introduce myself. My name is Vishal Soni. I have cleared ESE examination two times, right now teaching on Unacademy. और उसके अलावा आप सभी लोग यार कॉम्बैट मेरे ख्याल से दे ही रहोगे, अगर नहीं देते हो तो कॉम्बैट ज़रूर दे दो। कॉम्बैट को अनलॉक करने के लिए आप ये कोड लगा सकते हो, ठीक है। तो ये कोड लगा के आप कॉम्बैट को अनलॉक कर लो, ताकि आप एक तो अपने प्रिपरेशन लेवल को जज कर पाओ, साथ के साथ जब भी आप Unacademy प्लस का सब्सक्रिप्शन लेने जाओ तो आपको डिस्काउंट भी मिल पाए। और मास्टर ब्लास्टर सीरीज़ भी आप लोग अटेंड करते रहो, तो हमारा इस मास्टर ब्लास्टर सीरीज़ के थ्रू टारगेट ये है कि हम दस हज़ार क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवा के आपको भेजें gate exam से पहले पहले। तो ये सारा का सारा जो चल रहा है आपके स्पेशल क्लासेस में चल रहा है, आप इनको भी अटेंड कर सकते हो मास्टर ब्लास्टर सीरीज़ को, और यहाँ से भी अपनी प्रिपरेशन को नेक्स्ट लेवल पे लेके जा सकते हो, ठीक है। चलो बताओ फिर शुरू करें आज का सेशन। सभी लोग हो गए रेडी कॉपी पेन लेके? अरे पहले आज के सेशन में जो डिस्कस हो रहा है उसको तो पढ़ लो यार, आगे काउंटर डिस्कस होगा कि नहीं, पहले क्या डिस्कस हो चुका वो तो बात की बात है, ठीक है। चलो ठीक है, तो चलो शुरुआत के पाँच मिनट में ना थोड़ा सा जनरल डिस्कशन करते हैं, और जनरल डिस्कशन को आप बस ध्यान से समझ लेना ना तो आपको मेमोरी का कंसेप्ट समझ में आ जाएगा, मेमोरी का मतलब क्या होता है। अगर हम लोग देखो इंसानों की बात करें तो इंसानों में मेमोरी का मतलब क्या होता है उसको समझने की कोशिश करते हैं। जैसे मान लो ये दो इंसान हैं, ठीक है, अब ये इसको लगातार बोलते जा रहा है, लगातार बोल रहा है, ध्यान से सुनेंगे सभी लोग, लगातार इसको बोल रहा है two into three is equal to six, है ना, बोलता जा रहा है, बोलता जा रहा है, एक घंटे तक इसको बोलता जा रहा है कि भाई two into three equal to six होता है, two into three equal to six होता है, two into three equal to six होता है। एक घंटे तक ये लगातार बोलता जा रहा है। एक घंटे तक जो ये लगातार बोल रहा है इसको आप क्या कंसिडर कर सकते हो कि ये वाला इंसान दूसरे वाले इंसान को क्या दे रहा है, इनपुट देना चाह रहा है, और वो इनपुट क्या है, two into three equal to six. अभी अगर इसको इनपुट देना चाहता है two into three equal to six और इसके माइंड में अगर ये जाके स्टोर हो जाता है two into three equal to six, है ना, तो क्या आप बोलोगे कि इस इंसान के पास मेमोरी है या नहीं? ठीक है, जल्दी से आंसर दीजिए मेरे क्वेश्चन का। आई होप आप समझ गए मेरे क्वेरी क्या है। ये इंसान इसको लगातार इनपुट देता जा रहा है, इनपुट देता जा रहा है और ये इनपुट बोल रहा है two into three equal to six. जब ये इनपुट दे रहा है तो इसके माइंड में स्टोर हो गया कि two into three is equal to six. तो आप सभी लोग मुझे बताइए, क्या आप ऐसा इमेजिन कर सकते हो कि इस इंसान के पास मेमोरी है या नहीं, येस और नो? तो ज़्यादातर लोगों का आंसर इसमें क्या आना चाहिए, येस, जो कि गलत बात है, है ना। ऐसा आप नहीं बोल सकते कि इस इंसान के पास मेमोरी है या नहीं, क्योंकि, क्योंकि ये किस बात पे डिपेंड करेगा कि मान लो थोड़ी देर बाद ये बोलना बंद कर देता है two into three equal to six और उसके बाद इसके दिमाग से ये डेटा उड़ जाता है, है ना। मतलब इसने पहले इनपुट दिया two into three equal to six, जब तक ये बोल रहा था two into three equal to six तब तक इसके दिमाग में स्टोर था, जैसे ही इसने बोलना बंद किया इसके दिमाग से वो चीज़ गायब हो गई। इसका मतलब इसके पास मेमोरी नहीं है। दूसरी सिचुएशन इमेजिन करते हैं कि ये लगातार बोल रहा है two into three equal to six, ठीक है, बोलने के दौरान इसके दिमाग में ये डेटा स्टोर हो गया two into three equal to six. कल को अगर ये डेटा हटा भी देते हैं या कल को ये बोलना बंद भी कर देता है, उसके बाद भी अगर इसके दिमाग में two into three equal to six store रह जाता है, फिर आप जाके बोलोगे कि हाँ इस इंसान के पास मेमोरी है। तो मेमोरी का बेसिक कंसेप्ट क्या होता है? क्या इनपुट देना मेमोरी होता है? जैसे मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूँ तो आप मेरी बात को सुन रहे हो, क्या इससे साबित हो जाता है कि आपके अंदर मेमोरी है? बिल्कुल नहीं। कल को अगर मैं नहीं भी पढ़ाता हूँ उसके बावजूद अगर डेटा आपके दिमाग में स्टोर है तब माना जाएगा कि हाँ आपकी याददाश्त अच्छी है या फिर आपके अंदर किसी भी चीज़ को मेमोराइज करने की कैपेबिलिटी है। तो मेमोरी का बेसिक प्रोसेस क्या होता है? हमेशा तीन स्टेप का प्रोसेस होता है मेमोरी का। सबसे पहला स्टेप क्या होता है? इनपुट, मैं इनपुट दूंगा। दूसरा स्टेप क्या होता है? स्टोरेज, जब वो डेटा जाके स्टोर हो जाता है। और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है रिटेंशन। रिटेंशन हम कब मेजर करते हैं? जब हम इनपुट को हटा लेते हैं। तो जब हम किसी भी चीज़ को स्टोर करना चाहते हैं, स्टोरेज हमेशा तीन स्टेप का प्रोसेस होता है। पहले स्टेप में आप इनपुट देते हो, दूसरे स्टेप में ये इसके दिमाग में जाके स्टोर होगा, तीसरे स्टेप में आप ये इनपुट हटा दोगे, तब भी अगर इस डेटा को रिटेन कर पा रहा है, रिटेंशन कर पा रहा है, तब हम बोलेंगे कि यार इस इंस-, इस इंसान के अंदर थोड़ी बहुत मेमोरी प्रेजेंट है। क्या ये बात सबको समझ में आ गई? तो मैं आपको एक स्टेटमेंट बोलता हूँ, आप उसका येस और नो में आंसर देना, ठीक है। एक सिंपल सा स्टेटमेंट बोलता हूँ, उसका येस और नो में आप लोग आंसर देना। अगर मेरे पास कोई एक ऐसी डिवाइस है जिस पे मैं इनपुट देता हूँ, जब तक मैं इनपुट दे रहा हूँ तब तक वो डेटा को स्टोर कर रहा है, तो मैं ऐसा बोल सकता हूँ क्या कि उस पर्टिकुलर डिवाइस में मेमोरी है या नहीं? बोलो, फटाफट आंसर भी देते रहो यार, बिल्कुल कॉमन सेंस से पढ़ते हैं ना। आज की क्लास बिल्कुल कॉमन सेंस है, अगर आप के अंदर ज़रा सा भी कॉमन सेंस है तो आज की क्लास बहुत आसानी से आप समझ पाओगे। फिर से मेरी बात सुनेंगे। सपोज आपके पास कोई डिवाइस है, मैंने बोला कि यार जब तक मैं उसमें डेटा दे रहा हूँ ना तब तक वो उस डेटा को स्टोर कर रहा है, तो क्या हम ऐसा बोल सकते हैं कि उस डिवाइस के अंदर मेमोरी है? बिल्कुल नहीं बोल सकते। मेमोरी का बेसिक कंसेप्ट कब आता है? जब आप डेटा दे रहे हो तब तो डेटा स्टोर है, ये तो ठीक है, यहाँ तक तो बात वैलिड है, बट कल को अगर ये वाला इनपुट हम हटा भी देते हैं उसके बावजूद अगर डेटा स्टोर रह जाता है, then this is called as concept of memory. तो फिर से एक बार मैं जल्दी से रिपीट करता हूँ आपके लिए कि ये बोल रहा था two into three equal to six, जब तक ये बोलता जा रहा था, बोलता जा रहा था, बोलता जा रहा था, तब तक तो बात इसके दिमाग में बैठ रही थी, है ना।
फिर जैसे इसने बोलना बंद किया इसके भी दिमाग से डेटा उड़ गया। मतलब ये आदमी क्या है, ये वाला आदमी, ये वाला आदमी इस कैटेगरी में आ जाएगा, है ना। ये वाला आदमी किस कैटेगरी में आ जाएगा, आ, गजनी की कैटेगरी में या भूला की कैटेगरी में इसको डाल सकते हो। जब तक आप इसको कुछ बताते रहोगे तब तक तो इसके दिमाग में डेटा स्टोर रहेगा, जैसे आप बताना बंद करोगे इसके दिमाग से वो डेटा उड़ जाएगा। दूसरा जो एग्जाम्पल जो हम लोगों ने कंसिडर करा कि अगर इसने two into three is equal to six दिया इसको, ये बताता जा रहा है बताता जा रहा है, थोड़ी देर बाद बात इसके दिमाग में जाके बैठ गई, ठीक है। अब कल को अगर ये बोलना बंद भी कर देता है, उसके बाद भी अगर इसके दिमाग में डेटा स्टोर रह जाता है तो फिर ये हम लोगों की कैटेगरी में फॉल कर जाएगा, ठीक है। तो ऐसा मान के चलते हैं कि हम लोग चीज़ों को थोड़ा बहुत स्टोर कर पाते हैं तो हम इस कैटेगरी में आएंगे। जो लोग स्टोर नहीं कर पाते वो गजनी या फिर अभी मोर रिसेंटली जो आप लोग भूला बोलते हो तो वो भूला की कैटेगरी में आ जाएगा। तो सबसे पहले आप लोग डिसाइड कर लो कि आप कौन सी कैटेगरी में फॉल करते हो। अगर आपको लगता है कि आप गजनी की कैटेगरी में फॉल करने वाले हो तो और कॉन्सेंट्रेशन से पूरी क्लास को सुनना, और अगर आपको लगता है कि आप इस कैटेगरी में फॉल करने वाले हो तो, आ, तो भी कॉन्सेंट्रेशन से सुनना। दोनों ही केसेस में आपको कॉन्सेंट्रेशन ज़रूरी है, बट साथ के साथ आप नोट डाउन भी करते जाओगे। चलो अब उसके बाद उसके बाद हम लोग बात करते हैं कि मेमोरी क्या होता है। तो ये बेसिक एनालॉजी कितने लोगों को समझ में आ गई? देखो गजनी के साथ भी तो यही होता था यार। गजनी के साथ क्या होता था कि उसको हम लोग बोलते रहते थे, या उसको कोई बोलता था Kalpana was killed, Kalpana was killed, तब तक तो उसको याद रहता था कि अच्छा हाँ मुझे बदला लेना है और कल्पना को मारा गया था। जैसे ही कोई बोलना बंद कर देता था वो भूल जाता था। इसीलिए तो उसने टैटू बनवा रखा था कि जब भी वो देखे तो उसको रिकॉल आता रहे, अच्छा कल्पना वॉज किल्ड, और उसको जाके बदला लेना था। तो ये एक बहुत ही सिंपल सा एग्जाम्पल है जिसके थ्रू आप मेमोरी के बेसिक कंसेप्ट को रिलेट कर पा रहे हो, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। अब थोड़ा हम लोग मशीन्स की बात कर लेते हैं। अभी तक देखो क्या बात कर रहे थे, concept of memory in humans, है ना। तो ह्यूमंस में तो हम बड़ी आसानी से समझ गए कि मेमोरी का कंसेप्ट क्या होता है। सेम तरीके से आइए समझने की कोशिश करते हैं कि मशीन्स में मेमोरी का कंसेप्ट क्या होता है। मशीन्स में भी अगर आप देखोगे ना तो बिल्कुल सेम कंसेप्ट को उठा के एज इट इज आप कॉपी पेस्ट कर, कर सकते हो। देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, a digital element will be called as memory element if and only if it follows three steps. कितने स्टेप्स की बात कर रहा है यहाँ पे, साथ के साथ आप नोट भी करते जाओगे। मैं फिर से बोल रहा हूँ इस सेशन का पीडीएफ शेयर नहीं होगा, तो जो बहुत सिंसियर लोग होंगे वही सेशन को अटेंड करेंगे और इसके साथ साथ नोट्स बनाते जाएंगे। नोट्स बनाने का मैं आपको पूरा मौका दूंगा, आराम से नोट्स बनाइए, साथ के साथ नोट डाउन करते रहिए। तो at the end of the session आपका जो latch के कंसेप्ट होंगे वो ऐसे हो जाएंगे जो आप कभी भूलोगे नहीं, और इसमें आपको कुछ याद करने की जरूरत नहीं। लास्ट में जैसा मैंने बोला सिर्फ चार स्टेटमेंट्स में बोलूँगा, उन चार स्टेटमेंट्स के बेसिस में बहुत सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो फटाफट इसको नोट डाउन करो, जैसे ही नोट हो जाता है मुझे बताइए, फिर मैं इन तीनों स्टेप्स के बारे में चर्चा करना स्टार्ट करता हूँ। हो गया डन।
चलो देखते हैं कि तीन स्टेप्स हैं कौन-कौन से। तीन स्टेप्स के बारे में चर्चा करना स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहली चीज़, अगर मैं मान लेता हूँ ये कोई डिजिटल डिवाइस है, है ना। अब इसको बहुत ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से सभी लोग सुनेंगे यार। सपोज ये कोई डिजिटल डिवाइस है, तो सबसे पहला स्टेप होता है आपका एक्साइटेशन। मैं मान लेता हूँ यहाँ पे मैंने कोई पिन लगा रखी है जहाँ पे मैं एक्साइटेशन दूंगा, और यहाँ पे मैं मान लेता हूँ कि जहाँ पे मेरा डेटा स्टोर होगा, यहाँ पे मैं मान लेता हूँ कि यहाँ पे मेरा डेटा क्या होगा, स्टोर। चलो, जो सबसे पहला प्रोसेस होता है वो होता है एक्साइटेशन। एक्साइटेशन मतलब इनपुट को लगाना, वही two into three is equal to six को बोलना। तो सपोज यहाँ पे आपने आई का एक्साइटेशन लगाया है ना, तो सबसे पहला स्टेप क्या होता है, एक्साइटेशन। एक्साइटेशन करने के बाद अगले स्टेप में आप एक्सपेक्ट करते हो कि जो भी एक्साइटेशन आपने करा था इस डिजिटल डिवाइस में, जो भी एक्साइटेशन आपने करा था डिजिटल डिवाइस में, वही एक्साइटेशन आउटपुट पे जाके क्या हो जाए, स्टोर हो जाए। तो कितने लोग ऐसा मुझे बता सकते हैं कि सर सेकेंड स्टेप में ही आप इस डिजिटल डिवाइस को मेमोरी एलिमेंट बोल दो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। फटाफट बताओ कितने लोग यहाँ पे बोल रहे हैं कि फर्स्ट स्टेप तो एक्साइटेशन है, बहुत क्लियर है। सेकेंड स्टेप में अभी भी मैंने इनपुट लगा रखा है और ये इनपुट आउटपुट पे जाके स्टोर हो गया। तो कितने लोग यहाँ पे ऐसा समझते हैं या ऐसा बताना चाहते हैं कि सर सेकेंड स्टेप में आप इस डिजिटल डिवाइस को मेमोरी एलिमेंट बोल दो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो आप बोलोगे सर सेकेंड स्टेप पे अभी भी हमें थोड़ा सा डाउट है। स्टेप थ्री पे आते हैं और स्टेप थ्री की चर्चा करते हैं। स्टेप थ्री पे मैं क्या करता हूँ, ये जो मैंने इनपुट लगा रखा था ना, इसको हटा देता हूँ। उसके बाद भी, उसके बाद भी अगर आउटपुट पे डेटा स्टोर रह जाता है ये, तो इस स्टेप को बोला जाता है रिटेंशन। ठीक है, अगर तो ऐसा हो गया तो मुझे बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं है इस डिजिटल डिवाइस को एक मेमोरी एलिमेंट बोलना है। कितने लोग मेरी बात से एग्री कर रहे हैं कि किसी भी डिजिटल डिवाइस को अगर मेमोरी एलिमेंट बोलना है यार, तो उसको ये तीन स्टेप को फॉलो करना ही पड़ेगा। अगर वो इन तीन स्टेप्स को फॉलो नहीं करता है तो कभी भी हम उसको मेमोरी एलिमेंट नहीं बोल सकते। सबसे पहला तो आप उसमें एक्साइटेशन लगाओगे, जाहिर सी बात है जब आप उसमें एक्साइटेशन लगाओगे तो उसको थोड़ा सा समय दोगे कि वो आउटपुट पे उस डेटा को स्टोर कर पाए। तो two into three equal to six आप बोलते जा रहे थे, थोड़ी देर बाद उसने आउटपुट पे स्टोर कर लिया। यहाँ तक बिल्कुल हमारा अलाइंड हो रहा था डेफिनेशन। थर्ड स्टेप में हमने ये भी इंश्योर करा कि अगर कल को हम वो इनपुट हटा भी दें, उसके बावजूद आउटपुट पे डेटा अगर स्टोर करके रखता है या रिटेंशन वाले स्टेप को फॉलो करता है, तभी हम बोल सकते हैं कि हमारा जो ये डिजिटल डिवाइस है ये मेमोरी एलिमेंट की तरह काम करता है। समझ आ गया सबको? बोलो, डन। चलो फटाफट नोट भी करते जाओ साथ के साथ, नोट भी करते जाना, आराम से नोट करो, मुझे कोई जल्दी नहीं है। बारह बजे तक भी क्लास चलेगी, बारह बजे तक मैं पढ़ाऊंगा। बट इंपॉर्टेंट क्या है कि मैं उन्हीं लोगों को पढ़ाना चाहता हूँ जो सच में सीखना चाहते हैं।
चलो आराम से नोट कर लो, जैसे ही नोट हो जाएगा फटाफट मुझे बताइए, डन करिए, है ना। और लास्ट में चार गोल्डन स्टेटमेंट्स बताऊंगा, सिर्फ चार स्टेटमेंट। उन चार स्टेटमेंट्स के बेसिस पे आप कोई भी क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो, चाहे जैसा भी क्वेश्चन आ जाए, latch का स्टैंडर्ड, नॉन स्टैंडर्ड, हर एक क्वेश्चन आप इमीडिएटली सॉल्व कर सकते हो। डन? यस। तो आई थिंक आपको ये पूरा का पूरा कहानी समझ में आ गया कि यार असल में हम पढ़ने क्या वाले हैं, असल में मेमोरी एलिमेंट का मतलब क्या होता है। अब अगर ये कहानी आपको समझ में आ गई तो एक एग्जाम्पल कर लेते हैं, तो थोड़ी सी और क्लैरिटी आ जाएगी। चलो एक बार ये तीनों स्टेटमेंट्स पढ़ के देखना कितने लोगों को ये तीनों स्टेटमेंट्स में बिल्कुल क्लैरिटी नजर आ रही है और आगे से उन तीनों स्टेटमेंट्स को सबकॉन्शियसली अपने दिमाग में स्टोर कर पा रहे हैं। फटाफट तीनों स्टेटमेंट्स पढ़ो। पहला स्टेटमेंट बोल रहा है a memory element should store the data once the excitation is applied. बिल्कुल सही बात है। बट दूसरा स्टेटमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ये बोला it should retain the data even if excitation is removed, है ना। तो ये हमारे लिए गेम चेंजर है और ये वाला पॉइंट हमारे लिए हो जाता है आज की क्लास का सबसे इंपॉर्टेंट कीवर्ड, है ना। याददाश्त तेज होने का मतलब यही है कि डेटा हमारे पास नहीं है, उसके बावजूद हम उस इंफॉर्मेशन को प्रोसेस कर पा रहे हैं। लास्ट वाला देखो, to store the new data new excitation should be applied, है ना। मतलब अगर हम कोई दूसरा नया डेटा स्टोर करना चाहते हैं, जैसे अगर हम two into three equal to six की जगह कल को चार इंटू थ्री इक्वल टू बारह याद करना चाहते हैं तो हमें नया इनपुट देना पड़ेगा। कोई हमको बताएगा कि यार four into three equal to twelve भी होता है, वो दस घंटे, बीस घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे तक बताता रहेगा। एक बार हमारे दिमाग में स्टोर हो गया, फिर उसके बाद अगर वो बताना बंद भी कर देता है तो हम नए डेटा को स्टोर कर लेंगे। तो जितनी बार भी नया डेटा स्टोर करना होगा उतनी बार आपको नया एक्साइटेशन लगाना पड़ेगा। Any doubt as of now? ठीक, चलें सवाल कर लें। चलो तो एक अपनी अंडरस्टैंडिंग भी टेस्ट कर लेते हैं, जो हमने सीखा उसमें हम किस हद तक कामयाब हो पाते हैं। चलो देखते हैं। मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूँ, आराम से इस क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं, ठीक है। ये मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूँ, आराम से समझना है इस क्वेश्चन को। चलो आपको यहाँ पे दिखना चाहिए कि मैंने दो नॉट गेट लगा रखे हैं, साथ के साथ इस नॉट गेट में जो सबसे आउटपुट वाला नॉट गेट का, जो नॉट गेट का आउटपुट है उसको मैंने फीडबैक के तौर पे इनपुट पे कनेक्ट कर रखा है, ठीक है। मैं डिफाइन कर देता हूँ कि यहाँ पे जो भी आउटपुट आएगा वाई, उसको मैं बोल दे रहा हूँ डेटा स्टोर्ड, उसको मैं बोल दे रहा हूँ डेटा स्टोर्ड, है ना। मतलब अगर यहाँ पे वन आ गया तो उसको मैं आगे किसी दूसरे डिवाइस में एज अ इनपुट यूज़ कर पाऊंगा। चलो ज़रा ध्यान से देखो इस पार्ट को, देखते हैं क्या यहाँ पे हम लोग वन स्टोर कर पाते हैं या नहीं। Storage and retention of one, storage and retention of one, ठीक है। पहला पार्ट आप समझेंगे, दूसरा पार्ट आप खुद से ट्राई करेंगे। चलो सबसे पहले हम लोग स्टोरेज ऑफ वन लगाना चाहते हैं, तो आप बताइए अगर मुझे वन को स्टोर करना है तो क्या मुझे वन इनपुट पे देना चाहिए या नहीं? बोलते जाओ। तो आप बोलोगे सर अगर वन को स्टोर करना है तो वन का एक्साइटेशन तो लगाओ पहले। ये लो, मैंने यहाँ पे वन का एक्साइटेशन लगाया, जैसे ही आप आउटपुट पे देखो आगे आपको मिल जाएगा ज़ीरो और इसके आउटपुट पे आपको मिल जाएगा वन, ठीक है। तो सबसे पहले आप मुझे बताइए ये जो स्टोरेज वाला पार्ट था, क्या इसी स्टेप पे हम लोग इसको मेमोरी एलिमेंट बोल सकते हैं?
बोलो, ये हमने यहाँ पे इनपुट लगा रखा है, फटाफट येस और नो में आंसर आना चाहिए। तो येस और नो में आंसर दे दो कि अगर हम यहाँ पे x इक्वल टू वन लगाते हैं तो y इक्वल टू वन मिल गया, यानी कि मैं इसको इसी स्टेप पे बोल दूँ क्या ये मेमोरी एलिमेंट की तरह काम कर रहा है? नहीं, क्या करना पड़ेगा, रिटेंशन भी चेक करना पड़ेगा। आइए रिटेंशन चेक करते हैं। तो रिटेंशन चेक करने के लिए हमने क्या रूल बना रखा है कि यार थोड़ी देर के बाद ना जैसे ही आउटपुट स्टोर हो जाएगा इसको हम क्या करेंगे, हटा लेंगे। तो इस x इक्वल टू वन को यहाँ से हटा लेते हैं। इस x इक्वल टू वन हटाने का मतलब यहाँ पे अभी कोई इनपुट नहीं रह गया है ना। बट अगर आप नोटिस करो तो यहाँ पे तो y equal to one already present था ही, और क्या ये फीडबैक के फॉर्म में वापस से y इक्वल टू वन आ रहा होगा यहाँ पे, फिर इसने वन को ज़ीरो कर दिया। तो आप देखो कल को अगर आप ये x वाला इनपुट यहाँ से हटा भी देते हो, है ना, ये जो x वाला इनपुट था इसको आपने रिमूव कर दिया, तो आप बताना क्या आप अपने आउटपुट पे अभी भी वन को स्टोर कर पा रहे हो या नहीं? यस और फाइन। तो आप मुझे बता सकते हो ये जो आपको डिजिटल डिवाइस यहाँ पे दिख रही है, क्या आप इसको एक मेमोरी एलिमेंट के तौर पे अंडरस्टैंड कर सकते हो, मेमोरी एलिमेंट के तौर पे क्वालिफाई करा सकते हो, मेमोरी एलिमेंट के तौर पे यूज़ कर सकते हो या नहीं, है ना। तो कौन से स्टेप पे इसको मेमोरी एलिमेंट हमने बोला? क्या हमने सिर्फ x इक्वल टू वन लगा के जब y इक्वल टू वन स्टोर कर लिया तब बोला? बिल्कुल नहीं, हमने तो तब बोला जब बाय द वे कल को ये इनपुट हटा भी दें तो भी ये y इक्वल टू वन वाले आउटपुट पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। अच्छा, इस पर्टिकुलर डिवाइस में क्या हम सिर्फ बिट वन को स्टोर कर सकते हैं क्या? ये तो हमने यहाँ पे storage and retention of one बोला, क्या इस पर्टिकुलर डिवाइस में आप सिर्फ बिट वन को स्टोर कर सकते थे? एक बार बिट जीरो को भी स्टोर करके देखते हैं। तो पहले इस स्लाइड पे जो मैंने लिखा हुआ उसको फटाफट आप नोट डाउन करिए, फिर सेम तरीके से बिट जीरो का रिटेंशन देखते हैं। देखो Latches पढ़ने का मतलब है ना, साथ के साथ आपको एक एक डायग्राम बनाना पड़ेगा, है ना, एक एक डायग्राम बिल्कुल क्लियर कट बनाते जाओ, साथ के साथ जो जो बोर्ड पे मैं लिख रहा हूँ उसको भी लिखते जाओ, तो Latches में ना आपका एक्सेप्शनल कंसेप्ट डेवलप होगा थोड़ी देर में, ठीक है। चलो इसको जैसे नोट हो जाएगा डन बताना, डन बोलना, फिर आगे चलते हैं। आराम से करो, कोई जल्दी नहीं, सभी लोग नोट करो, लिखते जाओ जो भी मैंने लिखा हुआ है। इंग्लिश में लिखो, हिंदी में लिख लो, जल्दी जल्दी लिखो, राइटिंग बना के लिख लो, एक पेन से लिखो, दो पेन से लिखो, कुछ भी करो, बट मेरा पर्पज़ है कि आपको लिखते रहना जो जो मैं बोर्ड पे लिख रहा हूँ, हाथ पे हाथ धर के बैठना नहीं है, है ना, उससे latch नहीं सीख पाओगे। चलो हो गया सबको, आ रहा है यहाँ तक समझ में? चलो तो अब हम यहाँ पे क्या बात करते हैं, कोई हमसे बोलता है कि, कि तुमने बिट वन ही क्यों स्टोर करा, बिट ज़ीरो करो, तो हम एक बार एटलीस्ट एफर्ट डाल के तो देखेंगे, storage and retention of bit zero. चलो देखते हैं। तो सबसे पहला स्टेप हमेशा क्या होता है, एक्साइटेशन डालना और स्टोरेज को एक्सपेक्ट करना। तो यहाँ पे हम लोग एक्साइटेशन डाल देते हैं x इक्वल टू ज़ीरो, इसका आउटपुट आ गया वन, इसका आउटपुट आ गया ज़ीरो। ये फीडबैक यहाँ से आ रहा था, ये स्टोरेज वाला पार्ट हो गया। मेरे ख्याल से अब तक इतनी बात तो आपके दिमाग में बैठ गई कि यार इस स्टेप पे ना हम इसको मेमोरी एलिमेंट तो नहीं बोलेंगे जब तक हम रिटेंशन वाले पार्ट को क्रॉस वेरीफाई नहीं कर सकते तब तक हम किसी भी डिजिटल डिवाइस को मेमोरी एलिमेंट बोलने का रिस्क नहीं ले सकते। तो हमने इसको ऐसे कनेक्ट करा। अब मैंने क्या करा, यहाँ पे जो एक्स इक्वल टू ज़ीरो था ना, इसको रिमूव कर दिया, इसको हटा ही दिया, है ना। हटाने का मतलब क्या है, जैसे मान लो ये कभी ग्राउंड से कनेक्टेड रहा होता तो हमने इसको फ्लोटिंग कर दिया, हटा दिया इसको, ग्राउंड से ना तो कनेक्ट रखा ना तो वीसीसी से। जैसे लास्ट क्लास में वन देने का मतलब क्या होगा कि आप इसको पाँच वोल्ट की सप्लाई से कनेक्ट करोगे, है ना। और डिस्कनेक्ट करने का मतलब क्या हुआ, ये पूरा सप्लाई आपने हटा दिया और इस इनपुट को फ्लोटिंग छोड़ दिया, समझ गए ना। तो डिस्कनेक्ट करने का मतलब होता है कि आपने उस इनपुट को पूरा फ्लोटिंग छोड़ दिया। वैसे यहाँ पे भी सपोज हो सकता है ग्राउंड में कनेक्टेड रहो, आपने इसको हटा के फ्लोटिंग छोड़ दिया। तो एक बार ज़रा चेक करो, क्या हटाने के बाद भी आपको y की वैल्यू ज़ीरो मिल रही है? बिल्कुल मिलेगी। क्यों? क्योंकि ये y जो ज़ीरो से था ना, ये फीडबैक में जा रहा होगा, है ना, और ये ऑलरेडी यहाँ पे ज़ीरो के तौर पे प्रेजेंट होगा और आउटपुट वन के तौर पे प्रेजेंट होगा, और ये y इक्वल टू ज़ीरो वाले आउटपुट को हमेशा कांस्टेंट बना के रखेगा। हो सकता है ऐसा। चलो, तो आप ऐसा बोल सकते हो कि ये जो पर्टिकुलर डिजिटल डिवाइस हमने यूज़ करी थी, इसमें हम बिट वन को भी स्टोर कर सकते थे, बिट ज़ीरो को भी स्टोर कर सकते थे। साथ के साथ क्योंकि जब हम बिट वन को स्टोर कर रहे हैं तो बिट वन तब तक आपका स्टोर्ड है जब तक आप यहाँ इनपुट पे कोई दूसरा एक्साइटेशन नहीं लगा रहे हो। फिर जैसे ही आपने यहाँ पे दूसरा एक्साइटेशन लगाया, आउटपुट पे दूसरा बिट स्टोर हो गया। तो ये जो डिजिटल डिवाइस आपको दिख रही है, यहाँ पे इस डिजिटल डिवाइस में आप कितने बिट्स को स्टोर कर सकते हो? क्या यहाँ पे दो बिट्स को स्टोर कर सकते हो? अगर मैंने बिट वन स्टोर कर दिया है तो बिट वन कब तक स्टोर रहेगा? इनडेफिनेटली बिट वन स्टोर रहेगा जब तक कि हम एक्साइटेशन चेंज नहीं करेंगे। या फिर अगर हमने बिट जीरो स्टोर कर दिया तो बिट जीरो कब तक स्टोर रहेगा? जब तक हम एक्साइटेशन को चेंज नहीं कर सकते। तो बता सकते हो कि ये जो डिवाइस है ये कितने स्टेबल स्टेट्स में ऑलरेडी प्रेजेंट है। तो आप बोल सकते हो ये डिजिटल डिवाइस आपकी दो स्टेबल स्टेट्स में प्रेजेंट हो सकती है, या तो वन में प्रेजेंट रहेगी या तो जीरो में प्रेजेंट रहेगी। तो अगर इसी डिवाइस को मैं बाई स्टेबल मल्टी वाइब्रेटर बोल देता हूँ तो किसी को कोई दिक्कत? तो अगर मैं ऐसा बोल देता हूँ कि even number of not gates in feedback, even number of not gates in loop, अगर हम इसको लूप में डाल देते हैं तो आप बताइए क्या इसको आप बाई स्टेबल मल्टी वाइब्रेटर बोल सकते हो? क्योंकि यहाँ पे दो स्टेबल स्टेट्स हैं, है ना। तो जहाँ पे भी दो स्टेबल स्टेट्स होती हैं इनको आप बाई स्टेबल मल्टी वाइब्रेटर बोल सकते हो। दो स्टेट्स का मतलब क्या हो गया, एक बार बिट वन भी स्टोर कर सकता है और उसमें इनडेफिनेटली रह सकता है जब तक आप एक्साइटेशन चेंज नहीं करो। आपने एक्साइटेशन चेंज करा, जीरो डाला तो ये जीरो में पड़ा हुआ है। अब जब तक ये जीरो आप चेंज नहीं करते हो कोई दूसरा एक्साइटेशन लगा के, तब तक ये जीरो में प्रेजेंट रहेगा। तो हमेशा ऐसे डिवाइसेस को क्या बोला जाता है, बाई स्टेबल मल्टी वाइब्रेटर। तो जितने भी मेमोरी एलिमेंट दुनिया में एग्जिस्ट करते हैं उनको आप हमेशा बाई स्टेबल मल्टी वाइब्रेटर बोल सकते हो, क्योंकि अगर कोई डिवाइस मेमोरी एलिमेंट है तो उसके अंदर बिट वन को स्टोर करने की कैपेबिलिटी भी होनी चाहिए इंडेफिनिट टाइम तक, और बिट जीरो को भी स्टोर करने की कैपेबिलिटी होनी चाहिए इंडेफिनिट टाइम तक। यहाँ तक अगर कोई दिक्कत नहीं है तो बताओ, फिर हम लोग आते हैं अपने मेन मुद्दे पे।
ठीक है। तो मान लो, तो मान लो आपको कुछ भी उल्टा सीधा डायग्राम बना के ये टेस्ट करने को दे दिया जाता है कि ज़रा टेस्ट करके बताओ ये मेमोरी एलिमेंट है या नहीं, तो कितने लोग उसकी टेस्टिंग कर सकते हैं? ठीक है, तो मेरा क्वेश्चन समझ गए ना। मान लो मैं आपको कोई भी डायग्राम बना के देता हूँ उल्टा सीधा और मैं पत-, आपसे पूछता हूँ कि ज़रा टेस्ट करके बताओ क्या ये मेमोरी एलिमेंट है या नहीं, तो कितने लोग उसकी टेस्टिंग कर सकते हैं? तो सभी लोग उसकी टेस्टिंग कर सकते हैं। तीन स्टेप का प्रोसेस मैंने टेस्टिंग के लिए आपको समझा दिया। इनपुट डालो, स्टोर कराओ, थोड़ी देर में इनपुट हटा दो, उसके बाद भी अगर आउटपुट पे डेटा स्टोर रह जाता है तो आप बोल सकते हो कि हमारा ये डिवाइस मेमोरी एलिमेंट की तरह काम कर रहा है। ठीक है, देखो मल्टी वाइब्रेटर्स का मतलब होता है वेवफॉर्म जनरेटर्स। तो आगे चल के मैं बताऊंगा कि आगे चल के क्या मतलब कभी और डिस्कशन करेंगे तो देखेंगे वेवफॉर्म कैसे जनरेट होती है। इस केस में जो आपके आउटपुट की वेवफॉर्म जनरेट होती है ना, वो एक डीसी वेवफॉर्म जनरेट होती है, उसकी फ्रीक्वेंसी जीरो हर्ट्स होती है। तो जितने भी बाईस्टेबल मल्टी वाइब्रेटर्स होते हैं वो हमेशा दो स्टेबल स्टेट्स में रह पाते हैं और साथ के साथ आउटपुट पे डीसी वेवफॉर्म को जनरेट करते हैं। ये बाद में बात करते हैं। आप ऐसा समझो बाईस्टेबल वर्ड आपको समझ आ रहा है ना, that is more than sufficient. ठीक है, चलो ये नोट कर लिया सभी लोगों ने। चलिए अब यहाँ तक तो यार बात हो गई कि हम किसी भी डिवाइस को जज कर सकते हैं मेमोरी एलिमेंट के तौर पे। बट ये जो पिछली वाली डिवाइस आपने देखी, यहाँ पे देखो कितने तरीके के इनपुट आउटपुट्स आपको मिल सकते थे। अगर आप नोटिस करते तो यहाँ पे आपको एक ही आउटपुट मिल रहा था ना, ये आउटपुट, और यहाँ पे भी एक ही आउटपुट मिल रहा था। तो देखो धीरे धीरे जैसे टेक्नोलॉजीज इन्वॉल्व हुई, जैसे जैसे दुनिया आगे बढ़ती गई, वैसे वैसे मेमोरी एलिमेंट्स भी इवॉल्व करते गए। तो आगे चल के लोगों को समझ आया कि अगर हम कुछ ऐसे मेमोरी एलिमेंट्स को इवॉल्व कर लेते हैं जहाँ पे एक साथ हम दो आउटपुट्स को जनरेट कर पाएँ या एक साथ दो डेटा को स्टोर कर पाएँ, तो वो हमारे लिए ज़्यादा कन्वीनियंट होगा। तो इस वजह से क्या हुआ, जैसे जैसे इवोल्यूशन बढ़ता गया, धीरे धीरे करके मेमोरी एलिमेंट्स भी इवॉल्व होते गए। तो अब एक इवॉल्व मेमोरी एलिमेंट का हम लोग ब्लॉक डायग्राम देखते हैं। जनरली जो आपका इवॉल्व मेमोरी एलिमेंट होता है उसका अगर मैं ब्लॉक लेवल पे रिप्रेजेंटेशन करूं आपको, अभी इसके अंदर का मैं डिस्कशन नहीं कर रहा हूँ कि इसके अंदर क्या है, जस्ट हम लोग ब्लॉक लेवल पे डिस्कशन कर रहे हैं। तो ब्लॉक लेवल पे आपको जो मेमोरी एलिमेंट्स देखने को मिलेंगे ना, उसमें आपको दो पिन्स यहाँ पे दिखेंगे। मतलब मार्केट में अगर आप जाओगे मेमोरी एलिमेंट खरीदने तो आपको बीच में एक ऐसा ब्लैक बॉक्स दिखेगा, दो पिन्स यहाँ दिखेंगे, दो पिन्स यहाँ पे दिखेंगे। इसको बहुत ध्यान से समझना, ठीक है। कभी आपने आईसी खरीदा है, कभी आपने आईसी देखा होगा 8085, तो आप देखते होगे एक ब्लैक सा रहता है और उसके साइड साइड में ढेर सारे पिंस निकली होती है, 20 पिंस इधर, 20 पिंस इधर, ऐसे 40 पिंस। तो ऐसे मान लो कि ये आपके बीच में क्या रखी हुई है, एक आईसी रखी हुई है या बीच में एक ब्लॉक रखा हुआ है। यहाँ पे आपको दो पिंस दिखेंगे, यहाँ पे आपको दो पिंस दिखेंगे। सबसे पहली चीज़ ये वाली जो पिंस होती है इनको इनपुट पिंस या एक्साइटेशन पिंस बोलते हैं। इनका नाम क्या होता है, इनपुट पिंस इनको बोलते हैं या एक्साइटेशन पिंस बोलते हैं। फाइन। तो हमेशा कितने इनपुट पिंस आपको मिलेंगे एक जनरल मेमोरी एलिमेंट में, दो इनपुट पिंस आपको देखने को मिलते हैं। साथ के साथ दो यहाँ पे जो पिंस होते हैं ना, इनका नाम देखना क्या होता है, इन पिन्स को ना आउटपुट नहीं बोला जाता है, रादर इनको क्या बोलते हैं, स्टेट्स। तो जो मेमोरी एलिमेंट का आउटपुट होता है ना, उसका एक जनरल नाम होता है, उसको नाम हम क्या देते हैं, स्टेट्स। ये स्टेट्स कौन सी रिलेशन में प्रेजेंट होते हैं, they are always complementary in nature. ठीक है, तो जितने भी मेमोरी एलिमेंट्स होते हैं ना, उसका जो आउटपुट आता है उसको आप हमेशा क्या नाम देते हो, उसको आप स्टेट्स बोलते हो, आउटपुट नहीं बोलते हो। जनरली आउटपुट बोल देंगे हम कभी-कभी जल्दीबाजी में, बट आगे से आप ये बात याद रखना, the output of the memory element is known as states. जैसे अगर, जैसे अगर यहाँ पे इस स्टेट को थोड़ा सा डिकोड भी करते हैं, बट पहले ये डायग्राम देख लो। इस डायग्राम में अगर आपको क्लैरिटी तो आप बताइए। तो जब आप खरीदने जाओगे, दो पिन यहाँ पे मिलेगी, दो पिन यहाँ पे मिलेंगे। ये दोनों पिन्स पे जो आउटपुट आना चाहिए वो हमेशा कॉम्प्लीमेंट्री आना चाहिए। इन दोनों पिन्स पे हम लोग डिफरेंट डिफरेंट इनपुट सप्लाई करेंगे। कैसे करेंगे उसको आगे के, अ, सब्सिक्वेंट डिस्कशंस में डिस्कस करते हैं, बट आई थिंक ये बेसिक डायग्राम आप सभी लोगों को समझ में आए। अब दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ समझना, ये जो मेमोरी एलिमेंट होता है ना, इस मेमोरी एलिमेंट में हम हमेशा कौन से वाले इनपुट पे फोकस करते हैं, इस पर। ये हमने एक्साइटेशन वाले पिन्स लगा दी, यहाँ पे लिखा क्यू, यहाँ पे लिखा क्यू बार। ठीक है, तो ये वाला जो आउटपुट होता है ना, या ये वाला जो स्टेट होता है, ये हमारा मेमोरी बिट के बारे में हमको बताता है। तो मैं दो स्टेटमेंट्स यहाँ से लिखूंगा ना, दोनों स्टेटमेंट्स को बहुत अच्छी तरीके से समझ लेना। ये मेमोरी बिट के बारे में हमको बताता है। जैसे मान लो अगर हमने कभी देखा कि क्यू की वैल्यू कितनी मिल रही है, वन, तो हम क्या बोलेंगे, state of memory element is one. ठीक है, तो जब भी state of memory element is one होगा तो आप लिख सकते थे which means memory element is storing bit one. ठीक है, तो बिल्कुल बेसिक से देख रहे हैं, एक एक पॉइंट को बहुत अच्छी तरीके से समझ के चल रहे हैं। ये दोनों स्टेटमेंट्स एक बार प्रोसेस करो, इसमें कोई प्रॉब्लम है तो बताओ। ठीक है, तो जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे वैसे वैसे आपका टेक्नोलॉजी इन्वॉल्व हुई, और जैसे टेक्नोलॉजी इन्वॉल्व हुई तो जो पहले आप, अ, क्रॉस कपल्ड कनेक्शंस, अ, पहले जो आप कनेक्शन देख रहे थे फीडबैक वाला, उस कनेक्शन को थोड़ा सा हमने, अ, टेक्नोलॉजिकली एडवांस करा। इसके अंदर कौन सा एलिमेंट है उसके बारे में डिस्कशन अभी आगे करते हैं, बट अभी, अ, सिर्फ ब्लॉक लेवल पे अगर आप देखो, आप मार्केट से खरीद के लाओगे तो यहाँ पे दो पिन्स, यहाँ पे दो पिन्स मिलेंगे। जो आउटपुट होता है flip flop का उसको हमेशा आप क्या बोलते हो, या latches का उसको हमेशा स्टेट बोलते हैं, कभी भी आउटपुट नहीं बोलते उसको। और कभी भी अगर हमें देखना होगा किसी भी latch में तो हमेशा जो अनकॉम्प्लीमेंटेड आउटपुट आता है उसी को हम लोग स्टेट मानते हैं और उसी को मेमोरी बिट मानते हैं। मतलब अगर यहाँ पे क्यू की वैल्यू आपको वन मिल गई तो दो स्टेटमेंट्स आप बोल सकते थे कि ये जो भी मेमोरी एलिमेंट था ये बिट वन को स्टोर कर रहा था क्योंकि इसका स्टेट कितना था, वन था। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम समझने में आ गया? डन।
ठीक है, नोट करते रहो, आराम से करो नोट, है ना, बिल्कुल भी जल्दी नहीं है, आराम से नोट करेंगे, आराम से एक एक पॉइंट को समझते हुए चलेंगे, दिमाग में स्टोर करते हुए चलेंगे। तो मैं अभी तक कुछ बातें मैंने पढ़ी, उसके बेसिस पे ना क्वेश्चन आंसर फटाफट खेल लेते हैं, यस नो यस नो में आंसर करते जाओ। तो मैं दो तीन स्टेटमेंट्स बोलता हूँ, फटाफट आप मुझे आंसर देते जाओगे। सबसे पहला statement, for a digital device to be qualify as a memory element the excitation should always result in the storage and once the excitation is removed the storage must be restored. Yes और नो? तो पहला स्टेटमेंट यस और नो में बताइए, सही है या गलत? तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। Second statement, second statement, the output of the memory element is commonly known as states. The output of the memory element is commonly known as states. दूसरा स्टेटमेंट भी सही है। A general memory element has complementary states या complementary outputs. A general memory element has complementary states या कॉम्प्लीमेंट्री आउटपुट्स, ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल परफेक्ट। और last statement, last statement, in any memory element the uncomplemented state is always known as the memory bit. जो भी आपका अनकॉम्प्लीमेंटेड स्टेट आता है उसी को आप बोल देते हो। यहाँ पे जो आएगा मैं मानूंगा कि वही बिट मेरी यहाँ पे स्टोर हो रही है, ठीक है ना। चलो बहुत ही सिंपल, ये चारों स्टेटमेंट हमें अच्छी तरीके से समझ में आ गए। चलो अब बात कर लेते हैं Latches की। Latches क्या होते हैं या फिर Latches में कौन-कौन से पॉइंट हमको डिस्कस करने चाहिए उसके बारे में भी चर्चा करते हैं। तो असल में अभी तक आप जो देख रहे थे ना ये latch ही था, बट इस latch को अभी आप ब्लॉक लेवल पे पढ़ रहे थे, है ना, ब्लॉक लेवल पे पढ़ रहे थे। तो अब हम देखने की कोशिश करते हैं कि इसके अंदर क्या होता है, ये जो ब्लॉक आपने यहाँ पे बना रखा था। तो एक देखते हैं Latches क्या होते हैं। सबसे पहले तो Latches यहाँ पे होते क्या उसको समझिए। Latch is a cross coupled connection of the logic gates which is used to store bit 1 और बिट 0 एट अ टाइम, ठीक है। तो Latches का मतलब क्या हो गया कि कुछ भी एक ऐसी डिवाइस हम बनाएंगे जो किसी भी तरीके से बिट 1 को स्टोर कर पाए या बिट 0 को स्टोर कर पाए, बट दोनों में से किस, दोनों बिट्स में से किसी एक बिट को एट अ टाइम स्टोर करे, और उसके लिए हम लोग कुछ कनेक्शंस यूज़ करेंगे। वो कनेक्शंस जिसने भी बनाए होंगे उसने यही सोच के बनाया होगा कि जब मैं इनपुट लगाऊंगा तो मेरा 1 स्टोर हो जाएगा और कल को इनपुट हटा भी दूंगा तो 1 मेरा इंडेफिनेटली स्टोर रहेगा। फाइन। उसके अलावा जब जब भी आप किसी Latches की बात करते हो तो कॉम्प्लीमेंट्री स्टेट्स आर अवेलेबल, ये थोड़ी देर पहले मैंने डिस्कस ही करा कि जो भी मेमोरी एलिमेंट्स होते हैं या Latches होते हैं उसमें हमेशा कॉम्प्लीमेंट्री स्टेट्स तो अवेलेबल होंगे होंगे। साथ के साथ latch को हमेशा कितने बिट का एलिमेंट बोला जाता है, 1 बिट मेमोरी एलिमेंट, क्योंकि एट ए टाइम या तो ये 1 स्टोर कर पाएगा या तो फिर 0 स्टोर कर पाएगा, ठीक है। एक से ज़्यादा बिट स्टोर करना होता है ना तो रजिस्टर ले लेते हो ना, ढेर सारे Latches को या फ्लिप फ्लॉप्स को कैस्केड कर देते हो एक के पीछे एक, तो हर एक एक Latches या फ्लिप फ्लॉप एक एक बिट को स्टोर करता है, उस वजह से उसको रजिस्टर बोल देते हो, ठीक है। बट अगर एक बिट को स्टोर करना सीख गए तो लाखों बिट को तो स्टोर कर ही लोगे ना।
ठीक है, चलो यहाँ तक देखो जो भी डिस्कशन चल रहा था ना, काफ़ी बेसिक डिस्कशन चल रहा था। इसके बाद हम जो डिस्कशन करने वाले हैं ये पूरा का पूरा डिस्कशन बहुत अच्छे से समझना, और इन सारे डिस्कशंस के थ्रू अब हम लोग प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स को भी डेवलप करना सीखेंगे। हर एक आउटपुट जो आपका आए, हर एक, अ, स्लाइड जो आएगी आगे से, अब वो अपने आप में एक एक क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपकी हेल्प करेगी। देखो Latches कितने तरीके के होते हैं, मैं दो तरीके के Latches पे आपका ध्यान ले जाना चाहता हूँ। एक आपका होता है एक्टिव हाई Latches, ठीक है, यहाँ से यार थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा लेना बहुत ज़्यादा अगर क्वेश्चन को एक एक सेकेंड में सॉल्व करना चाहते हो। एक आपका होता है एक्टिव लो Latches, ठीक है, एक आपका होता है एक्टिव लो Latches. सिंपल भाषा में अगर मैं बोलूँ तो आप यहाँ पे ना एक एक कीवर्ड याद कर लो, एक एक मंत्र याद कर लो दोनों में। एक्टिव हाई Latches में अगर मैं आगे से बोलता हूँ कि आप एक स्टेटमेंट बोलो तो आप स्टेटमेंट बोलना जो भी होगा वो वन इनपुट देने पे होगा। अगर मैं आपसे बोलता हूँ एक्टिव लो Latches में क्या होगा तो आप मुझसे बताना कि सर जो भी होगा वो ज़ीरो के अकॉर्डिंग होगा। तो बस ये स्टेटमेंट आप मुझसे बोल देना कि एक्टिव हाई Latches में क्या होगा, तो आप बताना कि सर एक्टिव हाई Latches में जो भी होगा वो वन के हिसाब से होगा, एक्टिव लो Latches में जो भी होगा वो जीरो के हिसाब से होगा। तो बताना ये दोनों स्टेटमेंट्स आप अपने दिमाग में अभी बिठा पा रहे हो। थोड़ी देर में इसका रीज़न भी देखते हैं और जो आप इसको इसका रीज़न समझ में आ जाएगा तो स्टेटमेंट आप याद भी कर पा रहे हो। आप ऐसा बोल सकते हो यहाँ पे जो भी होगा वो हमेशा वन के हिसाब से होगा, यहाँ पे जो भी होगा वो हमेशा जीरो के हिसाब से होना चाहिए। ठीक है, चलो दो तरीके के Latches की हमने बात करी। अब सबसे पहले बात करते हैं एक्टिव हाई Latches जो होते हैं उसमें कौन-कौन से आपको पिन्स दिखते हैं और कैसे वो दिखने में होता है। जितने भी आपके एक्टिव हाई Latches होते हैं, ध्यान से समझना, उनका दो इनपुट पिन और दो आउटपुट पिन। ये पिन आपको मिला क्यू, ये क्यू बार, इसके बारे में तो आपको पता ही है, इसका नाम है active high latch, active high latch. आपने देखा इस बार जो इनपुट पिन हमने लिया उसका नाम भी रख दिया, तो आर को मैं बोल देता हूँ रीसेट पिन और एस को मैं बोल देता हूँ सेट पिन। अगेन हम मार्केट से अगर इसको खरीद के लाएंगे तो वो हमें बता के देगा कि कौन सी पिन रीसेट है, कौन सी पिन सेट है। एक्टिव हाई latch में आप एक चीज़ और देख पा रहे होगे कि आर के सामने आपको स्ट्रिक्टली क्या दिख रहा है, क्यू, और एस के सामने क्या दिख रहा है, क्यू बार। चलो वापस से मैं आपसे पूछता हूँ, मुझे बताएंगे सभी लोग, अगर ये एक्टिव हाई आपको यहाँ पे दिख रहा है तो किसके हिसाब से काम चलना चाहिए, या फिर अगर एक्टिव हाई latch की मैं चर्चा कर रहा हूँ तो यहाँ पे कौन डोमिनेट करना चाहिए, वन या ज़ीरो? बोलो। ये देखो एक डिवाइस बनी हुई, इसके अंदर क्या है ना, हमें अभी कोई लेना देना है नहीं। मैं तो बस क्या बोल रहा हूँ कि मैं इसको मार्केट से खरीद के लेके आया, उसने हमें बता दिया कि सर ये आर पिन है, ये एस पिन है, आर के सामने क्यू लिखा हुआ है, एस के सामने क्यू बार लिखा हुआ है। तो जस्ट मैं आपसे पूछना चाहता हूँ यहाँ पे डोमिनेट कौन करेगा, आप लोग बोल रहे हो वन डोमिनेट करेगा। अब ये चीज़ तो ऑब्वियस है कि यही हमारी मेमोरी बिट होगी, इसमें भी मुझे कोई डाउट है नहीं, क्योंकि जो अनकॉम्प्लीमेंटेड आउटपुट आता है उसी को मैं मेमोरी बिट मान के चलता हूँ। चलो अब मैं यहाँ पे आपसे पूछना चाहता हूँ कि अगर मैं आर पे वन देता एक्टिव हाई में देखो वन डोमिनेट करेगा ना, तो ये दो पिन्स हैं हमारे पास। इसको मैंने क्या करा, पाँच वोल्ट की सप्लाई दे दी। अगर मैंने इसको पाँच वोल्ट की सप्लाई दे दी, इसका नाम था रीसेट। तो रीसेट पिन का काम ही क्या होता है कि क्यू पे क्या स्टोर कर देना, जीरो को स्टोर कर देना। रीसेट का मतलब है रीसेट करना, और यहाँ पे जो भी होगा वो हमेशा आर के हिसाब से होगा। सिमिलरली अगर मैं एस पे वन दे देता तो क्या होना चाहिए था, एस पे पिन वन दिया आपने, एस पे वन देने का मतलब ये सेट हो गया, सेट होने का मतलब क्यू पे आपका हमेशा वन आ जाएगा। तो जो एक्टिव हाई Latches होते हैं ना, एक्टिव हाई Latches हमेशा वन के हिसाब से काम करते हैं। अगर आपने एस पे वन दिया तो ये एस पे वन होने का मतलब ये सेट वाली पिन एक्टिवेट हो गई, और आउटपुट तो आप हमेशा इसी को मान के चलते हो, तो आपने क्यू पे क्या स्टोर कर दिया, वन स्टोर कर दिया। सिमिलरली जब आर पे आपने वन दिया तो ये एक्टिव हाई latch था, वन के हिसाब से अपने आप को ऑपरेट करेगा, यहाँ पे जीरो स्टोर कर देगा। ये तो बहुत ही ब्लॉक लेवल पे बात चल रही है। इसी बात को जब हम ब्लॉक को खोलेंगे तो आपको पूरी की पूरी कहानी बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी, जस्ट लाइक अ ग्लास। समझ आ गया? चेक कर लो। तो बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपको समझ में आ गई कि बाहर बाहर क्या हो रहा है, अंदर से कैसे काम चलेगा उसका अगली स्लाइड में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। अगली स्लाइड में आपको अंदर से भी पूरी की पूरी कहानी समझ में आएगी। बट अभी के लिए यहाँ पे मैं आपसे कुछ दिमाग लगाने को बोल ही नहीं रहा हूँ, ना ही कोई लॉजिकल थिंकिंग रखने को बोल रहा हूँ। मेरा बस इतना बोलना है कि अगर एक्टिव हाई है तो ये एक्सरसाइज कितने लोग कर पा रहे हैं। एक्टिव हाई देखा तो हम बस वन को ढूंढ रहे हैं, अच्छा यहाँ पे वन लिखा है, यहाँ पे जीरो लिख दो, यहाँ पे वन लिखा हुआ है, यहाँ पे वन लिख दो, काम खत्म, डन। क्यों का जवाब अगली ही स्लाइड में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो अभी के लिए विदाउट लॉजिकल थिंकिंग जस्ट आप इसको एक्सरसाइज के तौर पे समझ सकते हो। अगली स्लाइड में हम लोग क्यों का जवाब भी ले लेते हैं। चलो अब आते हैं क्यों का जवाब लेते हैं कि ऐसा हो क्यों रहा है। उसके लिए देखो क्या जाहिर सी बात नहीं है कि अगर हमें ये पता चल जाए, अगर हमको ये पता चल जाए कि ये जो ब्लैक बॉक्स आपको दिख रहा था या फिर ये जो आपको एक बॉक्स मैंने बनाया था ये दिख रहा था, अगर ये पता चल जाए कि इसके अंदर क्या प्रेजेंट है तो शायद हम इसको और अच्छे से समझ पाते हैं। तो आइए देखते हैं एक्टिव हाई जो स्टैंडर्ड latch होता है उसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है। तो जब तुम बॉक्स को खोलोगे ना तो ये वाला पिन तुमको क्या दिख रहा था, आर। अब यार ये डिस्कशन ना देखना बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, मतलब काफ़ी इंटरेस्टिंग डिस्कशन। और ये क्यू, क्यू बार, कितने लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई कि यार अगर मैं बॉक्स के अंदर देखता तो ऐसा कुछ मुझे दिखना चाहिए था, ठीक है। तो जिसने भी ये डिवाइस बनाई होगी उसने देखो एक नॉर गेट यहाँ पे लगाया, एक नॉर गेट यहाँ पे लगाया और इनके बीच में क्रॉस कपल्ड कनेक्शन लगा दिया। यहाँ पे देखो जो एरो है वो आउटपुट से कुछ इस तरीके से आ रहा है, यहाँ से जो एरो है ये आउटपुट से कुछ इस तरीके से आ रहा है। सबसे पहली चीज़ मैं यहाँ पे तीन चीज़ें बोलना चाहता हूँ, तीनों चीज़ों को बहुत ध्यान से समझो। वो बॉक्स के अंदर घुस गया, बॉक्स के अंदर आपको ये दिखा, जैसे ही बॉक्स के अंदर ये दिखा यहाँ से कुछ टेक अवेज आप ले सकते हो। सबसे पहला टेक अवे कि अगर कभी भी आपको नॉर latch दिखता है, ध्यान से सुनना मेरी बात को, अगर कभी भी आपको नॉर latch दिखता है, उस नॉर latch में आर के सामने अगर क्यू प्रेजेंट होता है और एस के सामने अगर क्यू बार प्रेजेंट होता है, तो ये दोनों कॉम्बिनेशन मिला के आप बोल सकते हो that it is your active high latch. Standard word में क्यों यूज़ कर रहा हूँ, स्टैंडर्ड वर्ड में क्यों यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे आप देख रहे होगे नॉर गेट के अलावा कोई दूसरा गेट यूज़ नहीं है ना। अगर मान लो मैं यहाँ पे एक एक्स्ट्रा ऐसे डाल देता या फिर कुछ ऐसा गेट डाल देता, फिर ये स्टैंडर्ड नहीं रह जाता है ना। तो यहाँ पे स्टैंडर्ड वर्ड हम लोग सिर्फ और सिर्फ इसीलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे आप देख रहे होगे सिर्फ नॉर गेट के अलावा कोई भी दूसरा गेट नहीं है। तो सबसे पहली चीज़ जो आज की क्लास में आपको याद रखनी, वो याद रखनी है कि क्या आप इस तरीके की असेंबली को देख के इतना पहचान सकते हो यानी कि ये एक्टिव हाई है या एक्टिव लो है। कितने लोग बस ये देख के पहचान सकते हैं कि सर ये नॉर गेट हमने देखा, पहला चेकलिस्ट टिक हुआ, फिर आर के सामने क्यू था, एस के सामने क्यू बार था, तो हम आग बंद करके बोल देंगे ये एक्टिव हाई latch होगा और जो भी चीज़ यहाँ पे होगी वो वन के हिसाब से होनी चाहिए। डन, यस और नो बोलो, चल जाएगा? चलो चलिए इसके मेमोरी एलिमेंट के ऑपरेशंस को चेक करना स्टार्ट करें। चलो मेमोरी एलिमेंट को ऑपरेशंस को चेक करने से पहले मैं जस्ट आपको एक बार नॉर गेट के ट्रुथ टेबल की तरफ आपकी नज़र लेके जाना चाहता हूँ कि अगर मैं नॉर गेट का ट्रुथ टेबल लिखता हूँ तो मुझे क्या मिलना चाहिए, zero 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 one one zero one. अगर आप नोटिस करो तो नॉर गेट में अगर एक भी इनपुट आपका वन आ जाए तो आउटपुट क्या आ जाता है, ज़ीरो। ये चीज़ आप नोटिस करो, इसको मैं जस्ट आपको दिखाना चाहता हूँ। नॉर गेट में अगर एक भी इनपुट वन हो जाए, एक एक या दोनों इनपुट वन हो जाए, आउटपुट आपको हमेशा जीरो मिलेगा। तो ये याद कर लो, इसके बेसिस पे ऑपरेशंस करना स्टार्ट करते हैं। नॉर गेट में एक भी इनपुट वन हो जाए, आउटपुट हमेशा जीरो मिलेगा, इसमें कोई दो राय नहीं, इसको आप हमेशा याद रख सकते हो। चलो अब अगला जो पाँच दस मिनट का डिस्कशन है और उसको आप बहुत आराम से समझिए और आप खुद उसका आंसर मुझे बताते जाएंगे। चलो ये मैंने यहाँ पे रखा, बना रखा है एक ब्लॉक, ये आप ऐसा इमेजिन करो, ये जो ब्लैक बॉक्स था इसको मैंने यहाँ पे लगा रखा था, ये मेरा था आर, ये मेरा था एस, ये मेरा था क्यू, ये क्यू बार। जैसे जैसे मैं पूछता जाऊंगा मुझे बताते जाना। कितने लोगों को देख के ये पता चल रहा है कि सर ये एक standard active high NOR latch है, यस और नो का आंसर दीजिए। कितने लोगों को यहाँ पे देख के ये पता चल रहा है कि ये एक standard active high NOR latch है? बहुत ही सिंपल है, एक ही latch पड़ा अभी तक, उसमें भी नॉर दिख रहा है, उसमें भी नॉर गेट के अलावा कोई दूसरे गेट कहीं पे यूज़ नहीं हुए, तो ये standard active high NOR latch है। चलेगा ये? चल जाएगा। चलो ये पॉइंट हमको समझ में आया। अब अगर हमसे कोई पूछता है यार कि इसमें ना बिट वन स्टोर करो, तो आप मुझे बताओ साफ साफ सभी लोग कि क्या करें यार बिट वन स्टोर करने के लिए, खुद बताते जाओ और मुझसे जो भी ऑपरेशन करवाना वो करवाते जाओ, ठीक है। मैं मान लेता हूँ कि जब मैं मार्केट से इसको नया नया खरीद के लाया था तो शायद ये अपने किसी प्रीवियस स्टेट में पहले से था, वो मुझे नहीं पता, समझ गए। तो जब मैं इसको नया नया खरीद के लाया था ना, तो शायद ये किसी प्रीवियस स्टेट में पहले से प्रेजेंट था, उसके बारे में मुझे आइडिया नहीं वो क्या था, तो मैं यहाँ पे सिर्फ नाम लिख देता हूँ प्रीवियस स्टेट। चलो बताओ क्या करें। मैं चाहता हूँ कि मैं वन स्टोर करूँ, तो मेरा एक्सपेक्टेशन होगा कि ये वाला जो टर्मिनल है ना, ये पूरा का पूरा टर्मिनल यहाँ पे ना किसी तरीके से मुझे वन दिख जाए, यही तो मेरा एक्सपेक्टेशन होगा। अब अगर ये एक्टिव हाई latch है और आपको वन स्टोर करना है तो आप बोल रहे हो सर एस की जगह पे क्या करो, वन दे दो। चलो मैंने एस की जगह पे वन दे दिया। अब देखो एस की जगह वन देने का जो वर्ड यूज़ कर रहा हूँ ना, मैं वो यूज़ कर रहा हूँ कि आपने इस टर्मिनल को एक्टिवेट कर दिया, क्योंकि ये एक्टिव हाई latch है तो एक्टिवेशन के लिए आपको लॉजिक वन या बिट वन देना पड़ेगा। तो आपने इस टर्मिनल को एक्टिवेट कर दिया, तो इसको डीएक्टिवेट करो। डीएक्टिवेट करने के लिए यहाँ पे जीरो, कोई दिक्कत किसी को? ठीक चल रहा है यहाँ तक। अब बताना नॉर गेट का एक इनपुट वन, फटाफट बताओ आउटपुट क्या आ जाएगा। तो प्रीवियस स्टेट कुछ भी रही हो क्या फ़र्क पड़ता है, ये कर देगा इसको जीरो, है ना। फिर मैं रुकता हूँ और आपसे पूछता हूँ, आप मुझे आराम से बताते जाओ, जैसा आप बताते जाओगे वैसे ही मैं करता जाऊँगा, अपनी तरफ से मैं कुछ करने वाला हूँ नहीं। मोर और लेस latch के कंसेप्ट्स को आप सीख चुके हो, ऑपरेशंस जस्ट आपको देखते जाना है, फिर बाद में चार स्टेटमेंट्स आपको याद करना है। देखो नॉर गेट है, आपने बोला एस इक्वल टू वन, यानी इसको एक्टिवेट करो, एक्टिवेट किया तो आउटपुट क्या मिल गया, जीरो मिल गया। चलो ठीक है, अब ये ज़ीरो यहाँ से है तो ये ज़ीरो आएगा यहाँ पे, इधर जाएगा, ये गया ज़ीरो, ये गया ज़ीरो, यहाँ पे पहुँचा, ये ज़ीरो, ये ज़ीरो। नॉर गेट का आउटपुट क्या है, वन। कितने लोगों का ऐसा बोलना है कि सर इसी स्टेट पे ना क्या करो, इमीडिएटली बोल दो कि ये बिट वन स्टोर हो गया है और ये मेमोरी एलिमेंट की तरह काम कर रहा है। कितने लोग इस बात से इत्तेफाक रखते हैं कि सर बिल्कुल सही बात है, आपने क्या करा, इसको एक्टिवेट करा है ना, और इसको हटा दिया, डीएक्टिवेटेड ही रखा, मतलब आर इक्वल टू जीरो रखा आपने, है ना। और जैसे ही आपने इसको वन रखा, यहाँ पे आपको ज़ीरो मिला, ये ज़ीरो इधर प्रोपोगेट होकर गया, इसने स्टोरेज बिट को वन कर दिया। तो कितने लोग यार यहाँ पे मुझे ये बताना चाहते हैं कि सर अब जो भी आप समझा रहे थे वो सब साइड में रखो, सबसे पहले ना इसको बोल दो कि एक मेमोरी एलिमेंट है। क्यों मेमोरी एलिमेंट नहीं हो सकता, दिक्कत क्या है, हो तो गया ना, वन स्टोर क्या चाहिए, ये वन स्टोर है, बट प्रॉब्लम यहाँ पे क्या है, अभी सिर्फ और सिर्फ क्या हुआ है, स्टोरेज हुआ है। क्या स्टोरेज के बेसिस पे आप मेमोरी एलिमेंट बोल सकते हो? नहीं बोल सकते। अभी क्या करना पड़ेगा, रिटेंशन भी चेक करना पड़ेगा। तो आइए रिटेंशन चेक करते हैं। रिटेंशन के लिए हालात क्या थे, कुछ ये थे, आर इक्वल टू ज़ीरो था, एस इक्वल टू वन था। समझना बहुत ध्यान से इस बात को। फिर यहाँ पे क्यू आपका वन था, क्यू ज़ीरो था ना, पिछली वाली स्लाइड को ही जस्ट समझ लो मैंने यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दिया, डन। ये पिछले केस में सिनेरियो चल रहा था। चलो बताते जाओ भाई अब क्या करें, क्या करना चाहिए। तो आप बोलोगे हटा दो दोनों को, डीएक्टिवेट करो, ये तो पहले से डीएक्टिवेटेड थे, इनको भी करो डीएक्टिवेट। अब बताओ क्या होगा, सॉरी ज़ीरो, इनको भी करो डीएक्टिवेट, डीएक्टिवेट कर दिया। अब बताओ क्या होगा, देखो यहाँ पे ये वन आएगा, यहाँ से घूमते हुए यहाँ पे आएगा, नॉर गेट का एक भी इनपुट वन, आउटपुट ज़ीरो, ये ज़ीरो वापस से जाएगा घूमते हुए देखो इनपुट हटा दिया तो भी तुमने क्या इस टर्मिनल पे वन को रिटेन रखा या नहीं? बोलते जाओ, है वन रिटेन? ये सब याद नहीं रखना है ना, ये सब कुछ याद नहीं रखना है, बस गाथा की तरह सुनते रहो और यस नो यस नो में आंसर करते रहो। याद क्या रखना होगा, चार लाइन बताऊंगा, चार लाइन से सारे क्वेश्चन लग जाएंगे एक तरफ से, बट उसके लिए ये मेहनत बहुत ज़रूरी है, है ना, ये एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है उसके लिए। इसको अगर तुमने एक बार देख भी लिया ना पूरा का पूरा और मेरे साथ साथ करते चले गए, तो सवाल तुमसे पाँच सेकंड से अगर छठा सेकंड लगता है, इसका मतलब ये पूरा का पूरा प्रोसेस पे तुमने ध्यान नहीं दिया, है ना। पाँच से छः सेकंड के अंदर कोई भी latch का क्वेश्चन इमीडिएटली क्रैक हो जाएगा बिना ज़्यादा दिमाग लगाए। तो ये कहानी है, ये गाथा बस सुनते रहो, लास्ट में चार लाइन बताऊंगा, वो चार लाइन से सारे क्वेश्चन लगाएंगे। बोलो ठीक चल रहा है यहाँ तक? तो अब हेडिंग भी देखते जाना, ऊपर मैंने क्या क्या हेडिंग डाल रखी है ना, उस पर भी फोकस करना है। Storage and retention of bit one ये करना था, पहले स्टोरेज करा आपने, बाद में इसको रिटेन करा, अब जाके आप बोल सकते हो कि ये मेमोरी एलिमेंट की तरह काम कर रहा है, चलेगा। अच्छा, अगर आपने सिर्फ बिट वन स्टोर करा लिया तो क्या ये क्वाली, तो क्या ये काफ़ी है आपको इसको मेमोरी एलिमेंट की तरह बोलने के लिए, या बिट जीरो भी स्टोर करें? बोलो, अगर मैंने बिट वन स्टोर करा लिया तो वो काफ़ी है, यहाँ पे बिट जीरो भी स्टोर कराना पड़ेगा, बिट जीरो भी स्टोर कराना पड़ेगा, बट पहले इसकी समरी देख लेते हैं। चलो समरी देखते हैं। एस इक्वल टू वन अगर हमने लिया, आर इक्वल टू जीरो लिया, ठीक है, एक्टिव हाई latch था तो आउटपुट हमारा मिल गया Q equal to one and obviously Q bar equal to zero, है ना। यहाँ पे मैं एक स्टेटमेंट लिखता हूँ, देखो वो वो स्टेटमेंट से कितने लोग इत्तेफाक रखते हैं, irrespective of previous state, irrespective of previous state. Previous state क्या था ना, उससे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा, क्योंकि नॉर गेट का एक आउटपुट वन हुआ तो आउटपुट, एक इनपुट वन हुआ तो आउटपुट जीरो होने ही वाला था, ठीक है। तो ये आपका क्या था, S equal to one, R equal to zero. इसको बोलते हैं हम लोग सेट कंडीशन, है ना। इस कंडीशन को क्या बोला जाता है, सेट कंडीशन। फिर आप यहाँ पे दोनों को डीएक्टिवेट कर दो, एस को और आर को, उसके बावजूद आपका जो आउटपुट आता है वो सेम रह जाता है, यानी इस कंडीशन को आप क्या बोल सकते हो, मेमोरी या होल्ड कंडीशन। इस कंडीशन को क्या बोला जाता है, मेमोरी कंडीशन या फिर होल्ड कंडीशन। याद कुछ करना है नहीं, सुनते जाना है कहानी की तरह और नोट करते जाना है, ठीक है। सुनते रहो, नोट करते रहो, भूलते रहो, कुछ याद करने की ज़रूरत नहीं। चार लाइन रात में याद रखेंगे लास्ट में, बस उतना काफ़ी होगा। डन। सेट कंडीशन आपने करा तो आपने वहाँ पे एक स्टेटमेंट ऐड करा irrespective of previous state. Previous state कुछ भी रहा ये उसको सेट करके ही मानेगा। फिर उसके बाद तुमने दोनों को डीएक्टिवेट करा तो भी ये क्यू इक्वल टू वन और Q bar equal to zero को होल्ड करके रख रहा था। फाइन, चलो फटाफट आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं storage and retention of bit zero. Speed थोड़ी सी बढ़ाते हैं। ये हो गया आर, ये हो गया एस, ये हो गया क्यू, ये हो गया क्यू बार। फटाफट मुझे बताओ सभी लोग क्या करना चाहिए। आपने सबसे पहले पहचाना कि ये क्या था यार, एक्टिव हाई। कैसे पहचाना? नॉर latch था, आर के सामने क्यू, एस के सामने क्यू बार। आपने बोला यार जो भी होगा वो वन के हिसाब से होगा। इतनी चीज़ फटाफट आपको दिमाग में बोलते जाना है। आपने क्या बोला यार ये नॉर latch था, आर के सामने क्यू, एस के सामने क्यू बार, एक्टिव हाई है, जो भी होगा वन के हिसाब से होगा। अब मुझे स्टोर करना है बिट ज़ीरो, यानी इसी वाले टर्मिनल पे मैं बिट ज़ीरो लाना चाहता हूँ, तो बताना क्या करना चाहिए। हमेशा आप यहाँ पे वन ही इनपुट दे सकते हो, उसी इनपुट के थ्रू किसी भी पिन को एक्टिवेट कर सकते हो। बोलो, है ना। तो ये बात तो आपको अपने दिमाग में बोलनी है, इसको मैं हटा देता हूँ, बस आपको ये दिमाग में बोलते रहना। बोलो क्या करें। तो दो टर्मिनल उसने दे रखे ना, आप इसको एक्टिवेट करो, इसको एक्टिवेट करो, ये आपके हाथ में। एक्टिवेशन होगा किसके थ्रू, वन के थ्रू। तो आपने बोला यार इसको वन रख दो, इसको कर देते हैं ज़ीरो। नॉर गेट में एक भी इनपुट वन तो आउटपुट ज़ीरो, ये लो ज़ीरो आ गया। ज़ीरो आने के बाद अब ये ज़ीरो घूम के इधर से वापस भी तो आएगा, ये लो, तो ये वन हो गया। आउटपुट भी आपके वैलिड आ रहे थे और ज़ीरो स्टोर भी हो गया, है ना। तो आप में से कितने लोग इस बात से एग्री करते हैं कि यार अब जो भी डिस्कशन होना तो हो गया, अब पहले एक काम करो, इमीडिएटली इसको मेमोरी एलिमेंट बोल दो। बोल दें यहाँ पे मेमोरी एलिमेंट? नहीं बोल सकते। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, रिटेंशन चेक करना पड़ेगा। आइए रिटेंशन चेक करते हैं। आर इक्वल टू वन, ये पहले वाले हालात थे, ये Q equal to zero and Q bar equal to one, ठीक है। तो ये मैं उसको ना सर्कल में बना दे रहा हूँ जो पहले वाली सिचुएशन थी। अब हम दोनों टर्मिनल्स को डीएक्टिवेट करते हैं, तो यहाँ पे हमने क्या कर दिया, आर इक्वल टू ज़ीरो, इसको भी डीएक्टिवेट कर दिया, एस इक्वल टू ज़ीरो। डीएक्टिवेशन का मतलब क्या है कि जो आपका एक्टिव हाई इनपुट था उसको हटा दिया हमने, साइड में रखा। अब देखो यहाँ पे ये भी ज़ीरो, ये भी ज़ीरो, अब ये वन वाला इनपुट यहाँ से रोटेट होके आएगा, बोलो आ जाएगा ना रोटेट होके। तो नॉर गेट का एक भी इनपुट वन तो आउटपुट ज़ीरो, फिर ये ज़ीरो यहाँ पे आएगा और ये रोटेट होके इसके पास पहुँचेगा, यहाँ पे पहुँचेगा, दोनों ज़ीरो आउटपुट। देखो क्या आप बोल सकते हो that you have retained your output, बोलिए। So how many of you are able to understand कि ये जो cross coupled connection of NOR gate था ये सक्सेसफुली मेमोरी एलिमेंट की तरह काम कर पा रहा है। क्यों? क्योंकि एक्साइटेशन लेने पे ये डेटा स्टोर तो कर ही पा रहा है, बट उससे भी ज़्यादा ज़रूरी बात क्या है कि कल को अगर कोई एक्साइटेशन हटा भी दे रहा है तो भी ये डेटा को सक्सेसफुली रिटेन कर पा रहा है।
है ना। तो इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे क्या है, डेटा स्टोर करना कभी भी इंपॉर्टेंट नहीं होता ना। डेटा आप कॉम्बिनेशनल सर्किट में भी स्टोर कर सकते हो। एक, एक आप बफर लो, बफर में एक पाँच वोल्ट के इनपुट पे सप्लाई लगा दो, आउटपुट पे हमेशा वन स्टोर रहेगा। बट बफर कभी भी मेमोरी एलिमेंट की तरह यूज़ नहीं होता। क्यों? क्योंकि कल को तुम इनपुट पे पाँच वोल्ट की सप्लाई हटा दोगे तो आउटपुट भी गायब हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्या होता है कि डेटा स्टोर करना is not a big deal. The important thing is the retention of data should be there. Until and unless the retention of data is not, not there, any digital device cannot act as a memory element. हाँ कर रहे हैं, दोनों एक्टिव करते हैं, दोनों को डीएक्टिवेट करते हैं, सब कुछ कर रहे हैं, वन बाय वन समझो कर सकते हैं। R equal to one, S equal to one भी करेंगे, उसका भी डिस्कशन थोड़ी देर में करते हैं, बट पहले वन बाय वन समझते जाओ। इसकी समरी लिख लें, चलो और इसकी समरी लिखते हैं। समरी पे देखो कितने लोग इस बात पे, इस बार वापस से एग्री कर रहे हैं। ये जो आप पढ़ रहे हो उसमें याद क्या करना आपको, कुछ नहीं, बस समझते जाना है और मेरी हाँ में हाँ मिलाते जाना है। जहाँ पे हाँ में हाँ नहीं मिला पाते हो वहाँ पे अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखो, उसको हम लोग डिस्कस करके क्लियर करते हैं, इररेस्पेक्टिव ऑफ प्रीवियस स्टेट। ये लिखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, इसका महत्व आपको बाद में समझ में आएगा। चलो इस कंडीशन को मैं क्या बोल देता हूँ, रीसेट कंडीशन, रीसेट कंडीशन, ठीक है। तो यहाँ पे तो मेमोरी एलिमेंट की तरह काम होगा नहीं, दोनों को डीएक्टिवेट करते हैं, एस को ज़ीरो कर दिया, आर को ज़ीरो कर दिया, दोनों को आपने ज़ीरो करा तो भी आपने पाया कि यार आउटपुट में कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था। आपने बोला this condition is called as hold condition या मेमोरी कंडीशन, होल्ड और मेमोरी कंडीशन। यहाँ तक आप मुझे क्लियरेंस दो तो मैं आगे चलता हूँ। यहाँ तक अगर आप मुझे क्लियरेंस दे दो तो मैं आगे चलता हूँ। और बहुत सारे लोगों का ये क्वेरी आ रहा है कि sir R equal to one, S equal to one दे दें तो क्या हो जाएगा। अगली स्लाइड में वही सेम चीज़ हमको डिस्कस करनी है ना, और वो काफ़ी इंपॉर्टेंट भी होता है। एग्जाम में ज़्यादातर टाइम पे आप देखोगे ना वही क्वेश्चन आता है, ठीक है। चलो आगे चलें। चलो देखो अब केस थ्री पे आते हैं। केस थ्री के पहले हेडिंग पढ़ लो यार, हेडिंग पढ़ लो मैंने क्या लिख रखा है, है? उसके बाद मैं इसको डिस्कस करना स्टार्ट करता हूँ। एक बार हेडिंग पढ़िए फटाफट। इनपुट रिमूव करने का मतलब होता है इनपुट को डीएक्टिवेट करना। डीएक्टिवेट करने का मतलब होता है जो भी इनपुट अलाउड नहीं है उस इनपुट को डाल दो। जैसे अगर एक्टिव हाई latch है तो वहाँ पे सारा काम वन से होता है, अगर आप डीएक्टिवेट करना चाहते हो तो आप उसको ग्राउंड कर दो या फिर जीरो से कनेक्ट कर दो, ठीक है। चलो हेडिंग पढ़ ली सभी लोगों ने। चलो अब मेरी बात सुनना, बहुत ध्यान से सुनना। सपोज आप ये latch मार्केट से खरीद के लेके आए, है ना, आप ये latch मार्केट से खरीद के लेके आए, ये अंदर तो आपको दिखेगा नहीं ना क्या बना है, आपको तो बाहर एक बस ब्लैक सी डिवाइस दिखेगी, ये आप खरीद के लेके आए। जब आप खरीदने गए थे तो उसने आपको साफ साफ इंस्ट्रक्शन दे रखा था कि भाई साहब ये आर वाला पिन है, ये एस वाला पिन है, उसने आपको बता दिया, मैनुअल वगैरह सब कुछ आपको दे दिया उसने। उसने बोला ये क्यू है, ये क्यू बार है, ठीक है। तो उसने आपको बताया कि अगर आपको वन स्टोर करना है तो ये वाले पिन पे वन लगा के वन स्टोर कर लेना, अगर आपको ज़ीरो स्टोर करना है तो यहाँ पे वन लगा के ज़ीरो स्टोर कर लेना। तो अब मुझे बताओ, अगर ये डिवाइस तुम खरीद के ला रहे हो और दुकान वाले ने आपको बता दिया कि भैया एक बार में एक ही टर्मिनल को वन करना है, या तो एस को या तो आर को, तो आप मानने वाले हो क्या? आप उसकी बात सुनोगे? अगर उसने बोला है कि यहाँ पे एस इक्वल टू वन रखो और यहाँ पे आर इक्वल टू ज़ीरो रखोगे तो बिट वन स्टोर हो जाएगा, तुम्हारा काम चलता रहेगा, तुम्हारी लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर यहाँ पे तुम वन रखोगे, यहाँ पे ज़ीरो रखोगे तो यहाँ पे बिट ज़ीरो स्टोर हो जाएगा, तुम्हारी ज़िंदगी में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो मुझे बताना, अगर उसने तुमको इतना बता दिया कि इतना करने से तुम्हारी ज़िंदगी में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आराम से ज़िंदगी खुशहाल स्मूथ चलती रहेगी, तो मानने वाले हो क्या? मानोगे तो नहीं। क्या करोगे भाई? खुराफाती दिमाग, क्या करोगे? दोनों पे पाँच पाँच वोल्ट लगा दोगे, क्योंकि तुमको पता है कि ये एक्टिव हाई है और एक्टिव हाई मतलब इसको वन देने पे तकलीफ होती है। एक्टिव हाई का मतलब क्या हो गया कि अगर तुमने इसको वन दिया तो इसको दर्द होता है, इसको तकलीफ होती है, है ना? और अगर एक ही पिन पे वन दे रहे हो तो कम तकलीफ हो रही है, और दूसरों को तकलीफ में देख के हमें ज़्यादा खुशी मिलती है, तो हम क्या करेंगे, हम इसको और ज़्यादा तकलीफ देने की कोशिश करेंगे। तो हम तो यही करने वाले हैं यार, हमारी ज़िंदगी का मकसद ही यही है, दूसरों की लाइफ में तकलीफ डालना। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे भी वन लगाएंगे, यहाँ पे भी वन लगाएंगे और इसको ज़्यादा तकलीफ देने की कोशिश करेंगे, जैसा कि हम अमूमन करते आते हैं। देंगे ज़्यादा तकलीफ इसको। चलो, तो ज़्यादा तकलीफ जैसे ही आपने दी इसको, दोनों पे आपने वन वन लगा दिया। आपको पता था वन देने पे इसको थोड़ी सी ट्रबलनेस होती है, थोड़ा सा इसको काम करना पड़ता है, जीरो देने पे ज़्यादा काम नहीं करना पड़ता। तो एक बात मुझे बताना, अगर ये आर वन हो गया, नॉर गेट का एक भी इनपुट वन आउटपुट जीरो, नॉर गेट का एक भी इनपुट वन आउटपुट जीरो। सबसे पहले तो आप मुझे ये बताइए, आपको क्या लगता है कि ये जो स्टेट्स आई हैं ये वैलिड स्टेट्स हैं या invalid states? What do you think? तो आप बोलोगे यार ये तो इनवैलिड स्टेट आ गई। मैंने इस इनवैलिड स्टेट से भी ज़्यादा ज़्यादा परेशान नहीं हूँ, है ना। ये इनवैलिड स्टेट भी ठीक है, चलो जो भी आया सो आ गया, जीरो जीरो आ गया दोनों पे, इनवैलिड आ गया, वो भी मैं एक बात के लिए अग्री कर सकता हूँ कि इनवैलिड स्टेट आया। बट मेरा पर्पज़ ये है कि अभी तक हम लोग क्या सोचते आ रहे थे या अभी तक हम लोग अपने दिमाग में क्या एक थॉट प्रोसेस बिठा के रख रहे थे कि यार आउटपुट पे जो भी स्टेट आती है, आउटपुट पे जो भी स्टेट आती है, अगर मैं इनपुट पे आर को ज़ीरो कर दूं और एस को ज़ीरो कर दूं तो वही स्टेट होल्ड हो जाती है। जैसे कि प्रीवियस सिचुएशन में आप चेक करिए, यहाँ पे R equal to zero, S equal to one आपने दिया, तो आउटपुट पे जो स्टेट आई एक वैलिड स्टेट आई, और इसी वैलिड स्टेट को आपने होल्ड कर लिया just by putting R equal to zero, S equal to zero. सही बात है। सिमिलर तरीके से यहाँ पे भी यही काम हुआ। सबसे पहले आपने R equal to one, S equal to zero दिया, आउटपुट पे आ गया जीरो और वन, तो जैसे ही आपने इसको जीरो और जीरो किया आपने उसी वैलिड स्टेट को होल्ड कर लिया। अब मेरा मानना है, मेरा आपसे पूछना ये है कि अब अगर इमीडिएटली इस आर इक्वल टू वन और एस इक्वल टू वन के बाद मैं जीरो जीरो इस पर लगा दूँ तो क्या मेरा ये इनवैलिड स्टेट होल्ड होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? तो हेडिंग देखो, हेडिंग में मैं पूछ रहा हूँ what is the holding capacity of invalid states. कितने लोगों को मेरा कंसर्न समझ में आ गया कि मैं पूछना क्या चाहता हूँ? मेरा मुद्दा ये नहीं है, ठीक है, लगा दो R equal to one, S equal to one, हर कोई लगाएगा, कोई भी अगर डिवाइस लेके आएगा और जो काम मना किया जाएगा करने के लिए वो तो हम करेंगे ही करेंगे। तो मुझे इस बात पे कोई दिक्कत नहीं कि आपने दोनों पे वन वन लगा दिया, इनवैलिड स्टेट आ गया, इस बात पे आ, मैं अग्री कर जाता हूँ, ठीक है, ये ठीक चल रहा है। बट मैं ये जानना चाहता हूँ कि अगर immediately R equal to one और एस इक्वल टू वन को मैं जीरो जीरो डाल दूँ तो क्या मेरा इनवैलिड स्टेट होल्ड होगा या नहीं? ठीक है, सबसे पहले कंसर्न सबको समझ आ गया ना मैं पूछना क्या चाहता हूँ, ठीक है। तो आओ इसके तीन केसेस करते हैं, ठीक है, तीन केसेस करते हैं। सबसे पहला वन, इसका propagation delay T P D one, इसका propagation delay T P D two. मैं मान लेता हूँ केस वन में, फर्स्ट केस में दोनों का जो प्रोपगेशन डिले है ना वो सेम है। हालांकि ऐसा कभी होगा नहीं यार, ठीक है, कोई भी दो लॉजिक गेट्स का ना प्रोपगेशन डिले कभी सेम हो ही नहीं सकता, क्योंकि जब आप इनका फैब्रिकेशन करते हो ना तो फैब्रिकेशन जनरली इनके बाइपोलर डिवाइसेस से होते हैं, और बाइपोलर डिवाइसेस का जो बीटा होता है वो बीटा हमेशा दो डिवाइसेस का डिफरेंट होता है, इस वजह से प्रोपगेशन डिले में भी फ़र्क आता है। बट चलो for the sake of theory मान लेते हैं कि दोनों का प्रोपगेशन डिले सेम है। कहानी क्या हो रही थी यहाँ पे कि आपने आर इक्वल टू वन यहाँ पे लगा रखा था, यहाँ पे एस इक्वल टू वन लगा रखा था, ठीक है, आउटपुट पे इनवैलिड स्टेट्स आ रहे थे, ये भी मैं अग्री करता हूँ और मुझे इसमें कोई खास प्रॉब्लम भी नहीं, आ गया तो आ गया, क्या करें, चलो, है ना, ये हमारा एक इनवैलिड स्टेट आ रहा है, इस पर भी मुझे कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। मेरा प्रॉब्लम ये है कि अगर मैं अचानक से इन दोनों को हटा देता हूँ, अचानक से हटा के मैं इसको आर इक्वल टू ज़ीरो और एस इक्वल टू ज़ीरो कर देता हूँ, और अभी तक मेरे दिमाग में ये पूरी तरीके से कूट कूट के भरा हुआ है कि आर इक्वल टू ज़ीरो और एस इक्वल टू ज़ीरो का मतलब होल्ड कंडीशन, जैसे ही R equal to zero S equal to zero आएगा ये प्रीवियस कंडीशन को होल्ड कर लेगा। तो देखते हैं किस हद तक ये बात सच है, ज़रा देखो यहाँ पे और बताओ। ये आर इक्वल टू ज़ीरो, ये क्यू इक्वल टू ज़ीरो मैं यहाँ से उठा के लाता हूँ, बताओगे ज़ीरो और ज़ीरो आउटपुट क्या मिला, वन, वन मिला, है ना। अब एक बात सोच समझ के बताना, अगर दोनों का प्रोपगेशन डिले सेम है तो ये वाला भी ज़ीरो भी तो इसी इंस्टेंट पे यहाँ पे प्रेजेंट होगा या नहीं, बोलो। मेरे कहने का मतलब है कि यहाँ पे ज़ीरो था तो ये ज़ीरो ऑलरेडी आउटपुट से उठ के यहाँ पे प्रेजेंट होगा, ये ज़ीरो भी ऑलरेडी आउटपुट से उठ के यहाँ पे प्रेजेंट होगा, ये वाला। अगर दोनों का प्रोपगेशन डिले सेम है तो दोनों एक साथ रिएक्ट करेंगे और आउटपुट आपको दोनों का क्या मिलेगा, वन। चेक करो, तो मैंने आपसे क्या बोला कि ये R equal to zero, S equal to zero, ये वाला ज़ीरो पहले से ही उठ के यहाँ पे मौजूद था, ये वाला ज़ीरो पहले से ही उठ के यहाँ पे मौजूद था, दोनों का प्रोपगेशन डिले सेम था, दोनों ने एक साथ रिएक्ट किया और दोनों जीरोस इमीडिएटली वन में कन्वर्ट हुए। अगले स्टेप में समझो, अगले स्टेप में देखो क्या ये वाला वन और ये वाला वन, ये वाला वन देखो इस फीडबैक के थ्रू वापस से यहाँ पे प्रेजेंट होगा, ये वाला वन इसी फीडबैक के थ्रू वापस से यहाँ पे प्रेजेंट होगा, है ना। दोनों का प्रोपगेशन डिले इमीडिएटली सेम है। अगर दोनों का प्रोपगेशन डिले सेम है और आपने देखा नॉर गेट का एक एक इनपुट वन हो गया, तो क्या इमीडिएटली ये दोनों को जीरो कर देगा? देखो, और आप क्या यहाँ पे देख पा रहे हो कि लगातार आपकी ब्लिंकिंग होती जा रही है। अगर मैं एक एलईडी लगा देता यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पे एक एलईडी लगा देता, है ना, तो आप बताते कि क्या एलईडी लगातार ब्लिंक करती रहती? बोलो। प्रैक्टिकली हालांकि ऐसा होगा नहीं, क्योंकि प्रैक्टिकली कभी भी प्रोपगेशन डिले सेम नहीं होंगे, ठीक है। हाँ, मतलब क्या है, मतलब मैं समझा रहा हूँ, पहले आप इस सिचुएशन को समझने की कोशिश करो। मतलब तो मैं अभी बता ही रहा हूँ ना, इसका मतलब क्या होगा वो तो बाद में समझेंगे, बट पहले ये सिचुएशन आप समझने की कोशिश करो कि अगर मान लो थ्योरेटिकली ही सही है ना, थ्योरेटिकली ही सही, इसका और इसका प्रोपगेशन डिले अगर कोई मुझसे बोल देता है भाई सेम है इन दोनों का, है ना, और मुझसे कोई बोलता है यार दिवाली वाली ज़रा झालर बना के दिखाओ, तो आप क्या करो, दिवाली वाली झालर अगर आपको बनाना है तो मार्केट में जाओ और उससे बोलो कि एक ऐसा आपको मेमोरी एलिमेंट दे दे जिसमें दोनों नॉर गेट का गेट का डिले सेम हो। हालांकि ऐसा होगा नहीं, बट बाय द वे वो कहीं से आपको दे देता है, तो आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं। पहले यहाँ पाँच वोल्ट लगाओ और यहाँ पे पाँच वोल्ट लगाओ और उसके बाद हटा दो, दोनों पाँच वोल्ट को हटा दो, यहाँ पे लगा दो एक एलईडी, आपकी एलईडी जलती रहेगी, इनफाइनाइट टाइम तक जलाते रहो उसको, है ना। हालांकि कुछ स्टोरेज डिलेज होते हैं, स्टोरेज डिलेज की वजह से इनफाइनाइट टाइम तक तो नहीं जलेगी, बट आइडियली ये वाली जो एलईडी है ना, ये ब्लिंक करती रहेगी लगातार, जलती बुझती जलती बुझती रहेगी, समझिए। डन। चलो, तो मतलब यहाँ पे एक चीज़ तो मुझे थोड़ा थोड़ा ये समझ आई कि अगर outputs are invalid in nature, in that case the memory capacity और the holding capacity of the invalid states can not be ensured, है ना। क्या आप इस जीरो कॉमा जीरो को होल्ड करके रख पा रहे हो? नहीं, है ना। तो यानी कि जो एस इक्वल टू जीरो और आर इक्वल टू जीरो होता है वो सिर्फ और सिर्फ कौन सी कंडीशन को होल्ड कर सकता है? They can always hold the valid conditions. कभी भी आपका एस इक्वल टू जीरो और R equal to zero invalid condition को होल्ड कर ही नहीं सकते, नो मैटर व्हाट। चलो दो केसेस और देख लेते हैं, ये तो पहली बात हुई। समझ गए दिवाली की झालर कैसे बनानी है? बना तो नहीं पाओगे क्योंकि डिले तो डिफरेंट मिलेगा, बट थ्योरेटिकली बना सकते हो ना।
थ्योरेटिकली बना सकते हो, बनाते रहो, जलाते रहो। चलो आगे देखते हैं, केस टू पे आते हैं। केस टू पे कुछ प्रैक्टिकल बातें कर लेते हैं। केस तो नहीं लिखता हूँ, केस वर्ड ऑलरेडी यूज़ कर चुके हैं ना, तो ऐसे मैं दो का सिंबल बना देता हूँ, ठीक है। तो ये देखो, ये भी अच्छा, इसमें याद क्या रखना है जो अभी तक आप पढ़ रहे हो, कुछ याद रखना है क्या? कुछ याद नहीं रखना। गाथा चल रही महाभारत, आराम से सुनते रहो, नोट करते रहो, नोट करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कुछ भी याद नहीं करेंगे, एक भी पॉइंट याद नहीं करेंगे, बस सुनेंगे आराम से। अगर सुन लिया, चार स्टेटमेंट्स का बस आपको इंतज़ार करना, वो चारों स्टेटमेंट समझ तभी पाओगे जब ये पूरी की पूरी कहानी आपको क्लियर होगी। समझ गए? चलो, तो वो चारों स्टेटमेंट ना तभी आपके दिमाग में बैठेंगे जब वो आपको क्लियर होंगे। चलो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ ना, ठीक है, मतलब ये वाला फास्ट हो गया, इसको थोड़ा सा मैंने तेज बना दिया, फास्ट, और ये हो गया स्लो। प्रोपगेशन डिले ज़्यादा मतलब स्लो है ना, तो इसको मैंने स्लो कर दिया। यहाँ पे भी देखो आपको क्लियर है कि यार ये सिचुएशन तो पहले वाली है ना, तो जो मैं ऐसे बबल में बंद कर रहा हूँ इसका मतलब ये पहले वाली सिचुएशन चल रही थी। तो ये वाला ज़ीरो यहाँ पे मौजूद था पहले से, ये वाला ज़ीरो यहाँ पे मौजूद था पहले से, है ना, तो ये दोनों ज़ीरोस पहले पहले यहाँ मौजूद थे। इमीडिएटली मैंने क्या करा, इस आर को डाला ज़ीरो, चेक करना चाहता था मेमोरी कंडीशन, इस एस को डाला ज़ीरो। बताना पहले किसका आउटपुट आएगा, बोलो। ये फास्ट था तो इसका आउटपुट पहले आ जाएगा, तो ये भी ज़ीरो, ये भी ज़ीरो, ये पहुँच गया वन। इस बार ये वन यहाँ पे पहुँचेगा, है ना, क्योंकि ये वन आउटपुट आ चुका है, तो देर सवेर ये वन घूम के तो आएगा यहाँ पे, ये ज़ीरो रिप्लेस हो जाएगा वन से, और नॉर गेट का एक भी इनपुट वन तो आउटपुट ज़ीरो। चेक करिए, ठीक है। तो मैं यहाँ से दो चीज़ें पूछता हूँ, पहले तो ये देख लो, ये जो मैंने बनाया है इस पर क्या आप लोग अग्री करते हो? अरे जल्दी जल्दी बोलो यार, कर रहे हो अग्री सब लोग? ठीक है, चलो सब लोग अग्री कर रहे हैं। तो अब मैं क्या बोलना चाहता हूँ कि अगर मैंने पहले R equal to one S equal to one लगाया था, या जो मेरा इनवैलिड आउटपुट आ रहा था, ये इनवैलिड आउटपुट एटलीस्ट वैलिड में तो कन्वर्ट हो गया, बट क्या ये प्रीवियस कंडीशन को होल्ड कर पा रहा है? नहीं कर पा रहा है। तो यहाँ पे अगर आपका आउटपुट कभी भी इनवैलिड स्टेट्स आता है या आउटपुट इनवैलिड आता है तो भी आपका मेमोरी कंडीशन इनवैलिड स्टेट्स को होल्ड नहीं कर पा रहा है। तो यहाँ पे भी देखो, holding capacity of invalid state, क्या कभी भी कोई भी डिवाइस इनवैलिड स्टेट को होल्ड कर सकती है? कभी भी नहीं, नेवर। देखो कहाँ होल्ड हुआ ना, आइडियली तो जीरो जीरो होल्ड होना चाहिए था ना, बट ये जीरो वन में कन्वर्ट हो गया, ये जीरो में कन्वर्ट हो गया, एंड सो ऑन।
फाइन, एक केस और कर लें, तीसरा केस खुद से करके बताओ, तीसरा केस खुद करो, केस थ्री। यार ये केस वर्ड तो थ्री कर लेते हैं। थ्री में मैं नीचे वाले को तेज कर देता हूँ, ऊपर वाले को धीमा कर देता हूँ। ये स्लो कर लो, इसको फास्ट कर लो। सारी सिचुएशन मैं बना के दे देता हूँ। आर के सामने क्यू, एस के सामने क्यू बार, आर को मैंने दे रखा था वन, एस को दे रखा था वन, है ना, इसको ज़्यादा तकलीफ देने के लिए तो दोनों को एक्टिवेट कर रखा था, तो दोनों आपके ज़ीरो ज़ीरो आ रहे थे। सब ये पुरानी वाली सिचुएशन चल रही है। ये ज़ीरो घूम के यहाँ पे पड़ा था, ये वाला ज़ीरो घूम के यहाँ पे बैठा हुआ था, इनपुट का इंतज़ार कर रहा था इनपुट के चेंज होने का। इनपुट आपने इमीडिएटली चेंज कराया, आपने बोला मैं मेमोरी कंडीशन चेक करना चाहता हूँ, तो आपने दोनों को ज़ीरो डाला। इस बार कौन फास्ट था, ये ये जल्दी रिस्पॉन्ड कर देगा, ज़ीरो ज़ीरो देखा, इसने बना दिया इसको वन। अब ये वन देर सवेर घूम के तो यहाँ पहुँचेगा ही पहुँचेगा। जब ये देर सवेर में घूम के यहाँ पे पहुँचा तो ये ज़ीरो वन हो जाएगा, एक भी इनपुट वन तो आउटपुट ज़ीरो। यहाँ पे भी देखो क्या holding capacity of invalid states insured हुई, नहीं, ठीक है। चलें समरी लिख लें इसका। अब ऐसे एग्जाम में सवाल आता है, सवाल कैसे आएगा वो थोड़ी देर में आपसे अपने आप होने लगेंगे, है ना। क्वेश्चन में कैसा भी वेरिएशन करेगा, अब आपका दिमाग धीरे धीरे खुलने लगा है, याद कुछ करना है नहीं, बस सुनते रहना है, सुनते रहोगे सवाल हो जाएगा अपने आप, ठीक है। चलो मैं आप एक आधे स्टेटमेंट्स आपको बोलता हूँ, आप वो मुझे बताना, बताना गलत है सही है। पहला, in active high S R NOR latch S equal to zero R equal to zero represents a memory और होल्ड कंडीशन। बोलो। अब मैं आपको बताता हूँ ट्रूथ टेबल याद करने के नुकसान, है ना, ट्रूथ टेबल रटने का नुकसान अब आपको मैं यहाँ पे समझाता हूँ। बोलो, in case of S R NOR latch the S equal to zero and R equal to zero represents the memory और होल्ड कंडीशन। ये स्टेटमेंट सही है या गलत, सोच समझ के बताना, मतलब सही है गलत है, बस ये मैं जानना चाहता हूँ। Is, is this statement, uh, true और फॉल्स? चलो मैं दूसरा स्टेटमेंट बोलता हूँ तो शायद आपको ज़्यादा अच्छी तरह से समझ में आए। सेकंड स्टेटमेंट सुनो, in case of S R NOR latch S equal to zero and R equal to zero represents memory और hold condition only if previous states are valid states. अब बताओ दोनों में से कौन सा सही है?
फर्स्ट वाला सही है, सेकंड वाला सही है, है ना? तो आपको समझ आएगा कि ट्रुथ टेबल से सवाल क्यों नहीं लगते हैं। सेकंड वाला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ठीक है। तो जो आप ट्रुथ टेबल याद करते हो ना, ट्रुथ टेबल में सिर्फ क्या लिखा होता है, S equal to zero, R equal to zero, memory condition. और आप S equal to zero, R equal to zero memory condition रट लेते हो, सवाल लगाने जाते हो और सवाल में हो जाता है धोखा। जबकि अगर आप नोटिस करने की कोशिश करो तो यहाँ पे कहाँ यार R equal to zero, S equal to zero memory condition represent कर रहा है, बिल्कुल नहीं कर रहा है। तो आगे से आप ये स्टेटमेंट याद रखेंगे, S equal to zero, R equal to zero और deactivation of input terminals represents the hold और memory condition when and only when the output states are valid in nature. वो हमेशा वैलिड स्टेट्स को होल्ड कर पाएगा, इनवैलिड स्टेट्स को कभी भी होल्ड नहीं कर सकता। आप जो मर्जी चाहे कर लो, चाहे दोनों का डिले सेम कर लो, चाहे एक को फास्ट दूसरे को स्लो कर लो, दूसरे को स्लो पहले को फास्ट कर लो, जो मर्जी चाहे कर लो। तीन केसेस मैंने बना दिए जितने पॉसिबल हो सकते थे, तीनों में से किसी भी केस में वो आउटपुट को होल्ड नहीं कर पाया। यहाँ तक किसी को किसी भी स्टेटमेंट में प्रॉब्लम है तो बताओ, फिर मैं समराइज करने वाला हूँ चीज़ों को और इसका ट्रूथ टेबल मैं लिखने वाला हूँ अपनी स्टाइल में। वो ट्रूथ टेबल आपको याद रखना, किताबों में लिखा रहता है जो बाकी लोग पढ़ाते हैं वो सब ट्रूथ टेबल याद रखने से काम नहीं चलेगा, सवाल नहीं लगेंगे उससे, सवाल उससे लगेंगे जो ट्रूथ टेबल मैं आपको समझाने वाला हूँ। तो इतने डिस्कशन में अगर कोई प्रॉब्लम है तो बताइए, पहले इसकी समरी लिखेंगे फिर ट्रूथ टेबल लिखेंगे, ठीक है। ठीक है, स्लो फास्ट बता दिया ना, ये प्रोपगेशन डिले से ना ऊपर मैंने मेंशन कर रखा, देखो इसका प्रोपगेशन डिले ये वन है, ज़्यादा है तो ये स्लो हो गया, इसका प्रोपगेशन डिले कम है तो ये फास्ट हो गया, ठीक है। तो देखो होगा क्या, मैं आपको फिर से समझा देता हूँ। ये वाला फास्ट है तो ये ज़ीरो और ज़ीरो मिलके आउटपुट दे देंगे वन। अब देखो ये ज़ीरो मान लो पहले से प्रेजेंट था भी, तो ये ज़ीरो और ज़ीरो मिलके जो यहाँ पे आपका पहले से प्रेजेंट था, है ना, मान लो ये वन दे भी देते हैं, मान लो ये वन दे भी देते हैं, तो थोड़ी देर के बाद ये वाला वन तो पहुँचेगा ही ना फीडबैक में, और एक बार ये वाला वन फीडबैक में पहुँच गया तो आउटपुट आपका हमेशा क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। आया समझ में? देखो एक्चुअली होता क्या है, जैसे मैं आपको समझा रहा हूँ ना कि आपको इन दोनों में से चेक करना होता है कौन सा फास्ट रिस्पॉन्ड करेगा। ये वाला तो इसने अपना आउटपुट दे दिया वन, इसका आउटपुट तो वन फिक्स रहेगा। इसका आउटपुट वन क्यों फिक्स रहेगा, क्योंकि यहाँ पे जीरो और ये जीरो वाला टर्मिनल आपने मेंटेन कर रखा है। जैसे इसका आउटपुट वन फिक्स हुआ, ये वन वापस से रोटेट होकर यहाँ तक पहुँच गया, और नॉर गेट में अगर एक भी इनपुट वन पे रहा तो आउटपुट हमेशा जीरो आता रहेगा। मतलब यहाँ पे जो जीरो होगा ये तो कभी कॉम्प्रोमाइज़ हुआ ही नहीं, समझ गए ना। तो ये जीरो पहले भी जीरो था, बाद में भी जीरो ही रहा, तो इस वजह से इसका आउटपुट हमेशा वन और इसका आउटपुट हमेशा जीरो मिलेगा, ठीक है। चलें आगे, चलो इसका भी समरी लिखते हैं। समरी आप बताइए फटाफट, मुझे समरी बताओ। R equal to one, S equal to one, output बताना जीरो। देखो क्या यहाँ पे भी लिख सकते हो इररेस्पेक्टिव ऑफ प्रीवियस स्टेट, बोलो यार।
देखो अभी नैंड के लिए भी करेंगे ना तो वहाँ पे भी आपको और क्लैरिटी आ जाएगी, कोई दिक्कत इसमें है ना। देखो क्या ये प्रीवियस स्टेट पे बिल्कुल भी डिपेंड करेगा क्या? क्या ये प्रीवियस स्टेट पे डिपेंड करेगा? बिल्कुल नहीं। R equal to one, S equal to one दे दिया तो ये जीरो आने। इसके बाद अगर तुम इसको होल्ड कराने जाओ, इसके बाद अगर तुम कहीं इसको होल्ड कराने पहुँचे तो यहाँ से तीन सिचुएशंस अराइज होती हैं। एक तो है ना ये ब्लिंकिंग वाला केस, दूसरा Q equal to zero, Q bar equal to one, या Q equal to one, Q bar equal to zero, ठीक है। तो इस केस में मैं इसका नाम देता हूँ, सिंपली मैं आगे से लिखूंगा थ्री केस, आप समझ जाना कौन से थ्री केस। इसके बाद ट्रूथ टेबल बनाता हूँ। जो ट्रूथ टेबल हम लोग क्लास में बनाएंगे ना वो ट्रूथ टेबल आपको याद रखना है। ये समरी देखो फटाफट कितने लोगों को समझ में आए। And in this particular case this is not memory और होल्ड कंडीशन। बहुत ऑब्वियस है ना, इसमें कौन सी बड़ी बात है यार। ये तो आप लोगों ने खुद ही बताया मुझे कि सर मेमोरी और होल्ड नहीं होगा, तो जो तुम लोग बताते जा रहे हो वही मैं लिखता जा रहा हूँ। कोई दिक्कत यहाँ तक यार बोलो, कोई भी दिक्कत हो पूछो, मैं बताऊंगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। बट हर एक पॉइंट को ना आराम से समझते भी जाओ। जो भी प्रॉब्लम आपको आ रही है आप आराम से बताओ मुझे, मैं उसको दोबारा समझा दूंगा, not a problem. But ये आराम से समझते रहो, हर एक चीज़ पे अग्री करते रहो। जिस बात पे आपको डिसएग्रीमेंट हो रहा है आप मुझे बताइए, मैं उसको दोबारा से एक्सप्लेन करता हूँ आपके। चलो अब इसका मैं ट्रूथ टेबल बनाना चाहता हूँ, ठीक है। तो अब देखना मैं ट्रूथ टेबल बना कैसे रहा हूँ और आप लोग मुझे बताना क्या मैं ठीक बना रहा हूँ या नहीं, ठीक है। अब जो ट्रूथ टेबल मैं आपको दे रहा हूँ ना, यही ट्रूथ टेबल आपको याद रखना है, तो मेक श्योर करना कि आप यही ट्रूथ टेबल याद रख रहे हो। चलो देखो मैंने क्या करा यहाँ पे, zero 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 one binary कितना लिख दिया, वन जीरो वन वन। मैंने चेक करा ये नॉर latch था। नॉर लैचेस कैसे होते हैं, एक्टिव हाई इन नेचर। तो किसके हिसाब से काम चलेगा, वन के हिसाब से काम चलेगा। आप बस ढूंढते जाओ वन कहाँ कहाँ पे प्रेजेंट है। आपने देखा यहाँ पे दोनों जीरो जीरो प्रेजेंट थे, तो आप इस कंडीशन को क्या बोल सकते थे, मेमोरी कंडीशन। अब देखो इसके आगे मैं कंडीशन क्या लिख रहा हूँ, only when previous states are valid. देख लो क्या ये बात ठीक है। पहली लाइन देखो और बताओ, do you agree with the first line?
ठीक है, सभी लोग अग्री करते हैं। सेकेंड पे आ जाओ, एक्टिव हाई था, आपने एस पे वन देखा, ये वन को सर्कल किया तो वन स्टोर करा दिया। यहाँ पे एक्टिव हाई था, आर पे वन दिखा तो जीरो स्टोर करा दिया। वन वन दिखा, आपको पता है नॉर गेट का एक भी input one output zero, NOR gate का एक भी इनपुट वन आउटपुट जीरो। इसके बाद में ना इसमें एक चीज़ और ऐड करना चाहता हूँ, पहले यहाँ तक आप बता दो, अगर आप अग्री करते हो फिर मैं एक लाइन इसमें और ऐड करता हूँ ना, फिर अपनी सारी इन्फॉर्मेशन इसी में प्रेजेंट है, सारी इन्फॉर्मेशन इसी स्लाइड में प्रेजेंट है। फटाफट बताइए, डन। चलो अब दो चीज़ें मैं इसमें और ऐड करता हूँ, इन तीनों पे लिखता हूँ irrespective of previous state, irrespective of previous state, ठीक है, फाइन। अब एक लास्ट इन्फॉर्मेशन, इसके इमीडिएटली बाद अगर ज़ीरो ज़ीरो कर देते हैं इनपुट तो, तो यहाँ पे मैं लिखता थ्री केसेस। बस जो पिछले एक घंटे से पढ़ रहे थे वो एक स्लाइड में मैंने समराइज कर दिया। अब इससे आपके सारे सवाल लग जाएंगे, बस आपको पहचानना भर है कि active high S R NOR latch अगर मिल गया, मतलब S R NOR latch standard form में मिल गया, तो ये टेबल आपको अब अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगी, है ना। एक्टिव हाई है तो वन को ढूंढते रहना आराम से। देखो फिर सवाल करवाता हूँ, ठीक है, फिर एक क्वेश्चन करवाता हूँ, देखते हैं उसको करने में कितना टाइम लग रहा है, और उसको करने में आप देखना ना आपका दिमाग लगेगा ही नहीं। तो अब ये मत बोलना सर दिमाग तो है ही नहीं, तो लगता तो पहले भी नहीं, तो वो मुझे पता है दिमाग नहीं है, नहीं लगेगा, बट जो भी थोड़ा बहुत है लगाओ। सवाल करें, पढ़ लो। मेरे ख्याल से ये टेबल ना अपने आप आपके दिमाग में जाके स्टोर हो रही होगी बिना ज़्यादा मेहनत करे, स्टोर हो रही है सभी के दिमाग में अपने आप। बोलो कितने लोगों के दिमाग में अपने आप जाके ये टेबल फिट बैठ गई है ना, अपने आप जाके आपके दिमाग में ये बात फिट बैठ रही होगी, ठीक है। चलो एक सवाल करते हैं और उस सवाल के थ्रू काफ़ी सारी चीज़ें समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। आओ एक क्वेश्चन करते हैं। अब देखो क्वेश्चन कितने इंटरेस्टिंग लगेंगे आपको, है ना। अब देखो क्वेश्चन में कुछ करने के, हालांकि अभी मैं वो चार चार लाइन्स अभी भी नहीं बता रहा हूँ, वो लास्ट में बताऊंगा।
कहाँ से शुरू किया था, कहाँ पहुँच गए। चलो खैर समझ में तो आ ही रहा क्या लिखा हो, ठीक है। चलो देखो, अब देखना इस क्वेश्चन को आप कितनी आसानी से लगा दोगे बिना ज़्यादा दिमाग लगाए। ये एक latch दिख रहा है सबको। अब latch में ना ये इनपुट का सीक्वेंस मेंशन कर रहा है zero one one zero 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 one zero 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 one one zero. एक बार ये बता दो इनपुट का सीक्वेंस कितने लोगों को यहाँ पे दिख रहा है? दिख रहा है? सवाल में पूछ रखा है कि अगर आप इनपुट पे एम और एन के सीक्वेंस इस फॉर्म में लिखते जाते हो तो आउटपुट पे एक्स और वाई का सीक्वेंस कैसा आना चाहिए, ठीक है, फाइन। अब देखो ऐसे क्वेश्चंस में क्या करना होता है, मैं आपको एक थंब रूल देता हूँ, आगे से आप वही थंब रूल फॉलो करना। आपको ये तो दिख गया ना, ये नॉर latch है, एक्टिव हाई होगा, इसमें किसी को प्रॉब्लम नहीं। अब आप क्या करो, रैंडमली ना किसी को कुछ भी मान लो। जैसे हमारा एक जनरल प्रोसेस क्या होगा कि मैं इस एम को हमेशा क्या कंसिडर करूँगा, इस वाले टर्मिनल को आर कंसिडर कर लिया मैंने, और इस वाले टर्मिनल को एस कंसिडर कर लिया। आर के सामने हमेशा क्या होता है क्यू, और इसके सामने क्या होता है क्यू बार। पहले बताना ये एक्सरसाइज कितने लोगों को समझ में, एग्जाम में जो सवाल आएगा ना, एग्जाम में जो सवाल आएगा उसमें कभी भी ऐसा नहीं मेंशन होगा कि ये आर है, ये एस है, ये क्यू है, क्यू बार। एग्जाम में जो क्वेश्चन आएगा उसमें ऐसे ही रैंडम कुछ ना कुछ नाम लिखा रहेगा। आपको बस ये पहचानना है कि अगर ये नॉर latch है तो मैं किसी को भी आर किसी को भी एस मान लेता हूँ। आर के सामने मैं क्यू रखने वाला हूँ, एस के सामने क्यू बार रखने वाला हूँ। और जो जनरल हमारा प्रोसेस होता है कि हम ऊपर वाले को आर नीचे वाले को एस मानते हैं, उसी फॉर्मेट में मान ले तो कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक। चलो अब अगले स्टेप में कुछ करना नहीं है, अगला स्टेप है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एम एन और इसको एक्स और वाई और ये क्यू क्यू बार, ठीक है। अब देखो ये कितना मज़ेदार प्रोसेस है जो इसके बाद आप फॉलो करने जा रहे हो। आपने पहले ही बता दिया एक्टिव हाई है, ठीक है, तो वन के हिसाब से जो चलेगा वो चलेगा। इनपुट्स मैं यहाँ पे सारे लिख देता हूँ zero one one zero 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 one zero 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 one one zero, ठीक है। चले शुरू हो जाए। अब ये देखो क्वेश्चन में एम एन दे रखा था, उसका हमने एम एन को छोड़ के ये आर एस देख लिया। अब हमें बस आर एस देखते जाना है, काम चलाते जाना। चलो सबसे पहले ऊपर वाले में बताओ क्या होना चाहिए। जो भी होगा वन के हिसाब से होगा, यही मंत्र आपको पढ़ते रहना। चलो बोलो भाई फटाफट। तो आपने देखा यहाँ पे one, irrespective of previous state, ये आउटपुट पे वन स्टोर कर देगा। पहली लाइन कितने लोगों को समझ में आ गई?
बोलते जाइए फटाफट यार, yes no. Done, first line, first line done, ठीक है, सोचते भी जाना। इसके इमीडिएटली बाद यहाँ पे एक्टिव हाई आ गया है ना, तो प्रीवियस स्टेट पे क्या है, क्या ही फर्क पड़ता है, जीरो वन कर दिया, काम कर हो जाएगा जीरो वन। चलो उसके बाद आया जीरो जीरो। जीरो जीरो क्या करता है, वैलिड स्टेट को होल्ड कर लेता है। ये वैलिड था, इसको कर लिया होल्ड, डन। चलो आगे बढ़ो, अगला है वन जीरो। आपको एक्टिव हाई देखते रहना, एक्टिव हाई आपने देखा वन था, आउटपुट पे वन, सॉरी रीसेट कर देगा, रीसेट करने का मतलब जीरो स्टोर कर देगा यहाँ। फिर से आपने देखा जीरो जीरो इनपुट दिया था, ये इस वैलिड स्टेट को होल्ड कर लेगा, कर रहा है, बढ़िया चल रहा है। एक्टिव हाई में वन था, दोनों पे आपने वन वन दे दिया, तो नॉर गेट का एक भी इनपुट वन आउटपुट जीरो, एक भी इनपुट वन आउटपुट जीरो, ठीक है, फाइन। लास्ट वाले में बताइए क्या होगा, लास्ट वाले में ना मुझे जीरो जीरो कर देना चाहिए, लास्ट वाले में मैं जीरो जीरो कर रहा हूँ। चलो बताओ, तो वन वन के बाद आपने जीरो जीरो करा, यहाँ पे बस बता दो क्या आएगा, व्हाट अबाउट दिस, इस पे क्या आना चाहिए, जल्दी बताओ, जल्दी फटाफट। थ्री केसेस, वेरी गुड यार, यहाँ पे आएंगे तीन केस, क्योंकि ये कभी भी इनवैलिड स्टेट को होल्ड नहीं कर पाएगा, है ना। तो आप यहाँ पे बताओगे कि जो भी तीन केसेस हमने डिस्कस किए थे, ब्लिंकिंग वाला, एक वन दूसरा जीरो, या पहला जीरो दूसरा वन, वो कंडीशन यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। फिर अगले केस में देखो क्या आया, जीरो वन, वन कहाँ पे प्रेजेंट था, एस पे, तो इररेस्पेक्टिव ऑफ प्रीवियस स्टेट में जो भी हो रहा था इसको कोई मतलब नहीं, ये वन स्टोर कर दो, ठीक है। तो एक ट्रूथ टेबल में आपके सारे क्वेश्चन आंसर हो गए। और मेरे ख्याल से क्या आपने ट्रूथ टेबल याद करके ये सवाल सॉल्व किया, या जो पूरे एनालिसिस अभी इतनी देर तक आपने फोकस से पढ़ी उसका काफ़ी ज़्यादा बड़ा रोल है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्या आपने ट्रूथ टेबल बगल में बना के रखा हुआ था क्या, कि ट्रूथ टेबल में बना के रखूँगा नॉर latch का, उसके बाद मैं क्वेश्चन सॉल्व करूँगा, या जो आप पूरे एनालिसिस करके आओ उस एनालिसिस ने आपको विद इन नो टाइम ये पूरा का पूरा एनालिसिस सबकॉन्शियसली करने पे हेल्प कर दिया, ठीक है। चलो एक सवाल और करते हैं, आ गया कुछ समझ में? यह सब ऊपर से जा रहा है, आ रहा है? चलो आ जाओ अगले सवाल पर। अगला क्वेश्चन देखो। अगले क्वेश्चन में जो इनपुट उसने मेंशन कर रखा है फिर से यही बोल रहा है, इसको उसने बोल रखा है। अगला क्वेश्चन आप खुद से ट्राई करो, ठीक है। अब आपको कुछ टेबल वेबल कुछ याद करने की ज़रूरत नहीं है, एनालिसिस आपने समझ ली। अब ये आपके लिए बन गया एक एप्टीट्यूड का क्वेश्चन, समझ गए। अब ये ना तुम्हारे लिए एक एप्टीट्यूड का क्वेश्चन है, नथिंग मोर देन दैट। चलो बनाओ फटाफट, जब हो जाए तब बताना, ठीक है। फिर एक्टिव लो Latches की बात करते हैं, फिर और इंपॉर्टेंट डिस्कशन करते हैं। एक्टिव लो वाला भी बड़ा इंपॉर्टेंट है ना, एक्टिव लो भी करेंगे। एक्टिव लो जब पूरा समझ में आ जाएगा फिर मैं आपको चार लाइनें बताऊंगा, उन चार लाइनों के बेसिस पे बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम के भी अटेम्प्ट करेंगे आज ही की क्लास में, ठीक है। आज की क्लास में सारे एग्जाम के क्वेश्चंस भी करेंगे, पाँच पाँच सेकंड में सारे क्वेश्चन निपटाएंगे। चलो जब ये हो जाए तब बता देना मुझे, जब डन हो जाए तो बोल देना डन, फिर मैं आपको एक्टिव लो की तरफ लेके चलता हूँ। एक्टिव हाई वाला पूरा प्रोसेस अगर कर लिया ना तो देखना लो वाला अपने आप समझ में आता जाएगा, उसका ट्रूथ टेबल, उसके एनालिसिस, सब कुछ अपने आप आपके दिमाग में बैठ जाएगा जाके। फिर जैसा मैंने बोला चार लाइनें याद करते हैं, उसके बाद मैं आपको सिखाऊंगा स्टैंडर्ड latch के एनालिसिस कैसे करी जाती है ना। मतलब कोई ज़रूरी थोड़ी एग्जाम में ऐसा ही latch है, आपको मैं ऐसा भी क्वेश्चन आज की क्लास में कराऊंगा जहाँ पे इसमें यहाँ पे और गेट लगा होगा, यहाँ पे एंड गेट लगा होगा, है ना। नॉर नॉर latch तो छोड़ो, नैंड एंड latch तो छोड़ो, जनरल latch के एनालिसिस करना भी आज की क्लास में मैं आपको सिखा दूंगा। तो सब कुछ बहुत सिंपल, कुछ याद करने की जरूरत नहीं होगी, सारे क्वेश्चन अपने आप लगेंगे। हो गया सभी का डन। चलो अब मैं, मेरा यहाँ पे क्या काम है यार, मैंने देखा नॉर latch है एक्टिव हाई, तो मैंने यार ज़्यादा दिमाग नहीं लगाया, मैंने बोला इसको आर मानूँ, इसको एस मानूँ, ख़त्म करो। आर के सामने वाले को क्यू मान लेते हैं, इसको क्यू बार मान लेते हैं। इतना सा काम अगर आप कर पाते हो, इसके बाद आप थोड़ा सा ट्रस्ट करो अपनी इंस्टिंक्ट पे, बाकी काम अपने आप हो जाएगा। एक्स वाई, इसको आपने मान रखा था आर एस, इसको मान रखा था क्यू, क्यू बार। एक बार ये फ्लोज लिख लेते हैं फटाफट, one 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 zero, one zero zero zero, zero one zero zero, one one double zero one zero, and one one zero zero, तो कुछ भी देता रहे यार, क्या ही फ़र्क पड़ता है। चलो एक्टिव हाई है दोनों पे वन वन, आउटपुट जीरो जीरो, इनवैलिड आ जाएगा। इसके इमीडिएटली बाद एक्टिव हाई के हिसाब से चलना था तो ये जीरो वन है ना, रीसेट कर देगा इसको, फिर से एक्टिव हाई के हिसाब से जीरो वन, फिर से जीरो जीरो, प्रीवियस स्टेट आपने चेक किया वैलिड थी, होल्ड करा दिया इसको, आगे बढ़ गए। फिर से जीरो वन, वन था एस के पास तो आपने वन को यहाँ पे स्टोर करा दिया, फिर से zero zero previous state valid थी तो आपने होल्ड करा लिया, फिर से वन वन आया जीरो जीरो, फिर से जीरो जीरो आ गया, प्रीवियस स्टेट को होल्ड नहीं कर पाओगे, यहाँ पे लिख दोगे तीन केस आएंगे। अब ये तीन केस में से कौन सा केस आएगा उसके लिए डिले विले बताओ फिर बता पाएंगे। आगे वन जीरो पे वन आया आर के पास, यहाँ पे जीरो स्टोर करा दिया, फिर से वन वन आ गया, आपने जीरो जीरो लिख दिया क्योंकि नॉर गेट का एक भी इनपुट वन आउटपुट जीरो, फिर से वन जीरो आया, आर पे वन दिख रहा था, जीरो और वन स्टोर कर दिया। कितना टाइम लगा इसको देख लो, चेक कर लो, है ना, पाँच सेकेंड भी नहीं लगेगा इस सवाल में। एग्जाम में तो सिर्फ एक पूछता है, एग्जाम में ऐसे पूछेगा कि ये वन वन है, वन जीरो कर देंगे तो क्या हो जाएगा, है ना? एग्जाम में तो सिर्फ एक पूछेगा, तो उसमें तो मेरे ख्याल से आपको पेन भी उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इतना लंबा अगर तुम पाँच छः सेकंड में कर पा रहे हो तो वो तो तुम वैसे ही निपटा दोगे, ठीक है, कोई प्रॉब्लम अभी तक? तो देखो ना तो ट्रुथ टेबल याद कर रहे हैं यार, ना तो कोई एनालिसिस यूज़ कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं। जो करना था वो थ्योरी में करके पक्का कर लिया, कन्विंस हो गए। अब एप्लीकेशन वाला पार्ट सुपर स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। एप्लीकेशन वाले पार्ट में सिर्फ मैंने आपको समझाया, फर्स्ट आइडेंटिफाई एक्टिव हाई और एक्टिव लो, नॉर दिखेगा तो एक्टिव हाई, नैंड दिखेगा तो एक्टिव लो, स्टैंडर्ड वाले, नॉन स्टैंडर्ड दिखते हैं तो कैसे एनालिसिस करना वो समझाता हूँ। बट एटलीस्ट जब तक आपको स्टैंडर्ड दिखे तब तक आप आंख बंद करके क्या करो, एक्टिव हाई में मतलब वन के हिसाब से काम चला लो, बाकी आपको केसेस तो सारे याद हैं ही। हाँ, अगर आपको कुछ एम और एन टाइप का दे रखे दे रखा हो तो आप उसको अपने स्टैंडर्ड सर्किट में कन्वर्ट कर लो, किसी को भी आर किसी को भी एस मान लो, एक्टिव हाई है तो आर के सामने क्यू, एस के सामने क्यू बार। चलो एक्टिव लो पे चलें या एक्टिव लो खुद से कर लोगे? डेढ़ घंटे हो गए ना, तो एक्टिव लो आप खुद से करोगे या करवाना है? कर लोगे? चलो चलो देख लेते हैं इसको, देखो ज़रा फिर से, फिर से वापस से वही मैं करवा रहा हूँ, मैं करवा रहा हूँ, ये पूरा का पूरा केस देखते हैं एक बार दोबारा से। तो फिर से आप मार्केट में गए, मार्केट में आपने उससे बोला कि भाई मुझे एक एक्टिव लो latch दो, तो एक्टिव लो latch में भी ना क्या करेगा वो आपको एस आर latch देगा। ध्यान से सुनना मेरी बात को, बताना एक्टिव लो और एक्टिव हाई में कोई बेसिक डिफरेंस आपको समझ में आ रहा है, है ना? यहाँ पे भी ये ब्लैक बॉक्स, दो पिन यहाँ पे, दो पिन यहाँ पे, इसको क्या बोलोगे, एक्साइटेशन या इनपुट पिन्स, और आउटपुट पिन्स को जनरली हम लोग मेमोरी एलिमेंट के केस में नाम क्या देते हैं, स्टेट्स। यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्री स्टेट्स आ रहे हैं। कोई फ़र्क किसी को नज़र आ रहा है क्या यहाँ पे? ठीक, दो फ़र्क नज़र आएंगे, दो फ़र्क नज़र आएंगे। पहला फ़र्क जो नज़र आएगा, एक तो एस के सामने क्यू दिख रहा है, दूसरा आर के सामने क्यू बार दिख रहा है। और अगर इसने एक्टिव लो बोल दिया तो आप मुझे बताना एक्टिव लो का मतलब इस बार किसके हिसाब से सारा का सारा काम होगा, किसके हिसाब से सारी की सारी जिम्मेदारी रखी जाएगी। तो आप बोलोगे कि यार इस बार ना सब कुछ ज़ीरो को देख के करना। ज़ीरो इस बार है आपका एक्टिवेटेड इनपुट। कभी कभी इसको इनेबल इनपुट भी बोलते हैं ना, कोई भी नाम दे दो यार, इनेबल बोल दो, एक्टिवेटेड इनपुट बोल दो, व्हाट, ठीक है। तो इस बार ज़ीरो सब कुछ एक्टिवेट करेगा और वन आपका डीएक्टिवेट कर देगा, समझ गए। तो ज़ीरो क्या करेगा, एक्टिवेट, वन क्या करेगा, डीएक्टिवेट। आइए इसके अंदर का सर्किट देखते हैं। तो आपको इसके अंदर जिज्ञासा होनी चाहिए कि एक्टिव लो के अंदर अगर मैं इसको घुस के देखता इसके अंदर तो मुझे क्या दिखता है, तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। जब इसके अंदर घुस के देखोगे बिल्कुल वैसा ही कनेक्शन दिखेगा, क्रॉस कपल्ड कनेक्शन। यहाँ पे एक इनपुट, यहाँ से एक आ रहा होगा इसके अंदर, यहाँ से एक आ रहा होगा इसके अंदर, बिल्कुल ऐसा ही आपको दिखेगा। बट यहाँ पे अभी आपको क्या दिखने वाला है, एस, यहाँ पे आर. बस ये छोटा सा लॉजिक याद कर लेते हैं। ये किसने बनाया, जिसने बनाया होगा उसने रिसर्च करा होगा, रिसर्च विसर्च करके सब कुछ बना बनाया प्रोडक्ट हमारे सामने, हमें बस एनालिसिस उसकी करनी है, ठीक है। तो हमारे दिमाग में ये नहीं आना चाहिए कि एस के सामने क्यू ही क्यों रखा, इसलिए इसीलिए रखा होगा कि शायद जब आप एस पे ज़ीरो दोगे तो यहाँ पे वन स्टोर हो जाएगा, है ना। तो जिसने भी बनाया होगा उसने अपने एंड पे रिसर्च कर रखा होगा, हमें उसमें जाने की ज़रूरत नहीं। हम तो बस याद रखते हैं एक्टिव लो अगर यहाँ पे मैंशन कर रखा है तो वो नैंड देख के आराम से हम पहचान लेंगे एक्टिव लो, और यहाँ पे ज़ीरो को क्या बोल देंगे, एक्टिवेटेड इनपुट है, ज़ीरो के हिसाब से काम चला लेंगे, ठीक है। उसके पहले नैंड का जस्ट मैं आपको एक बार वो टेबल समझा देता हूँ। हालांकि नैंड वगैरह का तो आपको पता ही होता है, फिर भी मैं समझा देता हूँ। देखो ये ए, ये बी, ये वाई, दोनों zero zero one one zero one, दोनों इनपुट ज़ीरो तो वन वन वन। मतलब नैंड की क्या खासियत होती है कि अगर एक भी इनपुट ज़ीरो आ गया तो आउटपुट आपको क्या मिल जाता है, समझ गए। तो नैंड की खासियत ये होती है कि अगर एक भी इनपुट आपने ज़ीरो दे दिया तो आउटपुट हंड्रेड परसेंट आपका वन हो जाएगा। तो आइए यहाँ पे भी वही काम करना स्टार्ट करते हैं। चलो मुझे बताओ, स्टोरेज एंड रिटेंशन यहाँ पे करना है, ठीक है। तो सबसे पहले स्टोर करना मैं चाहता हूँ, ठीक है। अब आप मुझे बताते रहो यार, अगेन कुछ भी याद नहीं करना है इसमें, बस सुनेंगे, सुनोगे काम अपने आप हो जाएगा। सिर्फ सुनना है और मुझे बताते जाना है, ठीक है। अब आप लोग बताओ यार मुझे क्या करना चाहिए। चलो ये बोल रहा है वन को स्टोर करो, फटाफट बताओ। वन को स्टोर करने का मतलब ये दो पिन है, दो पिन है आपके पास, सेट और रीसेट। सेट को एक्टिवेट करोगे तभी वन स्टोर होता है, रीसेट को एक्टिवेट करोगे तो जीरो स्टोर होता है। और ये हमारा स्टोरेज वाला टर्मिनल है, यहीं पे हम जो आउटपुट आता है उसको मान लेते हैं कि ये स्टोर हो गया। फटाफट बताइए। तो ये सेट वाला टर्मिनल था, इसको एक्टिवेट कर देते हैं। ये लो, इसको मैंने एक्टिवेट कर दिया, तो इसको डीएक्टिवेट कर दिया।
है ना। देखो आराम से समझो ना, सेट टर्मिनल को एक्टिवेट ही तो करना है यार, और अगर ये एक्टिव लो है तो यहाँ पे जीरो डाल दिया। अब बताओ नैंड गेट का एक भी इनपुट जीरो, पहले तो ये बताओ इनपुट से आप लोग कन्विंस्ड हो सभी लोग, I hope everyone is convinced with the input. चलो फिर जैसे आप यहाँ पे एस इक्वल टू जीरो डालोगे, नैंड गेट का आउटपुट क्या मिल जाएगा, वन। अब ये वन घूमते हुए आएगा इधर, दोनों इनपुट वन तो आउटपुट जीरो। तो कितने लोगों का ऐसा मानना है कि सर आप बाकी सारे एनालिसिस हटाओ, इसको यहीं पे बोल दो मेमोरी एलिमेंट, क्योंकि आउटपुट पे वन स्टोर हो गया, है ना। बार बार मैं इसलिए बोल रहा हूँ याद नहीं करना है कि कहीं आप ये ना सोचो कि याद कैसे करेंगे, वो अपने आप याद हो जाएगा और चार रूल से सारे क्वेश्चन भी हो जाएंगे। प्रोसेस क्या है इसको समझने पे ध्यान दो, एक बार ये दिमाग में घुस गया ना क्या चल रहा है तो आपको कुछ याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो कितने लोग बोल रहे हैं कि सर बाकी एनालिसिस छोड़ो हटाओ, ऐसा करो इसको पहले मेमोरी एलिमेंट नाम दे दो, बाकी सब बाद में बताना। तो आप बोलोगे मेमोरी एलिमेंट तो अभी नहीं दे सकते, अभी तो जस्ट क्या कर रखा है स्टोरेज। क्या रिटेंशन करना भी ज़रूरी है? बिल्कुल ज़रूरी है, रिटेंशन के बिना तो यार मेमोरी का तो कोई लॉजिक ही नहीं है, वरना कॉम्बिनेशनल से ही काम ना चला लें। चलो अगर हमें स्टोर ही करना होता सप्लाई लगा के तो कॉम्बिनेशनल में ही क्या बुराई थी। चलो ठीक है, ऐसा ये चल रहा था सिचुएशन। अब बताओ अगर मुझे इस टर्मिनल इस टर्मिनल दोनों को डीएक्टिवेट करना है तो आपके हिसाब से मुझे क्या करना चाहिए? बोलोगे इसको डीएक्टिवेट करना है, इसको वन रखो, ये तो पहले से ही डीएक्टिवेटेड था, ठीक है। चलो जीरो को उठा के ले आओ, एक भी इनपुट जीरो आउटपुट वन, इस वन को इधर भेजो, दोनों इनपुट वन आउटपुट जीरो, देखो क्या होल्ड हो गया, चेक करो, बोलो कर लिया आपने होल्ड, डन, ठीक है। अच्छा प्रीवियस, प्रीवियस डिस्कशन के नॉलेज पे ना मैं एक स्टेटमेंट बोलता हूँ, देखता हूँ कितने लोग वो स्टेटमेंट समझ पा रहे हैं। In case of active low latches S equal to one R equal to one represents the hold condition only when previous states are valid. ये मैंने डिस्कस नहीं किया, बट कॉमन सेंस से कितने लोगों को लग रहा है कि ये स्टेटमेंट बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए, होना चाहिए ना। अभी प्रूफ नहीं करा है, करेंगे आगे, बट हमारा सबकॉन्शियस माइंड हमको बोल रहा है कि इस बार भी शायद ऐसी कोई पॉसिबिलिटी बनती हुई नज़र आनी चाहिए। चलो खैर आते हैं यहाँ पे फटाफट समरी लिखते हैं। तो मैंने लिखा एस आर, एक्टिवेटेड इनपुट इस बार क्या था जीरो, तो जीरो इस बार क्या करेगा आउटपुट पे वन स्टोर करा देगा, क्यू बार को कर देगा जीरो। इस कंडीशन को बोलते हैं हम लोग सेट कंडीशन, है ना। सेट कंडीशन का मतलब एस की वैल्यू वन नहीं होती, एस की वैल्यू एक्टिवेटेड इनपुट के बराबर। फिर हमने दोनों को डीएक्टिवेट करा, डीएक्टिवेट करने से ये होल्ड हो गया, ठीक है। यहाँ पर भी बिल्कुल सेम तरीके से मैं लिखने जा रहा हूँ, इररेस्पेक्टिव ऑफ प्रीवियस स्टेट।
Irrespective of previous state, previous state कुछ भी रहो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और इस कंडीशन को आप बोल देते हो होल्ड कंडीशन, ठीक है। प्रीवियस स्टेट वैलिड था तो आराम से उसको होल्ड कर। चलो जीरो का स्टोरेज बताओगे? चलो यहाँ पे बताओ स्टोर कैसे करें जीरो को, फटाफट यार आप बताते जाओ। एस आर, एस के सामने क्यू लिखा, इसके सामने क्यू बार। ये बोल रहा है बिट जीरो को स्टोर करो। दो टर्मिनल्स हैं, ये दो टर्मिनल्स आपको दिए हैं जहाँ से भी आप इसको खरीद के लेके आए हो। अब इन दो टर्मिनल्स में से एक की जिम्मेदारी है वन स्टोर कराना, एक की जिम्मेदारी जीरो स्टोर कराना। अब आपकी, आपको ये समझना है कि कौन से टर्मिनल को यूज़ कैसे करना है। तो ये एक्टिव लो था, बोलो क्या करें, तो आप बोलोगे इसको एक्टिवेट करो, ये लो, इसको डीएक्टिवेट करो, ये लो। आर इक्वल टू ज़ीरो मतलब आउटपुट वन, ये वन यहाँ पे घूम के पहुँचेगा, दोनों वन आउटपुट ज़ीरो। फिर से वही सवाल जो इतनी देर से मैं पूछ रहा हूँ, कितने लोग बोलना चाहते हैं कि सर बाकी सब डिस्कशन छोड़ो हटाओ, इसको यहीं पे मेमोरी एलिमेंट बोल दो। सब्जेक्टिव मेंस में कौन सा अप्रोच यूज़ करना है ना, वो थोड़ी देर में आपको समझाता हूँ, ठीक है। सब्जेक्टिव मेंस में ना ये करने की ज़रूरत नहीं होती। सब्जेक्टिव मेंस में मैं अभी आपको एक जनरल तरीका बताता हूँ, उससे आप ना किसी भी latch के एनालिसिस कर सकते हो, तो उसके लिए थोड़ा सा वेट करो, बट पहले ये वाला डिस्कशन देख लेते हैं, ठीक है। मेंस वाला तरीका भी थोड़ी देर में आता हूँ। चलो आ जाओ। तो ये था previous situation, S equal to one, R equal to zero, ठीक है। यहाँ पे था आपका एस के सामने क्यू, आर के सामने क्यू बार, ये हो गया था ज़ीरो, ये हो गया था वन, ऐसा था। तो दोनों को टर्मिनल्स को डीएक्टिवेट करते हैं, ये तो पहले से ही डीएक्टिवेटेड था, इसको भी कर देते हैं, ठीक है। अब आप देख लो, सपोज ये ज़ीरो यहाँ पे आता है, ये वाला ट्रैवल करते हुए, तो आउटपुट आपको क्या मिल जाएगा, वन। फिर ये वन को यहाँ पे भेजो, ये वन पहुँचा यहाँ पे, दोनों इनपुट्स वन, आउटपुट आ गया ज़ीरो। यहाँ पे भी आपका क्या हो गया, होल्ड हो गया, ठीक है। बिल्कुल कॉम्प्लीमेंट करके इनपुट आउटपुट को एक्टिव हाई कर सकते हो, या इनपुट पे ही यहाँ पे तुम नॉट गेट लगा सकते हो ना, वो सब वेरिएशंस मैं थोड़ी देर में करना चाहता हूँ। पहले एक बार बेसिक तो समझ लो। यहाँ पे लगा दोगे तो ये भी एक्टिव हाई की तरह काम करने लगेगा, कुछ भी कर सकते हो ना, ऐसा कुछ उसमें हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं, उसका भी तरीका बताता हूँ। बट देखो एग्जाम में क्या होता है ना, मैं आपको समझाता हूँ। अभी आपको मैं आगे टेबल भी बना के बताऊँगा। एग्जाम में होता क्या है ना, 99% क्वेश्चंस जो होते हैं उन क्वेश्चंस में एग्जैक्टली ये वाला latch और पहले वाला latch आता है। तो मैं अभी आपको जब टेबल बना के समझाऊंगा ना, तो मैं बोलूँगा कि अगर आपको स्टैंडर्ड latch मिल जाए तो सवाल कैसे सॉल्व करना है, और नॉन स्टैंडर्ड latch मिले तो कैसे करना है। इसमें कोई भी फेरबदल होता है इस सर्किट में तो भी हमें सर्किट की एनालिसिस करनी आनी चाहिए, उसका हमारे पास एक जनरल तरीका होना चाहिए। बट होता क्या है कि अगर उस जनरल तरीके से करने की कोशिश करोगे ना तो उसमें थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो इस वजह से मैंने दो कैटेगरीज बाइफर्केट कर रखी है कि अगर स्टैंडर्ड दिख जाता है सर्किट बिल्कुल बना बनाया, जो कि 99.99% क्वेश्चंस में पूछा जाता है और पूछा जाता रहेगा, नॉन स्टैंडर्ड latch का आज तक क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, आगे अगर कभी पूछा भी जाता है तो उसका मैं आपको एक स्टैंडर्ड रूल दे दूंगा, वहाँ पे बिल्कुल मैथमेटिकल प्रोसेस फॉलो करना, और आप देखोगे वहाँ पे भी जो मैथमेटिकल प्रोसेस आप फॉलो करोगे उसका भी जो डेरिवेशन आएगा वो इन्हीं डिस्कशन से आएगा, ठीक है। तो उसका एक जनरल तरीका मैं समझाता हूँ, कुछ भी कर सकते हो ना, दोनों पे नॉट नॉट लगा दोगे, ये पूरा का पूरा एक्टिव हाई में कन्वर्ट। बट अभी मैं क्या चाहता हूँ, पहले एक बार इस पर तो डिस्कशन कर लें। चलो रिटेंशन हो गया, समरी यार देखो फटाफट। तो ये हमारा एस था और आर इक्वल टू हमने ज़ीरो दे रखा, तो क्यू हमारा ज़ीरो हो जाएगा, क्यू बार हमारा वन हो जाएगा, irrespective of previous state, irrespective of previous state. उसके बाद अगर आप इसको होल्ड कराना चाहते हो दोनों को डीएक्टिवेट कर दो, ठीक है। तो अभी आपके दिमाग में जितने भी डाउट्स आ रहे होंगे उसको अगर लास्ट तक होल्ड करके रखोगे तो मेरे ख्याल से सारे डाउट्स अपने आप क्लियर हो जाएंगे। और देखो यार, मैं आप लोगों से बार बार प्रोबेबिलिटी तो कैलकुलेट करवाता ही हूँ ना। प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करवाने का मतलब क्या हो गया, मतलब 2014 ESE all India rank 98, 2015 ESE all India rank 25, जितने भी पीएसयू तुम सोच सकते हो अपने दिमाग में, सारे पीएसयूज विद इंटरव्यू क्वालिफाई करें, ठीक है, सारे के सारे पीएसयू जितने सोच सकते हो सारे। पिछले छः साल से पढ़ा भी रहा हूँ, वो भी दिल्ली जैसे सेंटर्स में जहाँ पे ड्रॉपर बच्चे आते हैं और चार जगह से कोचिंग करके आते हैं। तो इस बात की क्या पॉसिबिलिटी है कि जो डाउट तुम्हारे दिमाग में आ रहा होगा वो मेरे दिमाग में आ चुका होगा? बताओ इस बात की क्या प्रोबेबिलिटी है कि जो डाउट तुम्हारे दिमाग में आ रहा होगा, पनप रहा होगा, वो मेरे दिमाग में ऑलरेडी आ ही चुका होगा, चाहे तैयारी के दौरान, चाहे टीचिंग के दौरान, चाहे कभी ना कभी। वन के आसपास होगी प्रोबेबिलिटी। तो हमेशा जब भी मेरी क्लासेस आप अटेंड किया करो ना, तो शुरू से लेकर आखिरी तक बस सुनते रहो, लास्ट तक जाते आते आपके दिमाग में एक भी डाउट नहीं बचेगा, क्योंकि ये वही डाउट्स होंगे ना जो ऑलरेडी मेरे दिमाग में आ चुके होंगे, समझ गए ना। तो ये वही डाउट्स होंगे ना जो ऑलरेडी मेरे दिमाग में आ चुके होंगे किसी ना किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे। इस वजह से मैं चीज़ों को इतना ज़्यादा स्ट्रक्चर, इतना ज़्यादा सिस्टमेटिक कर पाता हूँ, क्योंकि मैं हर एक डाउट का आंसर ज़रूर खोजता हूँ जब भी मुझे कोई डाउट आता था, पहले भी एज ए स्टूडेंट भी और एज ए टीचर भी। तो हर एक चीज़ का जब डाउट खोजते रहते हो आप, तो कभी ना कभी उसका सोल्यूशन मिलता है, तो चीज़ें थोड़ी सी स्ट्रक्चर्ड हो जाती हैं, हैफेजार्ड नहीं होती, समझ गए। चलो आते हैं आगे। अब यार ये बताओ, holding capacity of invalid state, फिर से वही चीज़, आप इसको मार्केट से लेके आए, आप इसको मार्केट से लेके आए, उसने बोला भाई साहब ये आपका एक्टिव लो latch है, ठीक है, उसने आपको बोल दिया एक्टिव लो latch है, और उसने बोला अगर तुम वन स्टोर करना चाहते हो तो मैंने दो टर्मिनल दे रखे हैं, ये एस और आर, ये वन के स्टोरेज के लिए जिम्मेदार है, ये ज़ीरो के स्टोरेज के लिए जिम्मेदार है। एक्टिव लो है ये, ये एक्टिव लो है, तो तुम ज़ीरो लगा देना जिस भी पिन पे जो भी स्टोर करना होगा, ठीक है। यानी कि जब भी तुम इसको ज़ीरो दोगे इसको तकलीफ होगी, तो तुम मानोगे उसके बाद एक टर्मिनल पे ही ज़ीरो लगाओगे या इस टर्मिनल पे ज़ीरो लगाओगे या दोनों ज़ीरो लगा दोगे।
फिर से वही चीज़, दूसरों को तकलीफ में देखना हमारी सबसे बड़ी फैंटेसी होती है। सबसे ज़्यादा मज़ा आता है जब दूसरों को हम तकलीफ दे पाते हैं। तो latch को भी क्यों उस कैटेगरी से अलग रखें, इसको भी देते हैं तकलीफ। तो हमने क्या करा, उसने मना कर रखा था, बट यही तो करना है ना, जो काम मना किया जाता है वो ना करें तो फिर बात ही क्या है। चलो कर दिया हमने, S equal to zero, R equal to zero. जैसे आप दोनों को ज़ीरो करोगे, क्या इस बात में कोई दो राय है कि ये दोनों वन वन हो जाना चाहिए? दोनों वन वन होंगे, और मुझे इस बात से कोई आपत्ति भी नहीं है अगर दोनों वन वन हो भी जाते हैं, ठीक है, हो गए तो हो गए, इनवैलिड आ जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा और क्या है ना। मुद्दा ये है ही नहीं कि स्टेट्स इनवैलिड आते हैं, मुद्दा ये है कि क्या इनवैलिड स्टेट्स होल्ड होंगे या नहीं। This is something which we have to look for, समझ गए? तो इनवैलिड आ भी गए, ठीक है, मुझे इसमें कोई भी इशू नहीं इनवैलिड होने में, बट मैं जस्ट ये चेक करना चाहता हूँ कि ये जो इस बार इनवैलिड आ रहा है वन वन, इसको हम होल्ड कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं। तो फिर से वही सिचुएशन, ये लो फर्स्ट, ठीक है, प्रोपगेशन डिले दोनों का सेम, ये ले लो टीपीडी एक्टिव लो था एस आर, एस के सामने क्यू, आर के सामने क्यू बार, ठीक है। ये सिचुएशन चल रही थी कि आपने इसको ज़ीरो दे रखा था, थोड़ा इसको पीछे लिख लेते हैं, इसको ज़ीरो दे रखा था और इसको सबसे ज़्यादा तकलीफ में डाल रखा था, तो आउटपुट इनवैलिड आ भी गए उस चक्कर में, ये वन वन हो गया, ठीक है। अब जब ये वन वन हो गया तो ये वन भी घूम फिर के यहीं पे प्रेजेंट होगा, ये वन भी घूम फिर के यहीं पे प्रेजेंट होगा, ठीक है। अब मैं इसको होल्ड करवाना चाहता हूँ तो दोनों टर्मिनल्स को डीएक्टिवेट करेंगे, S equal to one, R equal to one. अब दोनों की अगर स्पीड सेम है, ऑपरेशन बिल्कुल सेम कर रहा है, तो जब दोनों को वन मिला, इसके भी दोनों इनपुट वन, ये इमीडिएटली जीरो में ट्रांजिशन लेगा, this will also take transition in zero. फिर से अगर तुम यहाँ पे एलईडी लगा दोगे ना, फिर से तुम्हारी दिवाली वाली झालर बन जाएगी, दोनों एक साथ वन में कन्वर्ट होंगे, दोनों एक साथ जीरो में कन्वर्ट होंगे, ठीक है, और ये चमकता रहेगा बीच में जो तुमने एलईडी डाल रखी है, समझ गए? बिल्कुल सेम सिचुएशन है कि इनवैलिड स्टेट्स आ रहे हैं और इनवैलिड स्टेट्स की एक पूरी की पूरी सीरीज बनती चली जा रही है, one zero one zero one zero, ये दोनों ही वन, दोनों ही ज़ीरो, दोनों ही वन, दोनों ही ज़ीरो, फिर से यही एलईडी आपकी बन गई और ये आपकी ब्लिंक करती रहेगी एलईडी। और देखो यहाँ पे आपने अगर आइडियली अज्यूम करो तो आपने एक इनफाइनाइट सोर्स का, सॉरी इनफाइनाइट एनर्जी का सोर्स बना दिया है ना। आपने क्या करा, दोनों को एक्टिवेट डीएक्टिवेट कर रखा, उसके बावजूद आपकी एलईडी लगातार ब्लिंक करती जा रही just because of the feedback. हालांकि आपके इंटरनल स्टोरेज टाइम वगैरह की वजह से वो इनफाइनाइट टाइम तक ग्लो नहीं करेगा, बट आइडियली कर जाएगा, ठीक है। चलें आगे, चलो केस टू पे आ जाओ, आ जाओ।
टू पे देखो, एक का प्रोपगेशन डिले कम कर लो, एक का ज़्यादा कर लो, तो ये दूसरे वाले को फास्ट कर लिया, इसको कर दिया स्लो। ये था आपका S equal to zero, R equal to zero, ठीक है। आउटपुट आपका हो जाएगा क्यू क्यू बार, इसको कर लो यार वन, इसको कर लो वन, ऐसा चल रहा था। ये वन तो घूम फिर के यहाँ पे प्रेजेंट था, ये वन भी घूम फिर के यहाँ पे प्रेजेंट होगा। ये वाला फास्ट था तो ये वन और ज़ीरो, ये सॉरी पहले इसको डीएक्टिवेट तो करें, इसको डीएक्टिवेट करते हैं, ठीक है, इन दोनों को डीएक्टिवेट किया तो ये वन और वन आउटपुट पे क्या मिलेगा आपको, ज़ीरो। देर सबेर ये ज़ीरो घूम फिर के यहाँ पे पहुँचेगा ही पहुँचेगा, और ये ज़ीरो और ये वन मिलके आउटपुट को क्या कर देंगे, ठीक है, चेक कर लो। तो देखो क्या बिल्कुल सेम सिचुएशन ही बनती हुई नज़र आ रही है। यहाँ पे भी आउटपुट इनवैलिड था बट ये होल्ड तो ये भी नहीं कर पा रहा, ठीक है। एक बार यहाँ तक मुझे क्लियरेंस दो, फिर आगे चलते हैं। एक बार ये क्लियरेंस दो, अगर यहाँ तक आपका डन हो गया तो आगे चलते हैं, ठीक है ना। चलो अब इसकी समरी लिख लेते हैं डायरेक्टली। समरी यहाँ पे लिखते हैं कि अगर आपका S equal to zero, R equal to zero है, आपने दोनों को एक्टिवेट करके रखा हुआ एक्टिव लो के केस में, तो आउटपुट तो आपका इनवैलिड आने ही वाला है, क्योंकि नॉर गेट का एक भी इनपुट जीरो हो जाएगा, आउटपुट वन मिल जाएगा, ये होगा invalid irrespective of previous state. Previous state क्या है उससे इसको मतलब नहीं, आउटपुट को वन कर देगा। इमीडिएटली बाद इसको होल्ड करने चलोगे, दोनों टर्मिनल्स को डीएक्टिवेट करोगे, तो अगर इसको होल्ड करने चले तो यहाँ से आपको मिल जाएंगे थ्री केसेस। अब ये थ्री केसेस कौन से मिलेंगे शायद उसको बताने की ज़रूरत नहीं, ठीक है। थ्री केसेस में या तो आपको क्यू पे वन ज़ीरो वन ज़ीरो का सीरीज़ मिलेगा, या तो Q one Q bar zero मिल जाएगा, या तो Q zero Q bar one मिल जाएगा। ऑल इन ऑल होल्ड नहीं होगा, that's it. So this is not hold condition, ठीक है। इसका भी ट्रुथ टेबल देख लें, समझ गए। तो देखो digital electronics जो सब्जेक्ट होता है ना, वो सीक्वेंशियल तक के बाद आसान होता है, सीक्वेंशियल के पहले मुश्किल होता है। Latches के बाद ना दो ही तीन चीज़ पढ़नी होती है, सारा का सारा डिजिटल खत्म हो जाता है। उसके पहले मुश्किल होता है, mux, decoder, encoder, two's complement, ones complement, half adder, full adder, उनसे जो क्वेश्चंस आते हैं ना उनकी गारंटी नहीं ले सकता कोई कि लगेगा कि नहीं लगेगा। सीक्वेंशियल में तो क्वेश्चंस लगेंगे ही लगेंगे, क्योंकि एक ही दो रूल होते हैं कुल मिला जुला के, और वो आपको हर क्वेश्चन में वही रूल लगाने होते हैं। चलो अब यहाँ पे मैं ट्रुथ टेबल बना देता हूँ। अब देखो ट्रुथ टेबल, हाँ, याद तो हालांकि इसको भी नहीं करेंगे, इस ट्रुथ टेबल को भी, बट आप किताब में जो लिखा हुआ है या बाकी जगह पे जो ट्रुथ टेबल बनवाई जाती है ना, मैं उस ट्रुथ टेबल से कन्विंस नहीं हूँ, क्योंकि यहाँ पे ना मेमोरी कंडीशन वगैरह पे मुझे थोड़ा सा रिजर्वेशन है कि मेमोरी कंडीशन आप ऐसे नहीं बोल सकते। चलो यहाँ पे भी zero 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 one one zero, या मैं ऐसा लिखता हूँ यार, इसमें ना थोड़ा सा इसको ऊपर लिख लेता हूँ वन वन को, इसको मैं नीचे कर दूँ, तो वन वन आपका क्या हो जाएगा, hold except when previous state is invalid. ठीक है, तभी तक होल्ड कर पाएगा जब तक प्रीवियस स्टेट वैलिड है, अदरवाइज नहीं कर पाएगा। अब ये एक्टिव लो था ना, तो किसको ढूंढोगे, जीरो को, जीरो था सेट के पास, वन स्टोर करा दिया। यहाँ पे जीरो दिखा रीसेट के पास, जीरो यहाँ पे स्टोर करा दिया। जीरो जीरो मतलब दोनों ही टर्मिनल्स को आपने आ, दर्द देने की कोशिश की, दोनों टर्मिनल्स को तकलीफ देने की कोशिश की, तो दोनों अपने हिसाब से रिस्पॉन्ड करेंगे। नैंड गेट का एक input zero output one, NAND gate का एक इनपुट जीरो आउटपुट वन। इसके इमीडिएटली बाद अगर मैं होल्ड कराने जाऊंगा तो थ्री केसेस। देखो और बताओ, फिर इस पर भी कुछ क्वेश्चंस आपको करवाता हूँ, है ना, इसके क्वेश्चन भी फटाफट आप करते जाओ, ठीक है। मज़ा तो अभी इसके बाद आएगा ना, अभी तक कोई खास मज़ा नहीं आया, अभी तक तो टेबल टेबल देख रहे हैं। इसके बाद जो मैं चार रूल्स आपको बताऊंगा ना, वो चार रूल्स आपके लिए हो जाएंगे यूनिवर्सल रूल्स, फिर आपको कुछ याद करने की ज़रूरत नहीं, हर एक क्वेश्चन में आंख बंद करके वो रूल्स लगाते जाओ। यहाँ तक तो हम डिस्कशन कर रहे हैं, जैसा मैंने बोला था, इनको बस देखना है, सुनना है, समझना है, अपने आप आपके दिमाग में चीज़ें मैप हो जाएंगी, आपको अपने एंड से कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, है ना। दिमाग में मैपिंग हो जानी चाहिए कि अच्छा ऐसा ऐसा चल रहा है, बात खत्म हो गई मैपिंग सबके दिमाग में, कोई प्रॉब्लम किसी को, ठीक है। अगर मान लो आ, कभी याद करना भी पड़ा ट्रुथ टेबल, तो ये वाला याद करना जो ट्रुथ टेबल मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, किताबों में जो लिखा रहता है या और जगह पे जो लिखा रहता है वो अगर याद करोगे ना तो हमेशा कंफ्यूज रहोगे। अच्छा यहाँ पे भी तो लिख देना चाहिए ना, irrespective of previous state, irrespective of previous state. चलो चलो एक सवाल करते हैं इसमें, करें क्वेश्चन तो आ जाओ, ठीक है। मैं चाहूँगा ना ये क्वेश्चन आप खुद से करो यार, है ना। इसमें पहला क्वेश्चन भी मैं नहीं करवा रहा, मतलब करवाऊंगा, पर पहले आप एक बार इसको खुद से अटेम्प्ट करो। सबसे पहले तो आप ये सर्किट देख के क्या पहचानोगे, किसी भी latch के क्वेश्चन को देख के आप क्या पहचानोगे, कोई मुझे बताएगा कमेंट सेक्शन में। जैसे मान लो latch का अगर कोई भी क्वेश्चन आ गया तो आप सबसे पहले क्या पहचानोगे latch के क्वेश्चन में, क्या क्या देख के, बोलो।
हाँ, नैंड और नॉर का जो अभी तक स्ट्रक्चर हमने देखा है, नैंड और नॉर का जो स्ट्रक्चर देखा है वो नॉर वाला हमेशा एक्टिव हाई होता है, ये एक्टिव लो। बिल्कुल सही बात है। आ, आमिर ने जैसा बोला कि सबसे पहले ये पहचानेंगे यार कि वो एक्टिव हाई है या एक्टिव लो, ठीक है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। सबसे पहले समझें, पहचानेंगे कि वो एक्टिव हाई है या एक्टिव लो है। और मेरे ख्याल से ये पहचानने में बिल्कुल भी रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत आराम से कोई भी पहचान सकता है। अगर नॉर का दिख गया तो वो एक्टिव हाई, अगर नैंड का दिख गया तो एक्टिव लो, प्रोवाइडेड उसमें कोई एडिशनल गेट्स वगैरह नहीं लगे हों, लगे होंगे तो उसकी जनरल एनालिसिस कर लेंगे, बट 99% क्वेश्चन यहीं से आने वाले हैं। चलो खैर देखते हैं यहाँ पे। हाँ कर लो इस क्वेश्चन को, सॉल्व करो और एक बार हो जाए तो बताना, फिर मैं भी सॉल्व करता हूँ। और सॉल्व करने के बाद बताना कि आपको ट्रूथ टेबल याद करने की ज़रूरत पड़ी या फिर आपको कोई स्टैंडर्ड याद करने की ज़रूरत पड़ी या फिर आपको किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम हुई, ठीक है। जब क्वेश्चन हो जाए तो आंसर भी बताना और बताना क्या सबकॉन्शियसली क्वेश्चन हो गया या नहीं, है ना। और अगर सबकॉन्शियसली क्वेश्चन हो रहा है तो it is no less than magic. यही मैं आपसे जो मैंने यूट्यूब पे आपसे प्रॉमिस करा था, थोड़ी देर में वो प्रॉमिस फुलफिल भी हो जाएगा कि विद इन सेकेंड्स क्वेश्चन लगेंगे, बिना ट्रूथ टेबल के लगेंगे, बिना दिमाग लगाए भी लगेंगे। यार देखो जिनके पास प्लस का सब्सक्रिप्शन है ना, वो उनको यूट्यूब का कोई भी सेशन अटेंड करने की ज़रूरत नहीं है एक्सेप्ट मोटिवेशनल सेशंस। जो भी यूट्यूब पे मोटिवेशनल सेशंस चलते हैं उनको देखो, प्लस पे जब आप पढ़ोगे ना तो आपको यूट्यूब से बहुत ज़्यादा बेहतर प्लेटफॉर्म मिलता है, बहुत ज़्यादा बेहतर इन्वायरमेंट मिलता है और टीचर भी बहुत ज़्यादा कंफर्टेबली वहाँ पे पढ़ा पाते हैं, ठीक है। तो आपको यूट्यूब के सेशंस अटेंड करने की ज़रूरत नहीं। वंस इन अ वाइल कोई मोटिवेशनल सेशन होता है, कोई इन्फॉर्मेशनल सेशंस होता है, दोज यू कैन अटेंड. हो गया, आंसर आया? चलो मैं भी करवा देता हूँ। अब देखो ये सर्किट मुझे देख के इतना तो पता चल गया एक्टिव लो है, तो मैं ज़्यादा दिमाग लगाने वाला नहीं हूँ। मैंने इसको बोल दिया एस, इसको बोल दिया आर, ठीक है। मुझे पता है एस के सामने वाले को यार मुझे क्यू बोलना है, इसके सामने वाले को क्यू बार बोलना है, काम खत्म। यहाँ पे मेरे पास जो एम दिख रहा था और एन दिख रहा था, मैंने यहाँ पे रख दिया एक्स और वाई। इनके जो मैंने नेमिंग कर रखी थी उसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ S R Q Q bar. I hope यहाँ तक किसी को भी बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए ऐसा काम करने में। एग्जाम में जो सवाल आएगा वो मैं पहले ही बता दे रहा हूँ, एस आर और क्यू क्यू बार लिख के नहीं देगा आपको, वो कोई जनरल नेम आपको लिख के देगा। फिर यहाँ पे साइड में मैंने अपने दिमाग को समझाने के लिए लिख दिया एक्टिव लो, जो भी होगा जीरो के हिसाब से होगा, जीरो को ट्रैक करते जाएंगे। यहाँ से इनपुट्स लिख देते हैं zero one one zero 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 one zero double zero वन वन जीरो वन। चलो आगे बढ़ो, जीरो को ट्रैक करते जाओ, जीरो को ट्रैक किया, सेट के पास वन स्टोर करा दिया, फिर आया जीरो को ट्रैक किया, आर के पास रीसेट कर दिया, फिर आगे बढ़े, दोनों जीरो आ गए, इसको ज़्यादा तकलीफ हो जाएगी, ज़्यादा तकलीफ हो जाएगी, यानी कुछ एब्सर्ड आंसर दे देगा। एब्सर्ड आंसर क्या देगा, नैंड गेट का एक इनपुट जीरो आउटपुट वन, एक इनपुट जीरो आउटपुट वन, ठीक है। जो आपके सेट होते हैं, रीसेट होते हैं, इनवैलिड स्टेट्स होते हैं, उनको प्रीवियस स्टेट से कोई खास लेना देना होता नहीं। वन जीरो पे आपने देखा जीरो यहाँ पे आ रहा था, रीसेट था, जीरो वन कर दिया। फिर आपने दोनों जीरो को देखा, फिर से एक एब्सर्ड सिचुएशन आने वाली वन वन, और आप चले थे इसको होल्ड कराने, तो ये बोलेगा ये मेरे बस की बात है नहीं, इनवैलिड स्टेट को होल्ड कर पाना, मैं तीन में से कोई भी एक केस दे दूंगा, प्रोवाइडेड मुझे डिले बता दो। फिर आप आगे बढ़े, जीरो को ट्रैक किया, वन जीरो स्टोर कर दिया। कितने लोगों का यही आंसर आ रहा था, चेक कर लो। How many of you are getting the same answer uh, without using truth table, without using any kind of logic, subconsciously, uh, without any uh, application of mind? दिमाग तो लगा नहीं होगा, और जो चीज़ है नहीं उसको लगाने की ज़रूरत भी नहीं। तो मुझे अच्छी तरीके से पता है, इस वजह से लास्ट में मैं आपको जनरल तरीका बता देता हूँ, ताकि आपका दिमाग पढ़ाई लिखाई में तो एटलीस्ट ना खर्च हो, बाकी सारी जगह पे तो आपका दिमाग लगा ही रहता है, बाकी सारी जगह पे तो दिमाग बहुत तेज़ी से काम करता है, बस पढ़ाई लिखाई में नहीं करता। और मैं अग्री भी करता हूँ यार, पढ़ाई लिखाई में दिमाग लगना भी नहीं चाहिए, ठीक है। चलो समझ आ गया ना यहाँ तक। जनरल एनालिसिस पे आते हैं, पहले स्टेटमेंट्स देख लेते हैं। हाँ ठीक है, तो ये तीन स्टेटमेंट्स देख लो यार। चलो ये तीन स्टेटमेंट्स देखो सभी लोग फटाफट, फिर कुछ क्वेश्चंस डायरेक्टली करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। फिर जनरल एनालिसिस लास्ट में आपको समझाता हूँ। इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशंस इन latch, क्या आप ये तीनों स्टेटमेंट से एग्री करते हो? बोलो, फिर कुछ एग्जाम के क्वेश्चंस भी तो करने हैं, फिर कुछ एग्जाम के क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है। चलो अब पूरी बात खत्म करते हैं ना, अब सब कुछ मैं ख़त्म करता हूँ, आपको मैं बस सिंपल सा रूल बता देता हूँ, उसके बेसिस पे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, ठीक है। चलो प्रॉब्लम्स इन Latches, दो तरीके के प्रॉब्लम्स आती हैं Latches में। एक स्टैंडर्ड latch पे बेस्ड आती है, स्टैंडर्ड latch जो अभी अभी आपने पढ़े बिल्कुल दोनों स्टैंडर्ड latch.
जैसे ही आपको स्टैंडर्ड latch दिखे अंदाज़ा लगाना एक्टिव हाई और एक्टिव लो, बहुत सिंपल है। कैसे अंदाज़ा लगाओगे? एक्टिव हाई के लिए क्या क्या होना चाहिए? नैंड तो होना ही होना चाहिए, और इसका इंटरसेक्शन ले लेते हैं, आर के सामने क्यू, एस के सामने क्यू बार, कोई प्रॉब्लम? तो ये एक्टिव हाई का अंदाज़ा लग गया। एक्टिव हाई जैसे ही दिखा, बस एक सेंटेंस याद रखना यार कि जो भी होगा वन के हिसाब से होगा, बाकी सब आपसे अपने आप हो जाएगा, इसकी मैं गारंटी आपको देता हूँ, ठीक है। तो ये दो चीज़ याद रखो, बाकी सब अपने आप से हो जाएगा। इनवैलिड को होल्ड नहीं कर पाओगे, तीन केसेस आ जाएंगे, ये सब अपने आप आपके दिमाग में बहता रहेगा, आपको कुछ सोचने की ज़रूरत है ही नहीं। चलो एक्टिव लो को कैसे पहचानोगे? एक्टिव लो आपने देखा दो चीज़ों का इंटरसेक्शन होगा, एक्टिव लो एक्टिव हाई में नॉर कर लो यार इसको, ठीक है। यहाँ पे दो चीज़ों का इंटरसेक्शन होगा, नैंड, नैंड का इंटरसेक्शन ले लेना, एस के सामने कर देना क्यू, आर के सामने कर देना क्यू बार, काम खत्म। और जैसे ही आपको दिखता है एक्टिव लो, आप बोल देना जो भी होगा यार ज़ीरो के हिसाब से होगा, बाकी सब आप छोड़ दो, बाकी सब मैं आपको गारंटी देता हूँ अपने आप हो जाएगा। आप चाहो तो अभी सवाल लगा के देख लेना। तो कितने पॉइंट याद करने पड़े देख लो, एक दो तीन चार, जैसा मैंने बोला था कि चार पॉइंट याद रखेंगे, चार पॉइंट के बेसिस पे सारे सवाल लगा लेंगे और कुछ नहीं याद रखेंगे, ना ही कोई ट्रूथ टेबल याद रखेंगे। नॉन स्टैंडर्ड latch के क्वेश्चन कैसे लगेंगे उसको भी मैं आपको समझा देता हूँ, बट पहले स्टैंडर्ड तो डन कर लें। नॉन स्टैंडर्ड में यहाँ पे जो रहा सा दिमाग आपका लग भी रहा है वो यहाँ पे नहीं लगेगा, वो उसको भी ख़त्म कर देंगे, ठीक है। चलो सवाल करें, चलो क्वेश्चंस करें, बोलो। चलो मैं चाहता हूँ बिना कोई गलती किए, बिना कोई गलती किए बहुत आराम से पूरा टाइम लेके इन दोनों क्वेश्चंस का सही से आंसर बताओ, और मुझे कोई जल्दी नहीं है ना। मैं बस आपको एक सजेशन दे देता हूँ, इस सर्किट को अलग डील करो, इसको अलग डील कर लो, फिर ऑप्शन मैच कर लें, आराम से करो। आप ऐसा मान के चलो कि आपको कुछ याद नहीं है, कोई डेटा याद नहीं है, कुछ भी याद नहीं है, आपके सामने पहली बार ये क्वेश्चन आ रहा है और जो जो मैंने समझाया बस आपको ये देखना है, बस ये चीज़ फिल्टर आउट करते रहना। कहाँ गया ये एक्टिव हाई है या एक्टिव लो है? अगर एक्टिव हाई है तो ये दोनों चीज़ अप्लाई कर देना, अगर एक्टिव लो है तो ये कर देना, एक्टिव लो है तो जीरो को डोमिनेट करा लेना, हाई है तो वन को डोमिनेट कर लेना। चलो आराम से करो ये दोनों सवाल, फिर मैं भी आपको समझा देता हूँ, ठीक है। अब कुछ याद करने की ज़रूरत नहीं, बस एक सर्किट दे रखा है और आप देख भी रहोगे स्टैंडर्ड सर्किट है तो आप आंसर निकाल सकते हो। चलो मेरे ख्याल से बोर्ड पे आपको सब कुछ दिख रहा है।
टाइम ले लो, एक दो क्वेश्चन लगेगा थोड़ा माइंड को एडजस्ट होने में, बट आप आराम से टाइम लो, है ना। उसका अलग डायग्राम बना लो। और आपने, आपने अभी देखो थोड़ी देर पहले ना दस दस सीक्वेंसेस का लिखा था, यहाँ तो बस एक ही सीक्वेंस का पूछ रहा है, made zero comma one, then after few second one comma one, समझ गए ना। तो यहाँ पे सिर्फ दो ही सीक्वेंस का पूछ रहा है। अभी तो आप दस दस पंद्रह पंद्रह सीक्वेंस लिख के आ रहे हो, दोनों ही सर्किट्स में अलग अलग। जल्दी बिल्कुल नहीं, पहले सवाल में आराम से मैं चाहता हूँ आप आंसर दें, फिर मैं बताता हूँ, फिर धीरे धीरे हमारा एक एक्सरसाइज हो जाएगा और एक स्टैंडर्ड प्रोसेस डेवलप हो जाएगा। चलो आराम से निकालो। हाँ, सी सी सी, और भी लोग बताओ, सोच लो आराम से, टाइम ले लो, अप्लाई कर लो, कोई जल्दी नहीं। सभी लोग अप्लाई करो यार, आंसर गलत आएगा मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, गलत बताओ बट आंसर बताओ सभी लोग, हैं गलत बता दो। I will agree with the wrong answer rather than not trying. Try करो, जितना भी आपने अभी तक पढ़ा अप्लाई करने की कोशिश करो। बाकी सारे लोग यार चलो देखते हैं इसको। पहला क्वेश्चन है, आराम से सीखते हैं। मैं क्या करता हूँ, देखो मैंने यहाँ पे बस ये सर्किट देखा, इसको उठा लिया, ये दिख रहा है सभी को पी वन पी टू। तो आपने देखा ये पी वन पी टू दिख रहा था। कितने लोग इस बात से एग्री करते हैं कि ये एक्टिव लो है? एक्टिव लो था ये। तो आपने क्या करा, इसको एस और इसको आर बोल दिया, एस के सामने वाले को क्यू और इसको क्यू बार बोल दिया। चलो मैं यहाँ पे रुकता हूँ और आपसे पूछता हूँ, इसमें किसी को कोई तकलीफ इतना जज करने में? नैंड था, एक्टिव लो लिखा, एक्टिव लो मतलब एस के सामने क्यू, आर के सामने क्यू बार, बात खत्म। ठीक है, इस बात पे सब लोग अग्री कर रहे हो। बस टेबल बना लेते हैं यहाँ पे, P one P two Q one Q two. P one हमारे हिसाब से एस था, ये आर था, ये क्यू था, ये क्यू बार था। यही मैंने आपको थोड़ी देर पहले भी सिखाया था। चलो सवाल में शायद उसने P one P two mention कर रखा कि पी वन पी टू पहले ज़ीरो वन थे, बाद में वन वन हो गए। अभी आपका एक्टिव लो था तो ज़ीरो ढूंढ ढूंढ के अपना काम चलाते रहो। यहाँ पे आपने ज़ीरो देखा, एस के पास लिखा था तो इसको सेट कर दिया। वन वन का मतलब आपकी मेमोरी कंडीशन आ गई तो ये वन ज़ीरो को होल्ड कर लेगा। एक्टिव लो है ना तो सब कुछ ज़ीरो के हिसाब से होगा। अगर दोनों वन वन आ गए मतलब दोनों टर्मिनल्स डीएक्टिवेटेड, आउटपुट आपका क्या गया वन ज़ीरो। चेक कर लो और बताओ इसमें क्या था, कुछ भी नहीं था।
विद इन सेकेंड्स आप आंसर कर सकते थे बिना ट्रूथ टेबल लगाए कुछ भी लगाए, लॉजिकल थिंकिंग से जस्ट कि बस एक्टिव लो जीरो जीरो ढूंढते रहो। यहाँ जीरो मिला, सेट था तो वन को स्टोर करा दिया, यहाँ पे जीरो था ही नहीं, इसका मतलब मेमोरी कंडीशन और प्रीवियस स्टेट्स आपके क्या थी, वैलिड, तो इसको इसने होल्ड कर लिया। फाइन। चलो पहला पार्ट आई थिंक सबको आराम से क्लियर हो गया। सेकंड पार्ट पे देखो कितने लोगों ने ये सेकंड पार्ट देख के पहचान लिया कि यार ये एक्टिव हाई है, तो आपने बोला ये एक्टिव हाई था, यानी आर के सामने क्यू आना चाहिए था और एस के सामने क्यू बार आना चाहिए। यहाँ पे भी काम खत्म, यहाँ पे मैं बना देता हूँ P one P two Q one Q two. यहाँ पे हमने इसको आर मान रखा है, इसको एस, इसको क्यू, इसको क्यू बार। ये टेबल हमने बनाई। यहाँ पे भी P one P two mention कर रखा है zero one and one one. अब देखो इस क्वेश्चन में आपसे क्या बोल रहे हैं कि एक्टिव हाई है, यानी वन को आप ढूंढो। जब आपने वन को ढूंढा तो वन यहाँ पे सेट के पास दिख रहा है तो आपने सेट करा दिया, दोनों पे वन डाल दिया, एक्टिव हाई भी था, ज़्यादा तकलीफ होगी, एक इनवैलिड आउटपुट दे देगा और वो इनवैलिड आउटपुट जीरो जीरो होता है। ठीक है, चेक कर लो। तो अब देखो एक क्वेश्चन मेरे समझाने के बाद आई थिंक आपको प्रोसेस और ज़्यादा अच्छे से क्लियर होगा। हालांकि अभी यही सेम तरीके के क्वेश्चंस मैंने आपको करवाए, उसमें मैंने आपसे पंद्रह पंद्रह सीक्वेंसेस का आउटपुट कैलकुलेट करवाया इमीडिएटली, वो आपने सक्सेसफुली कर लिया। बट क्योंकि एग्जाम का क्वेश्चन है तो शायद आपको सोचने में थोड़ा सा टाइम लगा, बट एक क्वेश्चन मेरे करवाने के बाद अब आपके लिए कहानी बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होगी कि आपको करना क्या है ऐसे क्वेश्चन में। बस एक्टिव हाई एक्टिव लो पहचानना है, उसके बाद क्वेश्चन अपने आप आपसे लग जाना चाहिए। एक्टिव लो पहचाना, एस के सामने क्यू कर लो, आर के सामने क्यू बार लग गया क्वेश्चन। एक्टिव हाई पहचाना, आर के सामने क्यू लिख लो, एस के सामने क्यू बार लिख दो, आप कहीं पे कुछ भी लिख दो, उससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन करते हैं। अब अगले क्वेश्चन में मुझे एक्सपेक्टेड है कि ज़्यादा लोग आंसर्स देंगे। चलो ये क्वेश्चन देखो। ठीक है, अब ये क्वेश्चन में मुझे एक्सपेक्टेड है कि काफ़ी सारे लोग सही आंसर देंगे। अच्छा पहले तो ये बता दो एक्टिव हाई एक्टिव लो, इस क्वेश्चन में आपको क्या लगता है एक्टिव हाई आना चाहिए एक्टिव लो आना चाहिए? एक्टिव लो आना चाहिए। चलो फटाफट निकालो, आंसर बताओ। अब यार ऐसे क्वेश्चंस ना विद इन सेकेंड्स होने चाहिए आपसे।
आंसर्स थ्योरी पढ़ते टाइम पे तुम लोग पढ़ लेते हो, आंसर पढ़ते टाइम पे आंसर नहीं दे पाते हो, ऐसे कैसे काम चलेगा? अभी ये सारे क्वेश्चंस तुम करके आ रहे हो, इससे ज़्यादा टफ क्वेश्चंस करके आ रहे हो। अब क्योंकि मैंने बोल दिया ये एग्जाम के क्वेश्चन है तो तुम पता नहीं क्या सोच रहे हो। A B A B A B, A क्यों आ रहा भाई? ए जिन लोगों का आंसर आ रहा है वो ए क्यों आ रहा है? चलो देखते हैं। आपने पहचाना एक्टिव लो, तो इसको क्या करा, एस, इसको लिख दिया आर, इसको लिख दिया क्यू, इसको लिख दिया क्यू बार। चलो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पी क्यू एक्स वाई, ये था एस, ये आर, ये क्यू, ये क्यू बार। देख लो एक्टिव लो था, जीरो को बस ढूंढना है, काम खत्म हो जाएगा। चलो देखते हैं क्वेश्चन में बोल रखा है पी और क्यू पहले क्या थे, जीरो जीरो, और इमीडिएटली उसके बाद इसको वन वन उसने कर दिया। साथ में ये बोल रहा है कि जो प्रोपगेशन डिलेज हैं दे आर एक्चुअली अनइक्वल, ये सवाल में बोल रखा है, ठीक है। अब वन को ढूंढो, जब आप यहाँ पे सॉरी जीरो को ढूंढो, एक्टिव लो जीरो है, नैंड गेट दे रखा है तो आउटपुट मिल गया वन वन, वन वन मिला। उसके बाद आपने वन वन दिया, वन वन देने का मतलब आप इसको होल्ड करने की कोशिश कर रहे हो ना, बताना क्या इनवैलिड स्टेट कभी भी होल्ड होती है? नहीं, तो यहाँ से थ्री केसेस आ जाएंगे और उन थ्री केसेस में से दो केसेस आपको मिल जाएंगे क्योंकि अनइक्वल प्रोपगेशन डिले क्वेश्चन में दे रखे हैं। तो दो केसेस कौन कौन से बनते थे, या तो एक्स जीरो होगा वाई वन होगा, या तो एक्स वन होगा वाई जीरो होगा। ये सब अभी अभी तो करके आ रहे हो यार, बी ऑप्शन चेक कर लो, अभी अभी तो करके आ रहे हो ये सारे के सारे क्वेश्चंस। देखो ऐसे ऐसे सोच लिया करो ना, अगर एक्टिव लो है दोनों पे जीरो जीरो दे रखा है तो इनवैलिड आना ही आना है, दोनों पे वन वन दे रखा है मतलब दोनों किसी काम के नहीं है, तो वो होल्ड करने की कोशिश करेगा या उसको मेमोरी कंडीशन की तरह ट्रीट करने की कोशिश करेगा। चलो अगला क्वेश्चन करो, अगले क्वेश्चन का आंसर बताओ। इस ये नहीं, ये तो थोड़ी देर में करेंगे। हाँ, ये क्वेश्चन देखो, इसका आंसर बताओ। अब इसका आंसर गलत मत करना, ठीक है। दो क्वेश्चंस में आपने थोड़े थोड़े मिस्टेक्स करी, इस क्वेश्चन में आपसे मिस्टेक्स बिल्कुल भी एक्सपेक्टेड नहीं। चलो फटाफट देखो और आंसर बताओ।
बी भी आ गया, सी भी आ गया, ए भी आ गया, एक ऑप्शन बचा है डी, वो भी बता दो। तीन लोगों का तीन आंसर आ रहा है। सी, चलो देखते हैं यार ये कैसे हो सकता है कि अभी अभी तुमने ये क्वेश्चंस फटाफट बताए और जब यही क्वेश्चन में मैंने एग्जाम का नाम अटैच कर दिया तो तुम सवाल के सारे आंसर गलत बता रहे हो। How is it possible? चलो खैर देखते हैं। ये एक्टिव लो है, ये एस, ये आर, इसके सामने वाले को क्यू मान लिया, इसको क्यू बार मान लिया। फिर से मैंने यहाँ पे लिखा एक्स वाई पी क्यू, यहाँ पे लिख दिया S R Q Q bar. Active high था, सॉरी एक्टिव लो था, तो मैं बस ज़ीरो को ढूंढूंगा, ज़ीरो को मैं ढूंढूंगा। इनपुट क्या क्या दे रखा था, zero one zero zero one one. चलो देखते हैं, ज़ीरो को ढूंढना है, ज़ीरो यहाँ पे ये सेट कर देगा इसको, दोनों ज़ीरो आ गए, गड़बड़ करने की कोशिश करेगा यानी इनवैलिड आउटपुट देगा वन वन। ऊपर से चलें इस इनवैलिड आउटपुट को होल्ड कराने, तीन केसेस यहाँ पे मिल जाएंगे। बस इसमें क्या है यार इस क्वेश्चन में, वेरी सिंपल। अब देखो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है इसमें, वन ज़ीरो, उसके बाद वन वन और फिर ये सी ऑप्शन साफ साफ दिख रहा है। इसमें ऐसा क्या है? ठीक है, आ गया समझ में सबको या भी और कोई डाउट है? चलो सी बाद में आ गया, काफ़ी लोग हुआ, पहले आना चाहिए ना सी। ठीक है, ये तो वही बात हो गई यार कि अगर कोई फुटपाथ पे आ, कोई पाँच रुपए का सामान बेच रहा है तो तुम उसको नहीं खरीदोगे, और उसी को कोई पैक करके अगर मॉल में आ, कोई बेचने लगेगा तो तुम ज़्यादा अट्रैक्टेड हो जाओगे। अब ये वही पाँच रुपए का सामान है जिसको अच्छी तरीके से पैक करके मॉल में दे दिया गया, तो जब तुम उसको देखोगे तो डरोगे कि यार ये तो बहुत महंगा होगा क्योंकि ये मॉल में बिक रहा होगा। जबकि वही क्वेश्चन थोड़ी देर पहले तुम पता नहीं क्या क्या इसके साथ करके आ रहे हो, ये तो सिर्फ तीन सीक्वेंस दे रखा है, आप तो पंद्रह पंद्रह सीक्वेंस अभी सॉल्व करके आ रहे हो। तो पैकेजिंग उसकी थोड़ी बढ़िया कर दी, थोड़ा सा उसको सजा दिया तो तुम घबरा गए देख के कि भाई ये तो मैं अफोर्ड नहीं कर सकता, और इससे अच्छी अच्छी चीज़ें तुम करके आ रहे हो। ठीक है, तो पैकेजिंग से मत घबराओ, अपने कंसेप्ट में ना थोड़े से स्ट्रांग रहो, थोड़ा सा कॉन्फिडेंट रहो। बाकी थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत पड़ेगी, दैट आई ऑल्सो अग्री। चलो खैर ये पॉइंट तो समझ में आ गया। अब एक चीज़ मुझे ये बताना, ये सवाल देखना है ना, चलो मैं ऐसा मान के चल सकता हूँ क्या कि ये दोनों टाइप के स्टैंडर्ड Latches के क्वेश्चन थोड़ी सी प्रैक्टिस के बाद आपके लिए बिल्कुल केक वॉक हो जाने चाहिए? बोलो, चल जाएगा?
हाँ, थोड़ा सा टाइम लगेगा, थोड़ा सा ट्रांजिएंट रहेगा ऑब्वियसली, है ना। अब मैं तो जाहिर सी बात है दो ढाई घंटे में मैंने आपको काफ़ी कुछ समझा दिया, उसको थोड़ा सा स्मूथ होने में हल्का सा टाइम लगेगा, बट मैं इतना तो मान के चल सकता हूँ कि आप आगे चल के या थोड़ा सा और प्रैक्टिस करके इन दो कहाँ गया टेक्निक्स, या इन दोनों के अलावा आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है ना। तीसरे क्वेश्चन तक आते आते मेरे ख्याल से आपको वो चीज़ समझ में भी आ गई कि कुछ करने की ज़्यादा ज़रूरत होती नहीं, एक्टिव हाई एक्टिव लो पहचानेंगे, स्मूथनेस थोड़ा सा और क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर करके आ जाएंगे। डन, ठीक है। तो कितने लोग जल्दी से बताओ, फिर मैं आपको स्टैंडर्ड एनालिसिस भी समझ, नॉन स्टैंडर्ड एनालिसिस भी समझाता हूँ, है ना। तो 99% क्वेश्चंस ना इसी कैटेगरी में आते हैं, समझ गए। 99% क्वेश्चन यही आएंगे एग्जाम में और यही आते रहे, नैंड नॉर नैंड नॉर। बस ये पहचान लो कि नैंड में आर के सामने क्या रखना है, क्यू के एस के सामने, नॉर में क्या रखना है, और एक्टिव हाई या एक्टिव लो, बस, ठीक है। तो जैसा देखो मैंने आपसे बोला था कि ट्रुथ टेबल आपको नहीं याद रख करने की ज़रूरत पड़ेगी, सबकॉन्शियसली आप क्वेश्चंस को कर पाओगे, चीज़ें धीरे धीरे आपके लिए हो जाएंगी परफेक्ट, ठीक है। चलो अब बात आती है इस तरीके के क्वेश्चंस की। बताओ ऐसा कुछ पढ़ा आपने क्लास में? देखो ऐसा कोई latch मैंने आपको पढ़ाया क्लास में? ऐसा तो कुछ नहीं पढ़ा हमने, है ना। ऊपर और है, नीचे एंड है, यहाँ पे नॉट है। देखो और बताओ, नहीं पढ़ा। तो ये स्टैंडर्ड या नॉन स्टैंडर्ड है, बस ये बता दो, बोलो ये स्टैंडर्ड है या नॉन स्टैंडर्ड है? नॉन स्टैंडर्ड। तो मैं आपको क्या करता हूँ, एनालिसिस समझाता हूँ नॉन स्टैंडर्ड की कैसे करनी है, ठीक है। देखो ज़रा, उसके लिए मैं आपको जनरल एनालिसिस एक समझा देता हूँ, इसी के बेसिस पे आप आगे वाली सारी कैलकुलेशंस कर लेना। ये देख लो, बस इसमें कुछ भी नहीं करना होता ना, इसमें जो आपको थोड़ा बहुत दिमाग पहले लग भी रहा था ना, यहाँ पे वो भी नहीं लगेगा। चलो चलो मैं समझाना शुरू करता हूँ, जल्दी से फटाफट इसको समझो। देखो ये आर है, ये एस है, यहाँ पे मैंने क्यू एन और क्यू एन बार लिख दिया। आप देख रहे होगे ना, सिंबल थोड़ा सा चेंज किया मैंने। पहले मैं क्या लिखता था, क्यू और क्यू बार, इस बार मैंने यहाँ पे क्यू एन और क्यू एन बार लिख दिया, ठीक है, चलेगा। अब मैं देखो इस क्वेश्चन में ना कुछ भी नहीं सोच रहा हूँ, मैं कुछ नहीं सोच रहा हूँ, एक्टिव हाई है, एक्टिव लो है, क्या है क्या नहीं, कुछ भी नहीं सोच रहा हूँ, कॉमन सेंस से पूरा का पूरा एनालिसिस आपको समझाता हूँ। आप क्या करो, ये देखो ये क्यू एन कहाँ पे आ जाएगा, आराम से समझो ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इस तरीके का क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ गया तो आपको करना आना चाहिए। यहाँ पे देखो क्यू एन बार पहुँच जाएगा, ये देखो है ना। कोई प्रॉब्लम किसी को यहाँ तक? क्यू एन माना था, क्यू एन यहाँ पहुँचा दिया, Q N bar, Q N bar को यहाँ तक पहुँचा दिया। फिर हम मानते हैं कि ये जो क्यू एन है ना, ये पहुँच जाएगा अपनी अगली स्टेट में, अगर आप इन दोनों को ऑपरेट करोगे तो। ये Q N plus one bar पहुँच जाएगा अपनी अगली स्टेट में, अगर आप इन दोनों को ऑपरेट करोगे तो। डन। चलो यहाँ से आप मुझे बता सकते हो what will be Q N plus one. तो क्यू एन प्लस वन के लिए इसका और इसका नॉर कैलकुलेट करना पड़ेगा, R plus Q N bar का चल जाएगा। चलो वैसे ही देखो, अगर कोई मुझसे पूछता what is Q N plus one bar, तो मैं क्या करूँगा, इसका और इसका नॉर कैलकुलेट कर दूंगा। ये बस मुझे बता दो, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ, है ना। इस एनालिसिस में देखो मैंने कुछ भी ऑब्जर्व नहीं किया, एक्टिव हाई है, एक्टिव लो है, नैंड है, नॉर है, क्या है क्या नहीं, कुछ मुझे नहीं पता। बस मैंने क्या करा, यहाँ पे लिखा Q N, Q N bar, इसकी अगली स्टेट, इसकी अगली स्टेट शो कर दी, दोनों का बस मैथमेटिकल इक्वेशन लिख दिया बस, और कुछ भी नहीं करा। डन, ये लिख लिया सभी लोगों ने। चलो अब अगले स्टेप में क्या करना, आपको ट्रुथ टेबल बना देना है। ये एस ले लिया, ये आर, यहाँ पे क्यू एन प्लस वन और यहाँ पे Q N plus one bar. अब देखो अभी तक जो आपने एनालिसिस की ना, वो यहाँ पे कितनी काम आएगी, मतलब जो अभी तक चीज़ें आप याद कर चुके हो। तो क्यू एन प्लस वन आपको कितना मिल रहा है, R plus Q N bar का होल बार, या फिर आप चाहते तो इसको लिख सकते थे R bar Q N. Similarly Q N plus one का होल बार तो आपको मिल रहा है एस प्लस क्यू एन का होल बार। चलो मैं यहाँ पे कुछ वैल्यूज़ डाल देता हूँ, आप बस ना फटाफट मुझे इनकी वैल्यूज़ बताते जाओ, ठीक है। ये करने में कोई दिक्कत है तो एक बार मुझे बताओ। इसमें तो मेरे ख्याल से कुछ करना तो है नहीं, बहुत आराम से चल रहा है, सिंपल एक्सप्रेशन लिख लिया हमने, ठीक है। चलो अब यहाँ से आप बताओ R bar Q N, R bar तो कितना है जीरो, तो ये वन हो जाएगा, तो ये मिला क्यू एन, ठीक है। एस की वैल्यू भी जीरो है, एस आप यहाँ पे जीरो डालोगे तो ये आपको मिल जाएगा क्यू एन बार। बस ये लिखते रहना, लिखो फिर मैं बताता हूँ उसका मतलब क्या होता है, लिख लोगे? चलो एस को डालो जीरो, एस को यहाँ पे डालोगे जीरो तो ये मिल जाएगा क्यू एन बार। आर को डालोगे वन ऊपर तो ये आपको मिल जाएगा जीरो। देखते रहना बस आराम से, ठीक है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं। वैसे यहाँ पे वन जीरो आपको दिख रहा है, तो मैं आर को अगर यहाँ पे जीरो डाल देता हूँ ये मिलेगा क्यू एन, यहाँ पे इसको वन डाल देता हूँ ये मिल जाएगा जीरो, और अगर दोनों को वन वन डाल दोगे तो मेरे ख्याल से आपको ये मिल जाना चाहिए जीरो जीरो। ये बस मुझे देख के बता दो कि ये सभी आप लोगों ने ऐसे लिख लिया या नहीं। कुछ कर किया नहीं मैंने, बस एस और आर की वैल्यूज उठाई, उठा उठा के यहाँ पे डाल दी और उसके करस्पॉन्डिंग आउटपुट्स लिख दी, ठीक है।
फाइन, ओके, चले चलो अब देखो क्या करना है, अगला स्टेप बस देख लो, बात खत्म हो गई। देखो ऊपर वाली चीज़ तो साफ साफ क्या दिख रही है, होल्ड। जब आप इसकी एनालिसिस करोगे ना तो होल्ड और इनवैलिड आपको इमीडिएटली दिख जाएगी, होल्ड और इनवैलिड आपको इमीडिएटली दिख गई। अब आपको क्या करना है, जहाँ पे जीरो और क्यू एन बार, मतलब एक क्वांटिटी फिक्स है एक वेरिएबल है, तो फिक्स के रेफरेंस में दूसरा डिसाइड कर लो। ये जीरो है तो इसका बार कितना हो जाएगा वन, ये जीरो है तो इसका ऑपोजिट कितना हो जाएगा वन, है ना। जहाँ पे दोनों फिक्स हैं दोनों वेरिएबल हैं वो होल्ड और इनवैलिड हमेशा बता देंगे। जहाँ पे एक फिक्स और एक वेरिएबल है वहाँ पे वेरिएबल के लिए जस्ट इसका कॉम्प्लीमेंट यूज़ कर, बन गया, चेक कर लीजिए एक बार। ओके, अब आपने जो तीन रूल्स पढ़े थे ना वो तीन रूल्स यहाँ पे अप्लाई कर दो। तीन रूल्स आपने कौन से अप्लाई करे थे, पहला set reset and invalid conditions are independent of previous input, और दूसरा आपने पढ़ा था that memory condition can never hold the invalid output. तो बस उन दोनों कंडीशन को यहाँ पे मिक्स करो, आपके लिए एक जनरल एनालिसिस भी तैयार हो गई। आ गया समझ में सबको? बोलो, समझ गए ना? तो अगर आपको किसी क्वेश्चन में कुछ नहीं समझ में आ रहा है, जनरली वो ये टेक्निक आप कहाँ पे लगाओगे, जहाँ पे आपके नॉन स्टैंडर्ड लैचेस आते हैं, समझ गए। स्टैंडर्ड लैचेस में वही एक्टिव हाई एक्टिव लो लगाओ, वहाँ पे अगर ये करने बैठ गए ना तो इतना टाइम वेस्ट हुआ ना उसमें, जब तुम वहाँ पे ये करने बैठे तो इतना टाइम वेस्ट हो गया ना उसमें। यहाँ से आपको क्या पता चला, आपको पता चला कि ये सर्किट काम कैसे कर रहा है। जबकि अगर latch स्टैंडर्ड है तो ये भी क्यों ही करें, डायरेक्ट तो हमें पता ही ना एक्टिव हाई एक्टिव लो। अगर वो नॉन स्टैंडर्ड हो जाता है तो हम फिर इस टेक्निक पे चले आएंगे, ठीक है, समझ गए। और बाकी उसमें वो थंब रूल तो अपना ही है कि कोई भी, कोई भी latch, दुनिया का कोई भी latch लेके आ जाओ, वो कभी इनवैलिड कंडीशन को होल्ड नहीं कर पाएगा, तीन केसेस निकाल के दे देगा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, जो आपकी मेमोरी कंडीशन होती है, जो आपका सेट रीसेट और इनवैलिड स्टेट होता है, that is independent of previous states, ठीक है। चलो अब एक चीज़ मैं लास्ट आपको और बताता हूँ। देखो जब आपने ये एनालिसिस करी तो आपने एक्टिव हाई एक्टिव लो की टेंशन नहीं ली, है ना। बट जब आप फाइनल पूरा एनालिसिस कर लेते हो ना, तब आप बता सकते हो कि यार ये एक्टिव हाई है एक्टिव लो। जैसे अगर मैं इसको देखता तो मैंने देखा यार आर पे जब वन आ रहा था ना तब जीरो स्टोर हो रहा था, एस पे जब वन आ रहा था ना तो वन स्टोर हो रहा था, यानी ये एक्टिव हाई रहा होगा। तो आप ना एक्टिव हाई वगैरह का भी अंदाज़ा बता सकते हो यहाँ से जनरल। अब जाहिर सी बात है जनरल एनालिसिस है तो इसके थ्रू सारी इन्फॉर्मेशन डेराइव होनी चाहिए, ठीक है। चलो एक बार मैं नैंड के लिए भी आपको समझा देता हूँ, तो आप जैसा कि समझ भी पा रहे होगे कि यार इसमें तो कुछ है नहीं ना, इसमें तो रहा सा जो दिमाग लग भी रहा था वो नहीं लगेगा। बट मेरा सजेशन यही है कि अगर नॉन स्टैंडर्ड latch का क्वेश्चन है ना तभी इस टेक्निक पे आना, अदरवाइज बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा, उसकी कोई ज़रूरत है भी नहीं हमें, क्योंकि उसकी एनालिसिस तो बिल्कुल परफेक्ट है ना, बस थोड़ी सी प्रैक्टिस करके उसको मास्टर करने की ज़रूरत है। वो आपका एक आध घंटे अभी क्लास के बाद भी बैठ जाओगे तो वो हो जाएगी बहुत आराम से।
देखो कोई दिक्कत ऐसा लिखने में, बहुत ही सिंपल, फटाफट बताना क्यू एन प्लस वन क्या है। तो इसका नैंड लोगे ना, एस क्यू एन बार का bar, Q N plus one bar कितना हो जाएगा, आर क्यू एन बार। ये बताइए किसी को दिक्कत इसमें, किसी को प्रॉब्लम? बहुत सिंपल। अब अगली लाइन में आपका आंसर रखा हुआ है। इंपॉर्टेंट क्या है कि जनरल मेथड्स के साथ साथ में आपने स्टैंडर्ड के कंक्लूजन्स मिक्स कर लिए। कौन से? वही कि मेमोरी कंडीशन इनवैलिड को होल्ड नहीं कर पाएगी, और अगर आपका previous states, previous states set reset वगैरह से अफेक्ट नहीं होता। Q N plus one bar is equal to R Q N bar का होल बार। चलो यार यहाँ पे बता दो फटाफट क्या करें, ठीक है बताते जाओ। दोनों जीरो जीरो, ये जीरो रखोगे वन, यहाँ पे जीरो रखोगे वन, दोनों फिक्स है, invalid. S equal to zero अगर मैं ऊपर पुट करता हूँ तो ये मुझे देखो कितना मिल जाएगा वन, और R equal to one put करता हूँ तो क्यू एन बार, एक फिक्स एक वेरिएबल, इसका कॉम्प्लीमेंट कर देते हैं जीरो। यहाँ पे देखो S equal to one, S equal to one वहाँ पे पुट करोगे तो ये आपको मिल जाएगा क्यू एन। यहाँ पे R equal to zero put करोगे ये मिल जाएगा वन, एक फिक्स एक वेरिएबल, इसको कर लो जीरो, दोनों को वन वन पुट करोगे अगर तो आपको ये मिल जाएगा क्यू एन क्यू एन बार। ये यार बता दो if you agree with this analysis. Non standard वाला एक क्वेश्चन मैं क्लास में आपको करवा दे रहा हूँ, बाकी कभी स्पेशल क्लास में या किसी और सेशन में कर लेंगे। नॉन स्टैंडर्ड के मैं आपको बहुत सारे होमवर्क भी दे दूंगा अभी कि आप कैसे नॉन स्टैंडर्ड के क्वेश्चन खुद से बना के एनालिसिस कर सकते हो, ठीक है। पहले ये बता दो, पहले नॉन स्टैंडर्ड का एक सवाल क्लास में कर लेते हैं, फिर मैं आपको चार पांच क्वेश्चन खुद ही बता दूंगा कि आप खुद से बना बना के करते रहो, नॉन स्टैंडर्ड एनालिसिस आप कर सकते हो, ठीक है। अब ये हो गया, बस काम खत्म हो गया। यानी कि ये कंडीशन कौन सी हो गई, देखो ना, ये सेट हो गई, ये कौन सी हो गई, रीसेट हो गई, और ये वाली कौन सी हो गई, ये होल्ड हो गई, ठीक है। अब यहाँ पे भी वो दोनों थंब रूल याद रखना कि कोई भी latch, दुनिया का कोई भी latch इनवैलिड स्टेट को कभी भी होल्ड नहीं कर सकता। सेट रीसेट और invalid independent of previous inputs होते हैं। अब यहाँ से बता दो एक्टिव हाई एक्टिव लो। अगर मान लो कोई पूछता है कि भाई बताओ एक्टिव हाई एक्टिव लो, और मान लो हम भूल गए, तो यहाँ से कोई बता सकता है कि what is the nature of this latch, active low. आप खुद ही देख रहे होगे कि यार चलते जाते हैं, ऐसे पे जीरो आ रहा था तो वन स्टोर हुआ, यहाँ पे जीरो आ रहा था तो जीरो स्टोर हुआ, यानी कि एक्टिव लो हो गया। समझ आ गया ना सभी को? चलो अब ये सवाल करो और इसका आंसर बताओ।
अच्छा पहले ये टेबल मैं अपडेट कर देता हूँ जो मैंने आपको नॉन स्टैंडर्ड के लिए छोड़ रखी थी। हाँ, ये नॉन स्टैंडर्ड latch है, then go by general analysis. ठीक है, तो मैं एक बार फाइनल आपके दिमाग में मैपिंग करवा देता हूँ। फाइनल मैपिंग देख लो। फाइनल मैपिंग में क्या हो रहा है, स्टैंडर्ड latch है, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं। स्टैंडर्ड latch में 99.99% क्वेश्चन आएंगे। बस एक्टिव हाई पहचानो, आर के सामने क्यू, एस के सामने क्यू बार। एक्टिव लो पहचानो, एस के सामने क्यू, आर के सामने क्यू बार। वो कैसे पहचानोगे, NOR active high, NAND active low. बस अगर एक्टिव हाई है तो वन के हिसाब से ऑपरेट करो, एक्टिव जीरो है तो जीरो के हिसाब से ऑपरेट करो। पहले की जो एनालिसिस थी वो सबकॉन्शियसली आपको हेल्प आउट कर देगी कि नेक्स्ट स्टेट क्या आना चाहिए। आपको सब कुछ पता होगा कि इनवैलिड स्टेट को होल्ड नहीं किया जा सकता है और अगर सेट रीसेट और इनवैलिड स्टेट है तो प्रीवियस स्टेट से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये सारी चीज़ें आप अप्लाई कर सकते हो। By the way question non standard आ जाता है तो वहाँ पे जनरल एनालिसिस लगा के सॉल्व कर दो। जैसे ये क्वेश्चन देखो, ये तो आपने खुद ही बोला यार इस तरीके का तो कुछ पता नहीं है क्या है क्या नहीं, तो मैं तो ज़्यादा रिस्क नहीं लूँगा इसमें। मैंने इसको लिखा क्यू एन, इसको लिख दिया क्यू एन बार। अब देखना अगर ये क्यू एन बार है तो इसका इनपुट कितना हो जाएगा, क्यू एन होगा ना। बस यहाँ पे मैथमेटिक्स ही तो लगानी और क्या करना है, और तो कुछ करना नहीं। तो ये क्यू एन पहुँचा यहाँ पे, और यहाँ से भी जो आपका क्यू एन आ रहा था वो यहाँ पहुँच गया। एक बार ये बता दो कि ये जो मैंने यहाँ पे एनालिसिस रखी, do you agree with this fact और नॉट? देखो ना यार, ये क्यू एन था, ये क्यू एन बार था, यहाँ पे उसने नॉट लगाया था तो मैं थोड़ा पीछे आ गया क्यू एन, फिर इस क्यू एन को उठा के मैंने यहाँ पहुँचा दिया। अब अगली बार मैं क्या कर रहा हूँ, इसको लिख रहा हूँ Q of N plus one और इसको लिख देता हूँ Q of N plus one bar. अब बस यहाँ से आप मुझे बता दो what do you mean by Q N plus one. Q N plus one है R plus Q N, plus मतलब आर ऑपरेटर यहाँ पे मैंने लगा रखा है। यहाँ पे देखो एच इंटू क्यू एन तो यहाँ पे मिलेगा, साथ में बार भी आपको लगाना है, तो क्यू एन प्लस वन का बार आपको कितना मिल जाएगा यहाँ, एच इंटू क्यू एन इसका होल बार। ये बस मुझे बता दो कि इतना करने में शायद मेरे ख्याल से जिसको कुछ नहीं आता होगा वो भी इतना तो कर ही सकता है, है ना। जिसने कभी सीक्वेंशियल का नाम भी नहीं सुना होगा, इतना काम तो हर कोई कर सकता है कि अगर ये क्यू एन बार है तो इसके पहले क्यू एन हो जाएगा, इन दोनों का आर लेके और लेके ये जनरेट करा दो, और इन दोनों का एंड लेने के बाद एक नॉट था तो हमने एक्स्ट्रा बार लगा के ये जनरेट करा दिया। बस अगले लाइन में आपका आंसर लिखा हो, रखा हुआ है, आर और एच यहाँ पे लिखो, क्यू एन प्लस वन और Q N plus one bar. अगली लाइन में आंसर आपका रखा हुआ है, ये लीजिए zero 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 one one zero one. चलो आर को अगर मैं ज़ीरो रख दूँ तो ये मिल जाएगा क्यू एन, एच को अगर मैं ज़ीरो रख दूँ तो ये मुझे मिल जाएगा वन। एक फिक्स एक वेरिएबल, इसको मैं कर देता हूँ ज़ीरो। कंडीशन कौन सी आएगी बताओ कि रीसेट।
ठीक है ना, है ना काफ़ी इंटरेस्टिंग। चलो अगले में देखते हैं। आर को रखोगे ज़ीरो, ये हो जाएगा क्यू एन, एच को रखोगे वन, ये हो जाएगा क्यू एन बार। बोलोगे यार ये होल्ड हो गया, ये तो होल्ड आ गया। अगले में देखते हैं, आर को रखोगे वन तो ये वन हो गया, एच को रखोगे ज़ीरो तो ये भी वन हो गया, तो ये आपका आ गया इनवैलिड। और दोनों वन वन अगर रख के देखें तो, तो एक वन आ जाएगा और दूसरा क्यू एन बार आ जाएगा, एक वेरिएबल एक फिक्स, तो इसको कर लो ज़ीरो, ये सेट कंडीशन आ गई। सवाल में पूछा क्या है, consider latch which of the following set of input is invalid for circuit. तो इनवैलिड इनपुट कौन सा था, R equal to one, H equal to zero. समझ गए? हो गया ना सारा का सारा Myth Buster Session. अब तो कोई डाउट नहीं रह गया किसी को भी, किसी भी तरह का, स्टैंडर्ड हो नॉन स्टैंडर्ड हो कुछ भी आ जाए। दो मैंने आपको कैटेगरी, क्या आप स्टैंडर्ड सर्किट की जनरल एनालिसिस कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो, स्टैंडर्ड सर्किट की जनरल एनालिसिस कर सकते हो, बट मेरा रिकमेंडेशन नहीं है, है ना, मैं रिकमेंड नहीं करता कि अगर जनरल आ गया है, जाना पहचाना दिख रहा है, एक्टिव हाई एक्टिव लो की प्रैक्टिस कर रखी है, so it is not at all needed to go for this analysis at all, है ना। और अगर नॉन स्टैंडर्ड आता है तो वहाँ पे तो कुछ कर ही नहीं सकते हो ना, कोई ऑप्शन ही नहीं है, तो क्या करेंगे, ट्रूथ टेबल बनाएंगे और ऐसा अंदाज़ा लेंगे जैसे यहाँ पे लिखा हो, ठीक है। अब देखो इसी क्वेश्चन में ना अगर इसको थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन बनाना होता तो वो क्या करता, आर एच के सीक्वेंसेस मेंशन कर देता, ऐसे कुछ कर देता, आर एच के ना सीक्वेंसेस मेंशन कर देता और यहाँ से आपसे पूछ लेता ऐसा कुछ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो थंब रूल बस आपको पता होना चाहिए था कि ज़ीरो ज़ीरो पे क्या है, रीसेट, देखना यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो पे रीसेट है, ज़ीरो वन पे क्या है, होल्ड, और वन ज़ीरो पे क्या है, इनवैलिड। तो यहाँ पे देखो जो आपने बेसिक एनालिसिस की थी ना शुरुआत के एक घंटे में, वो कितनी ज़्यादा आपके काम आने वाली है उसका अंदाज़ा आपको यहाँ से लग जाएगा। ऐसा आपने करा। अब देखो मैंने बताया दुनिया का कोई भी latch हो, चाहे यही latch क्यों ना हो, क्या ये कभी भी इनवैलिड स्टेट्स को होल्ड कर पाएगा? बोलो, ये मैंने इनपुट बना रखा है, क्या ये कभी भी इनवैलिड स्टेट्स को होल्ड कर पाएगा? कभी नहीं कर पाएगा। एंड जो आपके सेट कंडीशन है, रीसेट कंडीशन और इनवैलिड कंडीशन है, ये तो हमेशा इंडिपेंडेंट ऑफ प्रीवियस इनपुट होंगे। तो चलो देखते हैं, जीरो वन पे बोल रहा है आपको होल्ड करके रखना है, देखो ना जीरो वन पे होल्ड करके रखना है, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया जो भी प्रीवियस स्टेट होगी वो होल्ड हो जाएगी। प्रीवियस स्टेट क्या है वो नहीं पता, ये होल्ड कर लिया, फाइन। फिर जीरो जीरो पे देखो ये बोल रहा है रीसेट करना है, तो मैंने यहाँ पे जीरो यहाँ पे वन रख दिया। फिर अगला है वन वन, वन वन आपका क्या है, सेट करना है, वन जीरो। फिर अगला उसने दिया जीरो वन, जीरो वन पे फिर से होल्ड करके रखना, प्रीवियस स्टेट वैलिड था तो इसको होल्ड करके रख लिया। फिर वन जीरो पे आ गया इनवैलिड, अब इनवैलिड का आउटपुट देख लो आ रहा था वन वन, फिर से बोल रखा है वन वन। अच्छा, इसी के बाद मैं क्या करना चाहता हूँ, एक बार होल्ड की कंडीशन दे देता हूँ जस्ट आपको समझाने के लिए, ठीक है। तो इसके बाद बताना क्या होता है, एनी वन ये बता सकते हो मुझे क्या होता है यहाँ पे, बोलो। Zero one zero zero one one zero one one zero, ये हमने ट्रूथ टेबल की एनालिसिस कर दी, थ्री केसेस यार, एब्सोल्युटली करेक्ट। तो जिसने ये थ्री केसेस बता दिया उसके लिए काम हो चुका है कंप्लीट। फिर वन वन पे सेट वन जीरो, समझ गए? तो आई होप आपको समझ आ गया कि अगर इसी क्वेश्चन को ना एक बहुत अच्छा क्वेश्चन बनाना होगा तो वो ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेगा, सेम क्वेश्चन में सीक्वेंसेस कैलकुलेट करा देगा। बट मेरे ख्याल से वो आपके लिए ज़्यादा बड़ा चैलेंज है नहीं, क्योंकि अगर आप यहाँ से ट्रूथ टेबल तक पहुँच गए, एक बार ट्रूथ टेबल का अंदाज़ा लग गया, आगे के सीक्वेंसेस आपके लिए हो जाएंगे बहुत ही ज़्यादा सिंपल। डन। तो मैं समराइज़ कर देता हूँ आज के सेशंस में क्या क्या आपने सीखा। आज के अगर आप पूरे सेशन का ओवरव्यू देखो तो सारी बातों का जिस्ट या सारी बातों की समरी कहाँ पे निकल के आ जाती है, समरी निकल के आ जाती है आपके जो यहाँ पे टेबल बनी हुई। इस समरी को ज़रा गौर से देखो और बताओ क्या अब आपके लिए latch के क्वेश्चंस बिल्कुल किक वॉक होंगे, as long as you practice a little bit and you are comfortable in this active high active low approach. आपको Latches में पहले बहुत प्रॉब्लम आती थी, अगर सीक्वेंस दे देता था तो आप बार बार ट्रूथ टेबल से उसको बिठाने की कोशिश करते थे, कभी कभी ट्रूथ टेबल लगता था, कभी नहीं लगता था, क्योंकि आप चार तरीके के ट्रूथ टेबल याद करते थे, एक एक्टिव हाई एक एक्टिव लो, पता नहीं क्या करते थे, मुझे नहीं पता, जो भी आप करते थे। बट मेरे पास बहुत सारी क्वेरीज आई कि सर सवाल नहीं लगते, एक लग भी जाता है तो दूसरे में दिक्कत आ जाती है, दूसरा लग जाता है तो तीसरे में दिक्कत आ जाती है। वो इसलिए क्योंकि आपके बेसिक्स क्लियर नहीं थे। अभी आपका बेसिक पूरा क्रिस्टल क्लियर हो गया। आप ये दो स्टेटमेंट्स याद रखोगे और दो चीज़ें आप याद रखना कि कोई भी latch कभी भी इनवैलिड स्टेट को होल्ड नहीं कर सकता, और सेट कंडीशन, रीसेट कंडीशन और आपकी invalid conditions are independent of the previous input. तो इतना अगर आप याद रखते हो, you are ready to go for any question of latch, provided as I said कि हर एक पार्ट में आपको प्रैक्टिस तो करनी ही पड़ती है, ठीक है। तो चलो फिर, अच्छा आप बोल रहे थे और क्वेश्चन सर प्रैक्टिस करने हैं, तो मैं आपको एक दो एक दो आइडिया दे देता हूँ। आप आज घर पे जाके क्या करना, यहाँ पे ना एक नॉट गेट लगा देना यहाँ पे, ठीक है, ऐसा एक नॉट गेट लगा देना, इसको एस बोल देना, इसको आर बोल देना। तो आपने ऐसा कोई सर्किट तो पढ़ा नहीं, ठीक है, इसकी स्टैंडर्ड एनालिसिस कर देना। वैसे ही एक इसकी, तो मैं आपको यहीं पे बना देता हूँ दोनों क्वेश्चन, या आप खुद से ट्राई कर लेना और खुद से जज करना कि ये क्या होगा। तो ये मैंने क्लास में नहीं पढ़ा है ना, ये नॉन स्टैंडर्ड की कैटेगरी में आ गया। अगर ये नॉन स्टैंडर्ड की कैटेगरी में आ गया तो इसकी एनालिसिस करके देखो, ठीक है। इसमें क्या करोगे भाई, नेक्स्ट स्टेट की क्वेश्चंस लिखना, ट्रूथ टेबल बनाना और जज कर लेना, ठीक है। तो कोई भी नॉन स्टैंडर्ड का क्वेश्चन आ जाए आप हमेशा जनरल एनालिसिस से कर लो, कर लोगे ये दोनों क्वेश्चंस? चलो ये दोनों क्वेश्चंस आप ट्राई कर लो, फाइन। तो ये दोनों क्वेश्चंस बस Q N plus one, Q N plus one यहाँ पे निकालना, वहाँ पे निकालना, टेबल बना देना। और मैंने टेबल बनाने का आइडिया आपको समझा ही दिया कि अगर क्यू एन क्यू एन बार आ जाता है तो होल्ड, इनवैलिड आपको दिख जाएगा, एक कांस्टेंट एक वेरिएबल, तो कांस्टेंट के रिस्पेक्ट में दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर लेना, ठीक है। चलो फिर आज का सेशन यही खत्म करते हैं। होपफुली ये पूरा का पूरा Myth Buster Session आपने शुरू से पहले स्टेटमेंट से लेके जहाँ पे हमने गजनी की बात की थी, जहाँ पे हमने भूला की बात की थी, वहाँ से लेके बिल्कुल लास्ट पॉइंट तक कनेक्ट किया होगा। जिन लोगों ने भी पूरे कॉन्सेंट्रेशन से दो ढाई घंटे का सेशन करा होगा, ऑब्वियसली वो बिल्कुल नेक्स्ट लेवल पे पहुँच गए होंगे Latches वगैरह की डिस्कशन पे। तो कहीं से भी आपने पहले से Latches पढ़ रखा होगा, किसी भी किताब से पढ़ रखा होगा, किसी भी रिसोर्स से पढ़ पढ़ रखा होगा, ये मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ इतनी क्लियर कट अप्रोच शायद आपको इससे पहले नहीं मिली होगी क्वेश्चंस सॉल्व करने के लिए और उसके अंडरस्टैंडिंग के लिए भी। तो दोनों चीज़ें आप अपने साथ रखिए और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस लगा के इसको थोड़ा पक्का करिए, ठीक है। इस क्वेश्चन को भी शेयर कर देना सभी लोग, ताकि जो लोग Latches या flip flop से डरते हैं वो पूरा देख के थोड़ा सा आइडिया ले पाएँ। उसके अलावा यार अगर आपको मेरी टीचिंग पसंद आती है, आपको लगता है कि मेरा पढ़ाया हुआ आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाता है कोई भी डिफिकल्ट टॉपिक, तो जब भी आप सब्सक्रिप्शन लेना तो आप मेक श्योर करना ये कोड लगा देना, मेरा नाम आपको लिखना, उसके आगे गेट लिख देना, so that you can get maximum possible discount. और साथ के साथ आप मुझसे पर्सनली कनेक्टेड रह सकते हो पूरे प्रिपरेशन के दौरान। You can access me as your single point of contact. जो भी क्वेरीज आती है आप डायरेक्टली मुझसे डिस्कस कर सकते हो, बट मेक श्योर आपको ये कोड लगाना है। बाकी 24 मंथ के सब्सक्रिप्शन में पर मंथ कॉस्ट आपकी मिनिमम आती है, तो ये पर मंथ कॉस्ट जो मिनिमम है ये 1650, जो कि मेरे ख्याल से आपकी ट्यूशन फीस से भी कम होगी जो आप ट्वेल्थ में पढ़ते थे। बाकी आइकॉनिक में अगर आप 12 मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको वहाँ पे भी मेरा नाम लिखने के बाद गेट लगाना है ताकि आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिले। और यहाँ पे आ, मैं तो रहता ही रहता हूँ, आपको एक पर्सनल कोच मिल जाता है जिनसे आप हमेशा डायरेक्टली कनेक्टेड रहते हो। वो आपको टेस्ट एनालिसिस करके देते हैं, आपका शेड्यूल बनवाते हैं और आपको इंटरव्यू गाइडेंस के लिए भी ट्रेन करते हैं, साथ के साथ आपको स्टडी मटेरियल भी मिल जाता है। तो ये उनके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल है जिनको थोड़ा सा पुश चाहिए पढ़ाई के लिए या फिर जिनके पास टाइम नहीं है चीज़ों को खुद मैनेज करने के लिए, तो आप तभी भी आइकॉनिक पे आ सकते हो, ठीक है। चलो फिर आज के सेशन में इतना ही, मिलते हैं यार कल के आ, कल के सेशन में। अच्छा, कल जो हमारा मैथमेटिक्स का सेशन है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेशन है क्योंकि उसमें एनालिटिक फंक्शंस के हम लोग प्रॉपर्टी डिस्कस करेंगे और वहीं से हम लोग पूरा का पूरा कंसेप्ट किससे लिंक करेंगे, line integration of complex function से, ठीक है। तो एक बार आप कल वाला मैथ का सेशन आने से पहले अभी तक जितना कॉम्प्लेक्स फंक्शन में हो गया एक बार उसको गो थ्रू करके जरूर आइए। चलो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you so much.